गुड मॉर्निंग बच्चों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग, कैसे हैं, क्या हालचाल आप लोग, जल्दी प्लीज बता दीजिए, फिर मैं क्लास को आगे बढ़ाता हूँ। आज भी हमारी क्लासेज दो जगह चल रही हैं, एक तो ऐप पे और एक हमारे चैनल पे। तो दोनों जगह ये क्लासेज कंटिन्यू हो रही हैं, बच्चे बिल्कुल आराम से पढ़ेंगे। आप जहां भी चैट कर रहे हैं मेरे पास दिख रहा है, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। गुड मॉर्निंग बच्चों, गुड मॉर्निंग। जल्दी हैप्पी न्यू ईयर बच्चे, आप सबको हैप्पी न्यू ईयर। नया साल खूब सारा आपके लिए खुशियां लेकर आए और खूब सारी मस्ती हो नए साल के अंदर में, खूब सारी मस्ती हो। भगवान से मनाता हूँ कि ये जो है इसका चक्कर कम से कम छूट जाए हम लोगों से। मास्क फिर से ओमिक्रॉन, डेल्टा, पता नहीं क्या क्या हम लोग के पास आ रहा है, तो इन सबसे बच के रहना है। आप भी बच के रहिए, मैं भी बच के रहता हूँ। घर में रहें, सेफ रहें। जो बच्चे सेंटर में बैठ के स्टडी कर रहे हैं उनको भी मैं कहूँगा कि आप अपने घर से स्टडी कीजिए, क्योंकि ओमिक्रॉन और ये पता नहीं क्या क्या बहुत गंदे गंदे, जहां देखो जो नेता को सुनो उसको कोरोना हो गया है, जिसको सुनो कोरोना हो गया है। खैर मेरे बच्चे और बाकी लोग सभी बच के रहें इस चीज से। तो एक बार जल्दी से सारे बच्चे गुड मॉर्निंग कीजिए और मैं क्लास को स्टार्ट करता हूँ। गुड मॉर्निंग बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज के बाद जो हमारे पेड बच्चे हैं जो कि ऐप पे अभी तक नहीं थे, उनको भी ऐप पे शिफ्ट किया जाएगा। हमने उसकी कैपेसिटी बढ़ा ली है बच्चे, तो आपको मतलब कोई टेंशन नहीं होगा आज के बाद। सुनिए मेरी बात ध्यान से, एक बार जल्दी से हम लोग पिछली क्लास का एक बार रिवीजन कर लें। पिछली क्लास में मैं भूल गया, आप लोग अभी बुक मत देखना, मैंने भी देखो बुक बंद करके रखा हुआ है, मेरे पास कुछ भी नहीं है, आ, बुक मेरे पास बंद पड़ा हुआ है। और मैं एक बार याद करूं कि हमारे कौन-कौन से आ, सेक्शन थे। श्रुति कुमारी कहते हैं कि सर हमारे सिटी में 29,000 कोरोना निकला है, ये कहाँ से बदमाश, ये पूरे ऑल ओवर इंडिया में कल आ, आ, मतलब आ, कल का जो डेटा वो 37,000 है, तो आपके सिटी में 29,000 कहाँ से आ सकता है? बदमाश लड़की कहाँ से डेटा लेकर आती है? 29,000 एक सिटी, सिटी की बात कर रही है, वो भी स्टेट की बात नहीं कर रही है। ऐसा नहीं है आपको कोई गलत आ, आपको खबर दिया हुआ है। बट एनीवे, अब मैं सुनिए मेरी बात। हम लोगों ने जो पिछली क्लास तक सेक्शन जो हमने स्टडी किए थे, एक बार याद कराऊं। एक था सेक्शन 18 सीआरआर का, जहां मैं गलत होऊंगा मुझे टोक देना, मैं अपनी गलती सुधार लूंगा। एक सेक्शन 18 था सीआरआर का, ए, एक था आपका 24 एसएलआर का, फिर आपका सेक्शन 8 था जिसमें कि जो बैंक है वो ट्रेडिंग नहीं कर सकता दूसरे एक्टिविटीज में जो आरबीआई नॉर्म्स है उसके सिवाय। और फिर एक हमने एक हमने सेक्शन 9 पढ़ा था जी कि अगर कोई प्रॉपर्टी आपने एक्वायर किया है तो अपने ऑफिस या ब्रांचेज खोलने के बजाय किसी और पर्पस के लिए, जैसे कि हमने कोई प्रॉपर्टी कब्जे में ले लिया है, तो आपको उस प्रॉपर्टी को 9 साल के अंदर में आपको डिस्पोज ऑफ करना है।
जल्दी बताएं, 9 साल के अंदर में उसको डिस्पोज ऑफ करना है। क्या मैं सही बोल रहा हूं? क्या मैं सही बोल रहा हूं बच्चे? जल्दी बताइए। जो सेक्शन 9 के मुताबिक जो प्रॉपर्टी बैंक ने एक्वायर किया है अदर देन फॉर द आपका पर्पस, उसको 9 साल के अंदर में डिस्पोज ऑफ करना। नहीं, ये देखो प्यारे बच्चे सब बता रहे कि नहीं सर 9 साल नहीं 7 साल के अंदर है। गुड, आप बिल्कुल सही हो बच्चे, 7 इयर्स, 9 इयर्स नहीं। एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आ जाए, अभी उन्होंने पिछले एग्जाम में गेम खेला था, उन्होंने कहा था कि ब्रांच का बताओ कौन सा सेक्शन है, सेक्शन के मुताबिक ब्रांच तो हम वो भी हम तैयार हो रहे हैं, कोई भी सेक्शन पूछो ना हमें आता है। कोई बताएगा जी सेक्शन 5 बी क्या था? कोई बताएगा सेक्शन 5 बी में क्या लिखा हुआ है? जल्दी कोई बताएगा मुझे सेक्शन 5 बी में क्या लिखा हुआ है? सेक्शन 5 बी में किस चीज के बारे में है? सेक्शन 5 बी किसको डिफाइन करता है? सर आपने अभी हमें बताया नहीं है। अरे बैंकिंग कंपनी का डेफिनेशन जो है वो सेक्शन 5 बी के अंदर है, हमने ये भी एक सेक्शन अभी बता दिया। सेक्शन 17 के बारे में आपको पिछली क्लास में कहा था कि ये स्टैट्यूटरी रिजर्व जो क्रिएट होता है और आज के टाइम पे जो रेट प्रिस्क्राइब्ड है वो 25% है, मतलब कि क्वेश्चन जो रेट बताएगा वो ना बताए तो हम 25% के हिसाब से प्रोविजन बनाते हैं। ये सारी बातें हो चुकी थी, सारी बातें हो चुकी थी, मुझे याद आ गया, ये सारी बातें हो चुकी थी। नाउ मैं आगे की बात अगर करूं तो हमने पिछले क्लास में बैलेंस शीट का फॉर्मेट स्टार्ट किया था। बैलेंस शीट का फॉर्मेट सेक्शन 29 के अंदर था, सेक्शन 29 शेड्यूल 3 के अंदर में form A and form B. Form A जो था बच्चे वो बैलेंस शीट का था and form B profit loss account का। ये भी क्वेश्चन एक नंबर का बन सकता है, आप हमेशा तैयार रहेंगे। तो सेक्शन ए जो था, फॉर्म ए था बच्चे बैलेंस शीट का एंड फॉर्म बी जो था वो प्रॉफिट लॉस अकाउंट का। मैं जानता हूं एक सवाल मैं पूछने वाला हूं और उस सवाल का जवाब आप बहुत आसानी से देंगे। सुनिए वो सवाल क्या है, सुनिए वो सवाल क्या है, मुझे आप लोग चैट बॉक्स में बताएंगे इसका जवाब। बच्चे मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि हमारे पास सेक्शन 29, हमने कहा था कि सेक्शन 29 शेड्यूल 3, शेड्यूल 3 के अंदर में आपका यहाँ पे form A and form B है। फॉर्म ए के अंदर में बैलेंस शीट का फॉर्मेट है एंड फॉर्म बी में प्रॉफिट लॉस अकाउंट का। तो मुझे बताओ, इसको देख के शायद आप समझ गए होंगे कि अगर जब आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना होगा तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते समय पहले क्या बनेगा, पहले बैलेंस शीट बनेगा या पहले प्रॉफिट लॉस अकाउंट बनेगा? जल्दी बताएं कि जो आपका बैलेंस शीट बनेगा या फिर प्रॉफिट लॉस अकाउंट बनेगा, पहले जरा बताइए क्या बनेगा आपका, पहले बैलेंस शीट या प्रॉफिट लॉस अकाउंट, जल्दी बताएं। हाँ जी, देखिए बच्चे बताना शुरू कर चुके हैं कि सर पहले बैलेंस शीट बनेगा। एक बच्चा कहता है कि सर प्रॉफिट लॉस, और मैक्सिमम बच्चे balance sheet balance sheet balance sheet. बदमाश, कभी बिना प्रॉफिट लॉस अकाउंट बनाए बगैर बैलेंस शीट कभी बनाना सीखा आप लोगों ने?
कभी सीखा है कि बिना प्रॉफिट लॉस अकाउंट बनाए आप बैलेंस शीट बनाते हैं? हाँ, ये बदमाशी है, गलत बात है। अरे फॉर्म कोई भी पहले हो कोई भी बाद में हो, क्या फर्क पड़ता है? हम रियल लाइफ में पहले प्रॉफिट लॉस अकाउंट बनाते हैं, प्रॉफिट लॉस से इंफॉर्मेशन निकालते हैं, तभी तो वो बैलेंस शीट में जाता है। तो आपको काम करने का भी वही तरीका होगा, पहले प्रॉफिट लॉस बनेगा, ऑब्वियस बात है ग्यारहवीं क्लास से आप पढ़ते आ रहे हैं, फिर आपका बैलेंस शीट बनेगा। नाउ एक बार मेरे साथ याद करो ना कि हमने जो पिछली क्लास में बैलेंस शीट का फॉर्मेट पढ़ा था उसमें किसका कौन सा शेड्यूल था, मेरे साथ याद करेंगे। आपको बोलना है अपने मन में, चिल्ला के बोलो, घर के आसपास के लोग सुने तो तब तो बात बनेगी। शेड्यूल वन था आपका कैपिटल का, शेड्यूल टू था आपका रिजर्व सरप्लस का, शेड्यूल थ्री किसका था मैं भूल गया, शेड्यूल थ्री किसका था जी, शेड्यूल थ्री किसका था बच्चे? आप नहीं बताओगे मैं बता देता हूं। शेड्यूल थ्री था आपका बोरोइंग्स का, फोर्थ था आपका डिपॉजिट्स, पांचवा था अदर लायबिलिटी एंड प्रोविजन। मैं दोबारा बोलूंगा, दोबारा बोलूंगा, स्टार्ट कीजिए मेरे साथ। पहला किसका था जी हमारा कैपिटल, दूसरा किसका था आपका तो रिजर्व एंड सरप्लस, तीसरा किसका था डिपॉजिट्स, चौथा क्या था बोरोइंग, पांचवा था अदर लायबिलिटी एंड प्रोविजन। हमने इसको अलग कर दिया, पांच खत्म हो गए। हम <laughs> एसेट साइड में आ गए। छठा शेड्यूल किसका था, cash in hand and balance with RBI, cash in hand and balance with RBI. मैंने पहले भी बताया हुआ कि बैलेंस विथ आरबीआई यानी कि आरबीआई के पास जो आपका पैसा है वो दो अकाउंट में होता है, current account, non current account. तो किसी में भी वो क्या फर्क पड़ता है, शेड्यूल सिक्स में जाएगा। सेवन किसका था जी, balance with other bank, money at call and short notice. सातवें में तीन नाम था, याद कीजिए, balance with other bank, money at call and short notice. Eight क्या था, एट जरा बताओ जल्दी से, एट क्या था, एट, एट क्या था बदमाश, एट क्या था, एट था, एट था, नहीं बताओगे आप, इन्वेस्टमेंट। एट हमारा इन्वेस्टमेंट था, एट हमारा इन्वेस्टमेंट। नाइन्थ क्या था जी हमारा, नाइन्थ क्या था बच्चे, नाइन्थ था एडवांसेज। टेंथ क्या था, वही फिक्स्ड एसेट्स आपका, टेंथ आपका फिक्स्ड एसेट्स, ग्यारह था अदर एसेट्स और बारह था आपका कंटिजेंट लायबिलिटी। एक नाम था bill sent for collection but that was without any schedule आपका, खत्म हो गया। फिर हम आगे अब अपने उसमें, अ, प्रॉफिट लॉस अकाउंट में, अ, कौन सा जी, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, चार शेड्यूल थे। थर्टीन था इंटरेस्ट अर्न्ड, फोर्टीन था, अ, अदर इनकम, फिफ्टीन था इंटरेस्ट एक्सपेंडेड और सिक्सटीन था आपका ऑपरेटिंग एक्सपेंस। फिर प्रोविजंस एंड कंटीजेंसी, एक्चुअली वो नाम होना चाहिए था प्रोविजन फॉर कंटीजेंसी, बट वो कहते हैं कि प्रोविजंस एंड कंटीजेंसी है, वो फिर चला गया था आपका। मैं एक बार दिखा दूं क्या, ये आपको मैं दिखा देता हूं और हम लोग फटाफट, क्योंकि आज हम लोग आगे बढ़ने वाले हैं और इस चैप्टर में बहुत आगे निकलेंगे। ये लीजिए, अ, शिवम, एसी ना कम कूलिंग कर रहा अभी यहाँ पे, थोड़ा सा उसका, अ, टेम्परेचर को आप कम कीजिए ताकि थोड़ा कूलिंग बढ़े यहाँ पे।
ये लीजिए, मैंने आपको दिखा दिया यहाँ पे, ये रहा मेरे बच्चे हमारे पास। आ, ये हमारे बैलेंस शीट का फॉर्मेट मेरे बुक में है। जिन बच्चों के पास मेरी बुक है उस बुक में अपना फॉर्मेट चेक करेंगे, बुक में चेक करेंगे फॉर्मेट। और जिन बच्चों के पास बुक नहीं है वो अभी देख रहे हैं चाहे कभी भी देख रहे हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी मैंने नोट्स अपलोड करके रखा हुआ है मेरे बुक का, आप उसको देख के देखना शुरू करेंगे। तो मेरे बच्चे बैलेंस शीट में ऑलरेडी मैंने फॉर्मेट आपको दिया हुआ है, एक से लेके बारह फॉर्मेट यहाँ पे थे, उन सब में क्या क्या आइटम आएंगे ये सब मैंने लिखा हुआ है। ये डिटेल में अभी आऊंगा भी, अभी क्वेश्चन की प्रैक्टिस मुझे कराना है, लेकिन आज तो हम आते हैं आपका प्रॉफिट लॉस में। आपका थर्टीन है इंटरेस्ट अर्न्ड, फोर्टीन है अदर इनकम, फिफ्टीन आपका इंटरेस्ट एक्सपेंडेड, सिक्सटीन है operating expense and provisions and contingency. Actually मेरे हिसाब से यहाँ प्रोविजन फॉर कंटीजेंसी होना चाहिए था, बट कोई बात नहीं, फॉर्मेट में जो लिखा हम वही लिखेंगे विदाउट एनी शेड्यूल आपका। इनको प्लस माइनस करके प्रॉफिट निकल के आया, पिछले साल का प्रॉफिट या लॉस जो होगा उसको हम क्या करेंगे जी, प्लस माइनस करेंगे, फिर आपका टोटल आ जाएगा, उसका appropriation transfer to statutory reserve. कोई मुझे बताएगा क्या कि स्टैट्यूटरी रिजर्व में जो अमाउंट आपका ट्रांसफर होता है वो कितना होता है, कितना परसेंटेज होता है? जल्दी बताइए कि स्टैट्यूटरी रिजर्व में जो अमाउंट आपका ट्रांसफर होता है वो कितना परसेंटेज था जी, कितना परसेंटेज हमने कहा था 25%। और किस सेक्शन के अंदर हमने बताया था, सेक्शन का नाम बताइए, सेक्शन कौन सा था बच्चे? सेक्शन आपका सेक्शन था हमारा 17 सेक्शन। गुड। तो आपको क्या करना, यहाँ पे ये बात निकल के आ गई। ट्रांसफर टू अदर रिजर्व हमने कहा था कि ओनली, ओनली आपका if specified, अगर आपका स्पेसिफाइड है तभी, मतलब जब क्वेश्चन बोलेगा तो। Transfer to government propose dividend, बहुत ध्यान से यहाँ पे एक डिस्प्यूट है मेरे बच्चे प्रपोज डिविडेंड को लेकर। प्रपोज डिविडेंड का जो ट्रीटमेंट होता है, मैं जो बाकी चैप्टर्स में आपको सिखाऊंगा कि इसका हम कोई अप्रोप्रिएशन नहीं करते, ये नोट्स टू अकाउंट में लिखा जाता है। आप शायद बारहवीं क्लास से पढ़ रहे होंगे कि डिविडेंड अगर अभी प्रपोज्ड है तो that is not your liability, कोई प्रोविजन नहीं है, हम उसको दिखाते हैं। लेकिन आपके इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल में जितने सारे क्वेश्चन उन्होंने सॉल्व किया है प्रपोज डिविडेंड को लेकर, वो उसका अप्रोप्रिएशन दिखाते हैं। तो हमें भी वही काम करना, क्योंकि मार्क्स हमें मिलेगा अल्टीमेटली इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल के मुताबिक, यानी कि एग्जाम में अगर प्रपोज डिविडेंड आएगा तो हम उसका भी क्या करेंगे, यहाँ पे अप्रोप्रिएशन करेंगे। इसका और डिटेल में थोड़ा सा आगे बात करूंगा, फिलहाल जो बैलेंस बच गया वो बैलेंस शीट में चला जाएगा। यहां तक तो हमने बातें कर ली थी मेरे बच्चे। ये जो आपका थर्टीन शेड्यूल है इंटरेस्ट अर्न्ड, थर्टीन शेड्यूल में क्या क्या आता है, अब यहाँ पे आज की क्लास को मैं कंटिन्यू करता हूँ। ये देखिए आप यहाँ पे, आप अपने बुक में निकाल लो इस बात को, मैं सोचा कि लिखा दूंगा बट यहीं पे मैं सोचूं समझा दूं, क्योंकि आज बहुत सारे मुझे बैलेंस शीट के क्वेश्चन की प्रैक्टिस करानी है, तो सुनेंगे आप। थर्टीन शेड्यूल मेरे बच्चे इंटरेस्ट अर्न्ड, यानी कि बैंक जो इंटरेस्ट कमाता है, है ना। तो बैंक जो इंटरेस्ट कमाएगा वो ध्यान देना, वो क्या होगा, इसमें कौन-कौन से नाम आएंगे, इसमें जो नाम आएंगे उस नाम के अंदर में एक तो आपका इंटरेस्ट, बैंक आपसे इंटरेस्ट कमाता है ना, बोलो हाँ, बैंक आपसे इंटरेस्ट कमाता है ना। अगर बैंक ने आपको लोन एडवांसेज दिए हैं मेरे बच्चे, तो लोन एडवांसेज में बैंक आपसे इंटरेस्ट कमाता है ना, वो इंटरेस्ट कहां जाएगा जी, 13 के अंदर में। यही नहीं, डिस्काउंट ऑन एडवांसेज, डिस्काउंट आप याद कीजिए मेरी पहली क्लास, पहली क्लास में हम लोगों ने डिस्काउंट अर्न्ड जो आपका है उसका ट्रीटमेंट सीखा था, उसमें से less rebate on bill discounted, मतलब जितना डिस्काउंट अर्न किया उसमें से जितना अभी हम इस पर इनकम नहीं मानेंगे उसको माइनस करके बाकी को हमने इनकम के रूप में दिखाया था। तो वो जो डिस्काउंट होगा वो भी कहां जाएगा, 13 में। तो 13 में आने वाला एक तो इंटरेस्ट हो गया, डिस्काउंट हो गया, इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट। ध्यान से मेरे बच्चे, आज ना शब्दों के गेम पे पहुंचना है, बहुत ध्यान से हम माइन्यूटली बात करेंगे इसके बारे में। कहता है इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट, बैंक कई जगह पैसा इन्वेस्ट करता है, कई जगह बैंक ने मेरे बच्चे अगर कहीं पे पैसा इन्वेस्ट किया है तो उस इन्वेस्टमेंट पे जो वो इनकम कमाएगा ना, सर कौन सा इनकम, मैं बता दूं कि बैंक इन्वेस्टमेंट में कौन सा इनकम कमाता है जी, वो आपसे वो इंटरेस्ट कमाता है, इंटरेस्ट कमाता है, वो आपका डिविडेंड, आप भी लिख लो ना अपने बुक में, डिविडेंड, डिविडेंड वो जो कमाता है, ये कमाने की बात कर रहे हैं, पे करने की बात नहीं। जो भी उसने इन्वेस्टमेंट पे इनकम कमाया होगा वो भी कहां जाएगा, 13 के अंदर में जाएगा। तो 13 के अंदर में क्या क्या आ गया, इंटरेस्ट आ गया, डिस्काउंट आ गया, इन्वेस्टमेंट पे कोई भी इनकम कमाएगा वो आएगा। Again interest on balance with RBI, कहता है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास जो आपका पैसा पड़ा हुआ है या किसी और बैंक के पास पड़ा हुआ है, उस पे भी जो आपने इंटरेस्ट कमाया वो यहीं पे जाएगा। अगर मैं कहूं कि यार इतना क्यों याद करूं, तीन नाम बस याद कर लो। बैंक कहीं से भी अगर इंटरेस्ट कमाता है, कहीं से भी कमाता है मेरे बच्चे, बैंक ने कहीं से भी इंटरेस्ट कमाया वो 13 के अंदर आएगा। बैंक अगर मान लो कि कहीं से भी इनकम कमाता है ऑन इन्वेस्टमेंट, जिसमें कि डिविडेंड भी हो सकता है, वो भी आपका इसके अंदर में आएगा। यही नहीं मेरे बच्चे, अगर वो मान लो कि आपका आ, क्या था जी, वो जो डिस्काउंट कमाया था, डिस्काउंट कमाता है ऑन बिल डिस्काउंटेड, वो भी कहां जाएगा, 13 के अंदर जाएगा। तो 13 के अंदर मेरे बच्चे तीन बात निकल के आ गई आपका, कौन कौन सा निकल के आ गया आपका, इंटरेस्ट डिस्काउंट जो कमाया वो आपका, इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट, और तीसरा आपका क्या जी, इंटरेस्ट आपका वो कहाँ चला गया, डिस्काउंट कमाना। फिर ये अदर इनकम लिखा हुआ है, आप इसको देख के परेशान मत होना मेरे बच्चे। ये जो अदर इनकम है ना, लिख दो ब्रैकेट में ओनली if specified, मतलब आप समझ लो कि अब यहाँ पे अदर इनकम में कुछ भी नहीं आता, कुछ भी नहीं आता। अगर कुछ आएगा तो क्वेश्चन साफ-साफ शब्दों में बताएगा कि भैया इस अदर इनकम को शेड्यूल 13 यानी कि इंटरेस्ट अर्न में आपको दिखाना है। याद रहेगी बात, हमने 13 में सिर्फ तीन नाम याद रखना है, इंटरेस्ट, डिस्काउंट, और तीसरा क्या बोला जी, इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट। बस इतनी बात याद रखो, इसके सिवाय कोई भी नाम नहीं होता मेरे बच्चे। अगर कोई नाम होगा तो क्वेश्चन को साफ-साफ शब्दों में बताना होगा कि भैया इस इनकम को आपको 13 में दिखाना, अदरवाइज तीन नाम हमेशा में याद रखेंगे, कोई डाउट इसमें नहीं सर। इस तीन के सिवाय जितने भी इनकम और बैंक कमाते हैं, जितना भी इनकम मेरे बैंक कमाएगा सब कहां जाएगा, 14 के अंदर में। सर इसके सिवाय बैंक और क्या कमाता है, बहुत सारी चीजें कमाता है। इसके सिवाय बैंक और भी कमाता है जी, जैसे कि कमीशन कमाया, एक्सचेंज कमाया, ब्रोकरेज कमाया, बैंक कमाता है, कई सारे आपके बिहाफ पे डील करता है, आपके बिहाफ पे ट्रेडिंग करता है। तो मेरे बच्चे अगर कोई बैंक कमीशन कमा रहा है, ब्रोकरेज कमा रहा है, कुछ भी कमा रहा है, तो कहां जाएगा, आपका 14 के अंदर में। यही नहीं, ध्यान देना, ये जो आपका था ना इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट पे अगर इनकम होता है तो 13 में जाएगा, लेकिन इन्वेस्टमेंट को अगर आप सेल कर देते हो, फर्क समझो, हमने कहीं पैसा इन्वेस्ट किया है, उस पे हमने इंटरेस्ट कमाया, डिविडेंड कमाया, कुछ भी कमाया, 13 में जाएगा। लेकिन उस इन्वेस्टमेंट को मैं बेच देता हूं और बेचने पे कुछ प्रॉफिट होता है मेरे बच्चे, वो 13 में नहीं जाएगा, वो 14 के अंदर जाएगा। यानी कि profit on sale of investment कहां जाएगा, 14 में। यही नहीं, एक बात और ध्यान से सुनना, आप किसी को बताना नहीं कि santosh सर ने आपको ये बात बताई है, सुनो मेरी बात। Profit on sale of investment कहां गया, 14 में। मजे की बात है कि अगर आप इन्वेस्टमेंट को सेल करते हो और सेल करने पे अगर आपको लॉस हो जाता है, लॉस हो जाता है मेरे बच्चे, वो भी आपका 14 के अंदर ही आएगा, माइनस होते हुए। सुनो ना, अरे छोड़ो अभी क्या इसमें लिखा हुआ है, मैं तो इसको देखूंगा नहीं, मुझे इसको देखना ही नहीं, हटाओ इसको। अरे आपसे बात कर रहा हूं, आंखों में आंखें निकाल, निकाल कर नहीं, अ, मिला के बात करो। हमने कहा 13 के अंदर में तीन नाम। अभी मैं क्वेश्चन प्रैक्टिस कराऊंगा और 16, 16 मार्क्स में आए हुए क्वेश्चन प्रैक्टिस कराऊंगा, आप चुटकी बजाते हुए करेंगे। लेकिन सुनो ना, 13 में हमने क्या बोला, एक तो आपका बोला इंटरेस्ट कमाना, इंटरेस्ट डिस्काउंट कमाना, और इन्वेस्टमेंट पे अगर कोई हमने इनकम कमाया तो वो भी 13 में जाएगा। इसके सिवाय कोई दूसरा नाम नहीं, कोई नाम होगा तो क्वेश्चन को बताना होगा कि भैया 13 में लिखिए, खत्म होगी बात। 14 में आ गए, ये इंटरेस्ट, डिस्काउंट और इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट के सिवाय कुछ भी आएगा 14 में। बैंक ने कमीशन कमाया, ब्रोकरेज कमाया, एक्सचेंज पे कुछ कमाया, 14 में जाएगा। इन्वेस्टमेंट को हमने सेल कर दिया, प्रॉफिट होगा, 14 में जाएगा। इन्वेस्टमेंट को हमने सेल कर दिया, लॉस हो गया, वो भी 14 में ही जाएगा, माइनस निगेटिव बैलेंस के रूप में। कैसे दिखाऊंगा सुनो तो। अरे हमने फिक्स्ड एसेट्स को बेच दिया, फिक्स्ड एसेट्स को बेचा है और बेचने पे कोई फायदा हुआ, वो फायदा भी कहां जाएगा, 14 के अंदर में। फिक्स्ड एसेट्स को हमने बेच दिया, बेचने पे घाटा हो गया, लॉस हो गया, वो भी कहां जाएगा, 14 के अंदर में, है ना। तो फिक्स्ड एसेट्स पे या इन्वेस्टमेंट पे बेचने पे जो भी घाटा फायदा होगा वो 14 में ही जाएगा। मजे की बात और सुनना, अगर आपने इन्वेस्टमेंट को या फिर आपने अपने फिक्स्ड एसेट्स को रिवैल्यू किया मेरे बच्चे, आपने रिवैल्यू किया, उसकी वैल्यू को आपने देखा कि यार 5 लाख का था 6 लाख हो गया, 5 लाख का था 4 लाख हो गया, यानी कि आपने उनको रिवैल्यू किया। रिवैल्यूएशन करने पे कोई घाटा फायदा हुआ, अगर फायदा हुआ तो भी 14 में जाएगा, घाटा हुआ तो भी 14 में जाएगा। अब सुन लो मेरी बात ना, हमने तो कहा कि यार 13 में 3 इनकम, इसके बाद जितने सारे इनकम होंगे 14 में दिखाओ, और मैं आपको अब दिखाता हूं, ये देखो 14 अदर इनकम का शेड्यूल क्या बता रहा है। कमीशन एक्सचेंज ब्रोकरेज जो बैंक ने कमाया यहीं जाएगा, profit on sale of investment यहीं पे आएगा, लॉस अगर हुआ है तो भी यहीं पे आएगा, प्रॉफिट अगर आपने इन्वेस्टमेंट के रिवैल्यूएशन पे किया तो यहीं पे आएगा, लॉस हुआ तो भी यहीं पे आएगा। मजे की बात है, लैंड बिल्डिंग अदर एसेट्स, मतलब कोई भी एसेट्स बेचा प्रॉफिट हुआ यहाँ, लॉस तो यहाँ पे। एक्सचेंज ट्रांजेक्शन पे कोई प्रॉफिट हुआ तो यहीं पे, लॉस तो आपका यहाँ पे। Income earned by way of dividend etcetera, कुछ भी फ्रॉम सब्सिडरी कंपनी। बहुत ध्यान से मेरे बच्चे, अगर आपने डिविडेंड कमाया है इन्वेस्टमेंट पे, इन्वेस्टमेंट पे तो वो 13 में गया था, लेकिन आपकी कोई सब्सिडरी कंपनी है, कोई आपके अंडर, अ, अ, में कंपनी काम कर रही है, वहां से कोई डिविडेंड कमाया तो हम कहां लिखेंगे आपका 14 के अंदर में। बाकी फिर मिसलेनियस छोटे मोटे कोई भी इनकम आपका बोल दे, कुछ भी कह दे, 14 में जाएगा। इतनी सी तो बात है। आप समझे मेरी बात, मैंने क्या बताया? आपने मेरी बात सुना बच्चे? एक बार दोबारा बता दूं, 13 में 3 नाम, 14 में बाकी सारे नाम। और फिर आप आओ ना, इतना क्या सोचना, 15 में आप आइए, इंटरेस्ट एक्सपेंडेड, मत सोचो। अरे बैंक इंटरेस्ट भी तो पे करता है, बोलो ना, हाँ बैंक इंटरेस्ट भी तो पे करता है। जितने सारे पैसे हम लोगों ने बैंक में जमा किए हैं उस पर बैंक आपको इंटरेस्ट देता है ना। ये सर, बैंक अगर इंटरेस्ट देगा तो बैंक का एक्सपेंस हुआ, और एक्सपेंस कहां जाएगा आपका 15 के अंदर। यही नहीं मेरे बच्चे, आपको मैंने जब repo rate reverse repo rate सिखाया था तो याद कीजिए, बैंक कभी-कभी आरबीआई से भी लोन लेता है। तो अगर वह आरबीआई से लोन ले रहा है, किसी और बैंक से लोन ले रहा है, कहीं से भी लोन लोगे और उस पर अगर आप इंटरेस्ट पे करोगे तो वो सब कहां जाएगा 15 में। आप तो कसम खा लो, आप कसम खा लो कि बैंक ने अगर इंटरेस्ट पे किया, कहीं भी पे किया, कहीं भी पे किया, तो उसको कहां लिखूंगा 15 के अंदर में। क्यों मैं इन सब चीजों को आपको दिखाऊं कि भैया इंटरेस्ट जो आप डिपॉजिट्स पे पे करते हो, इंटरेस्ट जो आप आरबीआई के को पे करते हो, किसी और बैंक से पैसा बोरो किया उस पे पे करते हो, कहीं से कुछ नहीं, इंटरेस्ट मतलब इंटरेस्ट, खत्म होगी बात, झगड़े खत्म। त-, 13 हो गया, 14 हो गया, 15 हो गया। और फिर मेरे बच्चे इसके बाद जितने सारे एक्सपेंसेज आपके होते हैं, जितने सारे एक्सपेंसेज, हमने कहा इंटरेस्ट जो आपका एक्सपेंस था वो चला गया आपका कहां जी 15 में। नाउ इंटरेस्ट को छोड़ के बैंक के जितने सारे एक्सपेंसेज होंगे, जितने सारे, सब कहां जाएंगे 16 में। सर कौन से? अरे बैंक रेंट पे करता है, बैंक सैलरी पे करता है, बैंक आपका मान लो कि इलेक्ट्रिसिटी चार्ज पे किया, लाइटिंग चार्ज पे किया, डायरेक्टर्स को पे किया, कुछ भी सैलरी पे किया, वेजेस पे किया, अरे कन्वीनियंस पे किया, जितने भी खर्चे बैंक के होंगे बाकी इंटरेस्ट को छोड़ के सब जाएगा कहां पे, 16 पे। तो बात खत्म हो गई। अ, एक बच्चा बोला कि सर जब फिक्स्ड बोल दिया तो इन्वेस्टमेंट को अलग से क्यों? क्योंकि मेरे बच्चे इन्वेस्टमेंट आपका अलग होता है, मैं बैलेंस शीट के शेड्यूल में भी दिखाऊंगा। हमने अरे बदमाश बताया तो था मैंने, इन्वेस्टमेंट 8, अगर आप कहीं पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो वो आपका 8 है। इन्वेस्टमेंट छोड़ के बाकी जो एसेट्स होते हैं, आपका बिल्डिंग है, आपका फर्नीचर है, आपका मशीन है, उनको कहा जा रहा है फिक्स एसेट्स आपका। उनको बेचोगे तो उन पे भी जो घाटा फायदा होगा वहीं पे जाएगा। समझ में आ गई बात मेरी? ये सर। तो यहाँ पे आपका क्या हुआ, हमने काम खत्म किया, 13, 14, 15, 16 आपका ये आपका यहाँ पे निकल के आया बच्चे, ठीक है ना। तो आप ध्यान देना, ये सारी बातें इनको याद करने की भी रिक्वायरमेंट नहीं है। हमने कहा कि भैया एक्सपेंस छोड़ दो, इंटरेस्ट छोड़ दो, बाकी सारे खर्चे आपका 16 में आ जाएंगे। आइए जरा अब यहाँ पे, अब हम लोग क्या करेंगे जी, अब हम चाहते हैं कि क्वेश्चन की प्रैक्टिस करें, क्वेश्चन की प्रैक्टिस करें। और आप जल्दी से मेरे बुकलेट के अंदर आइए, आप मेरे बुकलेट के अंदर आइए बच्चे। क्वेश्चन नंबर 21, क्वेश्चन नंबर 21 ये आपके इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल का क्वेश्चन है। और मजे की बात है कि क्वेश्चन नंबर 21 अभी तक आपके एग्जाम में 16 टाइम्स आ चुका है, 16 बार। हैरान करने वाली बात है कि बैंकिंग कंपनी में जब भी एग्जामिनर को अच्छा क्वेश्चन बनाने का मन करता है तो क्या करता है जी, आपका 21 क्वेश्चन देता है बच्चे। तो ये 16 टाइम्स आपके एग्जाम में, और सीए वाले जो हमारे बच्चे हैं उनके एग्जाम में अभी तक 13 टाइम्स, 13 बार ये क्वेश्चन आ चुका है। मैं हैरान हूं कि इस क्वेश्चन में कौन सी ऐसी खास बात है कि 16 प्लस 13 यानी कि 29 टाइम्स ये क्वेश्चन आया है। मैं डर भी रहा हूं कि यार डायरेक्टली मैं अगर इतना टफ क्वेश्चन कराऊंगा तो क्या मेरे बच्चे कर पाएंगे। देखता हूं, आओ ना एक बार देखता हूं कि क्या आपको ये क्वेश्चन बनेगा कि नहीं बनेगा। मैं आता हूं मेरे बच्चे। और हाँ, कई सारे बच्चे जिनके पास बुक नहीं है तो मैं उनके लिए क्वेश्चन को भी यहाँ पे निकालूंगा। आपसे मैं कितना प्यार करता हूं आपको नहीं पता, मैं कैसे बताऊं आपको, कैसे बताऊं। ये लीजिए आपका क्वेश्चन नंबर 21। अ, पहले ये कल की लास्ट क्लास थी ना, मैं इसको थोड़ा साफ कर दूं, तब तक जितने बच्चे हैं ना वो 21 क्वेश्चन पढ़े आप। मैं थोड़ा इसको इधर करके थोड़ा सा बड़ा, आप यहाँ 21 पढ़े और तब तक मैं इसको क्लीन करता हूं। मुझे इसी के साथ आपको दिखाना है 21 क्वेश्चन, मुझे इसी के साथ आपको दिखाना है कि क्वेश्चन नंबर 21 कैसे होगा, 21 क्वेश्चन कैसे होगा। ये लीजिए, मैंने इसको मिटा दिया एंड यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 21 आपको करके बताता हूँ। जरा जल्दी से आओ ना, एक बार हम क्वेश्चन को पढ़ते हैं कि क्वेश्चन क्या बता रहा है और फिर हम क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। एक बार मेरे साथ आप लोग फिर से याद करोगे क्या?
एक बार फिर से मेरे एक बार याद करोगे क्या? मैं एक बार याद दिलाऊं आपको क्या? एक बार याद दिलाता हूं, एक बार, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है ना बच्चे वो सिर्फ आपका प्रॉफिट लॉस अकाउंट का है। तो प्रॉफिट लॉस में चार शेड्यूल थे, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। थर्टीन था इंटरेस्ट अर्न्ड। इंटरेस्ट अर्न में तीन नाम santosh सर ने बताया था। एक था इंटरेस्ट अर्न किया जहां कहीं से भी, दूसरा था डिस्काउंट कमाना जहां कहीं से भी, और तीसरा था इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट। ये तीन नाम थे थर्टीन के अंदर में। फोर्टीन के अंदर में याद कीजिए, फोर्टीन के अंदर में था बाकी अदर इनकम। इस तीन को सिवाय कुछ भी कमाया, कमीशन एक्सचेंज ब्रोकरेज हो जाए, profit on sale, loss on sale, profit on revaluation, loss on revaluation, सब जाएगा फोर्टीन के अंदर में, ठीक है। फिफ्टीन में आ गए इंटरेस्ट एक्सपेंडेड, सिक्सटीन आपका अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, बाकी तो ठीक है जी, कोई दिक्कत ही नहीं है। अब सुनो यहाँ पे क्वेश्चन क्या बता रहा है, दिमाग शांत करेंगे और देखते हैं कि ये क्वेश्चन जो अभी तक ट्वेंटी नाइन टाइम्स टोटल आ चुका है। मैं लिख लो ना यहाँ पे, लिख लो, मैं पता नहीं क्यों ये नई बुक में लिखना भूल गया मैं। आ, ये जो क्वेश्चन आपका है सिक्सटीन टाइम्स, सिक्सटीन टाइम्स आपके सीएमए के अंदर और थर्टीन टाइम्स ये क्वेश्चन आपका आ चुका है सीए के अंदर में, ठीक है ना। प्लस आपके स्टडी मटेरियल का भी क्वेश्चन है, आप देखेंगे आपके इंस्टीट्यूट का जो स्टडी मटेरियल है उसमें भी ये क्वेश्चन आपको दिखेगा, है ना। आप ही में नहीं, इवन सीए वाले जो बच्चे हैं उनके भी स्टडी मटेरियल में, बट फिलहाल हम अपने सीएमए वाले बच्चों से बात कर रहे हैं तो हम उन्हीं को ही फोकस करेंगे। सिंपल कहने का मतलब कि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है मेरे बच्चे, इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। चलिए आइए, और इंपॉर्टेंट है क्या, बस शेड्यूल आपको ध्यान में रखना है। ये लीजिए, मैं क्वेश्चन पढ़ता हूं आपको, एल ट्वेंटी वन क्वेश्चन। क्वेश्चन के पहले लास्ट में आओ, क्वेश्चन के लास्ट में सीधे, क्वेश्चन के लास्ट में लो, मैंने लिखना भूल गया क्या, हाँ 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 माफ कीजिए। ये क्वेश्चन यहाँ पे ऊपर में लिख लो एक बार, ये पता नहीं कैसे छूट गया। आ, लिखेंगे यहाँ पे प्रिपेयर, लिख दो यहाँ पे क्वेश्चन के स्टार्टिंग में, prepare profit and loss account, profit and loss account, loss account of, मान लो ये आईसीआईसीआई, आईसीआईसी बैंक है ना, जो आईसीआईसी बैंक है मेरे बच्चे, हम उसका यहाँ पे क्या कर रहे हैं, प्रॉफिट लॉस बना रहे हैं। हमें इसमें कोई बैलेंस शीट नहीं बनाना, किसी भी बैलेंस शीट की बात यहाँ पे आपसे नहीं हो रही है, सिर्फ आपका आईसीआईसी बैंक का जो प्रॉफिट लॉस बनेगा वो कौन सा था उसमें बनेंगे। अरे मैं भूल गया, वो profit loss account balance sheet का आ, वो कौन सा फॉर्म था, प्रॉफिट लॉस अकाउंट फॉर्म कौन सा था, फॉर्म ए था, फॉर्म बी था, जल्दी बताएं। फॉर्म ए था, फॉर्म बी था, जल्दी बताएं, जल्दी बताएं। फॉर्म ए था, फॉर्म बी था, ये फॉर्म बी था बच्चे, फॉर्म ए बैलेंस शीट का था, तो हम पहले प्रॉफिट लॉस यहाँ पे सीख रहे हैं। गुड, आओ ना देखो यहाँ पे क्या बताना है।
कहता है कि सारे फिगर थाउजेंड्स में, इस बात को ध्यान रखेंगे आप, सारे फिगर्स आपके थाउजेंड्स में, और कहता है क्वेश्चन के अंदर में इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट। जल्दी बताते चले आप मुझे, आप बताते चलिए कि इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट कौन से शेड्यूल में जाएगा। आपको नाम नहीं बताना, आपको नंबर बताना है। नंबर भी या तो 13 या 14 या 15 या 16। जबकि मैं बता चुका हूं कि ये 13 आपका इंटरेस्ट अर्न्ड का है, इंटरेस्ट अर्न्ड का, ये आपका अदर इनकम का है, अदर इनकम का, ये इंटरेस्ट एक्सपेंडेड का है, इंटरेस्ट एक्सपेंडेड, और ये आपका ऑपरेटिंग एक्सपेंस आपका, चार आपके पास है। तो जल्दी बताइए कि इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट कहां जाएगा। 13, गुड, बहुत प्यारे बच्चे हैं, कसम से कह रहा हूं कि आपसे प्यारा इस दुनिया में कोई हो जाए सवाल ही नहीं बनता। 13। अच्छा बताओ इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट कहां जाएगा, जरा बताओ इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट कहां जाएगा, 13 में या 14 में, जल्दी बताएं। इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट कहां जाएगा, 13 या 14 में? ऑब्वियस बात है, एक, एक नेहा नाम की बदमाश लड़की है, वो कहती है कि सर 14 में जाएगा। अरे नेहा, अभी बताया बच्चे मैंने आपको कि इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट भी 13 में जाएगा। इन्वेस्टमेंट को बेचने पे अगर हम उसको सेल करते हैं या रिवैल्यू करते हैं, उस पे कोई घाटा फायदा होगा, वो 14 में था बदमाश। शिवम कुमार भी बदमाश बच्चा है, वो भी थर्टीन, अ, 14 कहता है। हाँ, बाकी सारे बच्चे सही है। और मजे की बात है कि अगर मैं अपने ऐप में देखूं तो ऐप में भी, अ, सारे बच्चे सही है, कोई गलत नहीं है, कोई गलत नहीं है। गुड, तो 13 कोई बात नहीं शिवम, 13 था बच्चे, 13 ये भी 13 में जाएगा। अच्छा बताओ interest on balance with RBI, रुको रुको रुको, मत सोचना शुरू करो, हमें समझना है क्योंकि मेरे बच्चे आरबीआई से इंटरेस्ट हम लेते भी हैं और आरबीआई को हम इंटरेस्ट देते भी हैं। अगर हमने आरबीआई से पैसा लिया हुआ है कर्ज तो हम इंटरेस्ट पे करेंगे, अगर हमने उनको, उनके पास पैसा जमा किया हुआ है तो इंटरेस्ट हमें मिलेगा। तो हमें लैंग्वेज को ध्यान से पढ़ना, interest on balance with RBI, balance with RBI का मतलब होता है आरबीआई के पास हमारा पैसा है, हमने आरबीआई से लिया नहीं है, हमारा बैलेंस आरबीआई के पास है। तो मेरे बच्चे अगर हमारा बैलेंस, हमारा पैसा आरबीआई के पास है तो आरबीआई ने हमें इंटरेस्ट दिया होगा, इंटरेस्ट दिया होगा। और मुझे बताओ कि अगर इंटरेस्ट बैंक ने हमें दिया होगा तो कौन से शेड्यूल में जाएगा, बताइए। Interest on balance with RBI ये कौन से शेड्यूल में जाएगा, मुझे बताओ ना सारे। गुड, सारे बच्चे ठीक है, सारे बच्चे ठीक है, ये 13 में जाएगा, 13 में जाएगा, 13 में जाएगा। एक पुदनिक है कोई बच्चा, अ, यूट्यूब, अ, चैनल पे, वो बदमाश को कहता है कि 15, अरे बदमाश 15 है, इंटरेस्ट एक्सपेंडेड, अगर इंटरेस्ट पे किया तब यहाँ पे हमें इंटरेस्ट मिला होगा, 13 में जाएगा, 13 में जाएगा, ठीक है।
अच्छा बताओ कमीशन एक्सचेंज ब्रोकरेज ये कहाँ जाएगा? यहाँ भी आपका दिमाग बोल सकता है कि सर बैंक ने कमीशन पे किया है या रिसीव किया, हमें तो बता ही नहीं रहा है। कॉमन सेंस यूज करो, बैंक कमीशन पे नहीं करता मेरे बच्चे, बैंक आपसे कमीशन लेता है जब आपके बिहाफ पे बिल कलेक्ट करता है, आपके बिहाफ पे गारंटी देता है, तो यहाँ पे बैंक कमाता है। बैंक आपसे एक्सचेंज कमाता है, जब आप अपना कोई चीजें एक्सचेंज करते हो, कोई डॉलर एक्सचेंज करते हो, तो बैंक कमीशन कमाता है, ना कि आपको कमीशन देता है। ब्रोकरेज, ये सारे बैंक कमाते हैं। तो बैंक कमाया मतलब क्या 14 में चला गया? यस, आप लोग लिखते चलो 14 14 14, तभी तो पता चलेगा यार कि सचमुच में बच्चे जो पढ़ रहे हैं वो एक्टिव है। हाँ अब देखो नेहा सही हो गई है, वो कहते हैं कि सर 14 जो आपका होगा, आ, मतलब ये जो आपका कमीशन एक्सचेंज है वो 14 में जाएगा, ठीक है। Profit on sale of investment कहाँ जाएगा, जल्दी बताइए। Profit on sale of investment कहाँ जाएगा? अरे ये profit on sale of investment कहाँ जाएगा मुझे बताओ, ये 13 में या 14 में? सर 14 में जाएगा, ऑब्वियस बात है मेरे बच्चे। इन्वेस्टमेंट पे अगर मैं इनकम कमाऊंगा तो 13 है, इन्वेस्टमेंट को ही बेच दिया उस पे घाटा फायदा, चाहे घाटा हो चाहे फायदा हो, वो 14 में जाएगा। गुड, करेक्ट आपका। इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट्स कहाँ जाएगा? दिमाग को शांत कर लो। इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट्स मेरे बच्चे, डिपॉजिट्स हम लोग बैंक में करते हैं और बैंक हमें क्या करता है, इंटरेस्ट पे करता है, बैंक इंटरेस्ट पे करता है। तो इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट्स जरा बताओ कहाँ जाएगा जी? यस यस बच्चे, यस, ये कहाँ जाएगा? इंटरेस्ट बैंक ने पे किया ना, इंटरेस्ट एक्सपेंडेड यानी कि 15 के अंदर जाएगा। ये क्या पढ़ाऊं, कुछ पढ़ाने वाले चीज ही नहीं है। अच्छा बताओ इंटरेस्ट टू आरबीआई, यहां देखो आप, यहां था interest on balance with RBI, ये कहता है interest to RBI. Interest to RBI का मतलब क्या? इंटरेस्ट हमने आरबीआई को पे किया। इंटरेस्ट टू आरबीआई कहाँ जाएगा बच्चे? 15 में जाएगा। अरे सारे बच्चे जवाब भेजो ना यार, सारे बच्चे जवाब भेजो ना यार, कम से कम हजार बच्चे हम लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं, हाँ, ऐप पे और यहाँ पे मिलके, और आप लोग बदमाश बच्चे यार, सारे जवाब भेजो ना, क्या जाता है आपका? नींद, कोई नींद थोड़े आ रही, मतलब कोई ठंड थोड़े लग रही है। ये 15 आपका आएगा। तो इंटरेस्ट टू आरबीआई आपका क्या हुआ जी, हमारा यहाँ चला गया 15 के अंदर में, ठीक है, इंटरेस्ट टू आरबीआई 15। अच्छा, payment to and provision for employee, employee के एम्प्लॉय को कोई भी पेमेंट किया हमारे बच्चे, एम्प्लॉय को कोई भी पेमेंट किया, ये कहाँ जाएगा आपका 16 के अंदर में। एम्प्लॉय को कोई भी पेमेंट, एम्प्लॉय की सैलरी, एम्प्लॉय के नाम पे पीएफ, एम्प्लॉय के नाम पे ये वो सब कहाँ जाएगा 16 के अंदर में, ठीक है। जरा बताओ रेंट रेट्स और लाइटिंग कहाँ जाएगा? रेंट रेट्स और लाइटिंग कहाँ जाएगा, जल्दी बताइए। रेंट रेट्स और लाइटिंग कहाँ जाएगा आपका? अरे बोलो ना, मैं देख रहा हूं दोनों तरफ। रेंट रेट्स और लाइटिंग कहाँ जाएगा? 16 के अंदर में। ऑब्वियस बात है, हमने कहा ना बच्चे, इंटरेस्ट एक्सपेंडेड यहां जाएगा, इसके सिवाय जितने भी एक्सपेंसेस होते हैं दे ऑल कम टू आपका 16 शेड्यूल, ठीक है। प्रिंटिंग स्टेशनरी कहाँ जाएगा? 16 के अंदर में। एडवर्टीजमेंट कहाँ जाएगा? 16 के अंदर में। डेप्रिसिएशन भी कहाँ जाएगा? 16 के अंदर में। डायरेक्टर्स फीस भी जाएगा 16 के अंदर में। ऑडिटर फीस, जितने भी खर्चे सब 16 में। लॉ चार्जेस आपका 16 के अंदर में। पोस्टेज टेलीग्राम्स भी 16 के अंदर में। इंश्योरेंस हमने पे किया 16 के अंदर में। रिपेयर्स हमने पे किया 16। बताओ क्या क्वेश्चन में दम है यार, ये क्वेश्चन क्या दम है, क्यों हमारे बच्चे नहीं कर पाएंगे, क्यों आप नहीं कर पाएंगे? ये सारे खर्चे आपके 16 के हैं, है ना। लेकिन यहाँ पे खुश मत हो जाना, अभी खुशी तब तक आप सेलिब्रेट नहीं करना मेरे बच्चे जब तक कि आप पूरे क्वेश्चन को ध्यान से ना पढ़ लो। सुनो ना, इसके बाद क्या बता रहा है, इसके बाद यहाँ कहता है मेरे बच्चे अदर इंफॉर्मेशन के अंदर में पढ़ो जरा, अदर इंफॉर्मेशन क्या बता रहा है। और अब आप सोचना बंद कर देंगे, बिल्कुल क्वेश्चन दिमाग में बैठ जाएगा। Interest and discount mention above, कहता है कि जो इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट आपका अबव में मेंशन किया है, कितना मेंशन किया था जी इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट? ये देखो आप, इंटरेस्ट डिस्काउंट कितना मेंशन किया था, ये था 3437 का अमाउंट है ना। ये कहता है कि ये जो 3437 का अमाउंट है is after adjusting for the following, इनको एडजस्ट करने के बाद, मतलब प्रोविजन फॉर टैक्स कहता है कि आपने एडजस्ट कर दिया है। अभी आंसर मत सोचना, मैं हूं ना, पहले सुनते चलो मेरी बात। Provision during the year for doubtful debts भी कहता है कि उसमें एडजस्ट कर दिया है। Loss on sale of investment भी कहता है उसमें माइनस कर दिया है। रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड भी कहता है कि उसमें माइनस कर दिया, एडजस्ट कर दिया, मतलब प्लस माइनस कर दिया जो होना चाहिए था। फिर पॉइंट नंबर 2 कहता है 25% of profit is transfer to statutory reserve. फिर बच्चे ये जो रेट है ना 25%, क्वेश्चन ने आपको बता दिया है, आपके क्वेश्चन ने बता दिया है, अगर ये रेट ना बताए तो भी हम ट्रांसफर करते हैं अंडर सेक्शन 17, और कहता है कि 5% ट्रांसफर किया जाएगा रेवेन्यू रिजर्व पे। ये तो है, अगर कोई और भी रिजर्व में ट्रांसफर किया जाएगा तो क्वेश्चन आपको बताएगा, वही आपको बता रहा है कि भैया आप 5% ट्रांसफर करो। प्रॉफिट जो पिछले साल से आ रहा है वो कितना बता रहा है, 16,000, 16,000 रुपए। हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं 16 मार्क्स आपके पास है, 16 मार्क्स है। आओ ना हम शुरू करते हैं बच्चे, मेरे साथ शुरू करेंगे। ये क्वेश्चन देखते हैं कि हम लोग कर पाते हैं कि नहीं कर पाते हैं। आइए, अ, मैं यहाँ पे मेरे साथ साथ चलेंगे, ना आगे ना पीछे। अगर आप थोड़े भी आगे पीछे हो गए तो मैं आपको श्राप दे दूंगा कि क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आएगा। और सच्चाई बताऊं, अगर आप मेरे साथ साथ नहीं लिखे मेरे बच्चे तो श्राप की जरूरत नहीं है, आप ऐसे ही क्वेश्चन भूल जाएंगे। अभी किया अभी खत्म हो जाएगा, कुछ बातें समझ में आएंगी, कुछ बातें समझ में नहीं आएंगी, इसलिए आपको मेरे साथ चलना ही पड़ेगा, आपको मेरे साथ सॉल्व करना ही पड़ेगा। आओ ना, आ, मेरे साथ स्टार्ट कीजिए। देखो एग्जाम में क्वेश्चन करने का मेरा तरीका क्या होगा, सॉल्यूशन कर रहे हैं आप यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 21 का, और आपके एग्जाम का जो नया पैटर्न है उसमें क्या पूछ सकता है, इसी क्वेश्चन को कैसे पूछेगा वो भी मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ। पहले काम करो, जब भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो पहले आप अपना पूरा फॉर्मेट रेडी कीजिए। लिखो यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, है ना, हम प्रॉफिट लॉस बना रहे हैं। मैंने जो आपको फॉर्मेट पिछले क्लास में दिया था मेरे बच्चे, उस पिछले क्लास के फॉर्मेट में हमने कुछ इस तरीके से बनाया था, आपको याद होगा मैंने यहाँ पे तीन कॉलम बनाए थे। एक तो आपका शेड्यूल का लिखो ना यहाँ पे, एक करंट ईयर और एक प्रीवियस ईयर। क्योंकि इस क्वेश्चन के अंदर में प्रीवियस ईयर का कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है तो हम उस कॉलम को नहीं बनाएंगे, हमें टाइम वेस्ट नहीं करना। अगर दोनों कॉलम का अमाउंट दिया रहेगा तब तो बनाऊंगा, बट यहाँ पे नहीं है और ना कभी एग्जाम में होगा, तो हम एक ही कॉलम बनाएंगे। फॉर्मेट आपको ध्यान रखना है कि दो कॉलम है, बट करना हमें एक ही के साथ है, ठीक है ना। और ये हमारा हो गया अमाउंट कॉलम आपका। स्टार्ट करते हैं, बताइए ये थर्टीन शेड्यूल हमारा क्या था, पूरा फॉर्मेट मेरे साथ पहले आप लिखेंगे। ये था हमारा इंटरेस्ट अर्न्ड, ये हमारा बच्चे इंटरेस्ट अर्न्ड आपका थर्टीन हो गया। फोर्टीन हमारा क्या था जी, फोर्टीन बताइए शेड्यूल का नाम क्या था बच्चे, फोर्टीन बताइए क्या नाम था, अदर इनकम, अदर इनकम आपका, ठीक है ना। और इस दोनों को हम यहाँ पे क्या करेंगे, टोटल रिकॉर्ड कर देंगे। ये टोटल हो गया आपका ए, टोटल आपका ही हो गया। शिवम अभी भी कूलिंग पूरी नहीं हो रही है, अभी गर्मी हो रही है स्टूडियो के अंदर में, थोड़ा सा इसी और तेज करना होगा। तो थर्टीन हो गया, फोर्टीन हो गया, फिफ्टीन आप आइए यहाँ पे, फिफ्टीन, फिफ्टीन हमारा क्या था बच्चे, interest, interest expended, interest expended आपका। और सिक्सटींथ शेड्यूल हमारा यहाँ पे क्या था, मैं भूल गया, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेज, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेज, ठीक है ना, ये ऑपरेटिंग एक्सपेंसेज आपके हो गए। इसके बाद यहाँ पे एक नाम था प्रोविजंस, प्रोविजंस एंड कंटिजेंसीज। कोई कंटिजेंसीज है, कोई अनसर्टेनिटी है, उसके लिए कोई प्रोविजन बनाना है जी, वो आएगा विदाउट एनी शेड्यूल आपका, ठीक है ना। और फिर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे टोटल करेंगे, टोटल, और ये हो जाएगा बी। सर इसका थोड़ा एग्जांपल दो ना, इसमें कौन से नाम आएंगे आप ही बताओ ना, कौन सा प्रोविजन बनाते हो जी आप लोग, जरा बताओ कौन सा प्रोविजन बनाते हैं जो आपका यहाँ पे आना चाहिए, जरा कोई बताएगा मुझे चैट बॉक्स में। आ, सर अदर इंफॉर्मेशन में सेकंड पॉइंट नहीं आया, नहीं समझ, अभी समझ में आ जाएगा लड़की, अभी कराता हूँ, अभी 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 पॉइंट समझाया कहाँ मैंने आपको, अभी तो बैलेंस शीट आपको दिखाया, अभी सब कराऊंगा। मुझे कोई बताएगा जी कि प्रोविजंस एंड कंटीजेंसी में कौन से नाम आएंगे? एक बच्चा कह रहा है सर बैड डेट्स, गलत जवाब, बैड डेट्स नहीं आएगा बच्चे, प्रोविजन फॉर बैड डेट्स आएगा, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स। और नाम बताइए, और नाम बताइए, प्रोविजन फॉर टैक्स आ जाएगा, गुड, आपका प्रोविजन फॉर टैक्स भी आ जाएगा जी। और बताइए, और बताइए कोई प्रोविजन आपका, प्रोविजन फॉर डिस्काउंट आ जाएगा, ठीक है। एक और भी नाम बताता हूं, याद कीजिए वो, अ, रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड, था ना एक नाम रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड। तो रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड के साथ दो ट्रीटमेंट होता है, या तो यहीं पे जो आपने डिस्काउंट दिखाया ना, जो डिस्काउंट दिया उसी में से आप उसको माइनस कर दो, या ऑल्टरनेटिवली कुछ लोग यहाँ पे दिखाना प्रेफर करते हैं। तो कहीं भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, मैं आपको करके दिखाऊंगा, चिंता नहीं करो। बस कसम खा लो कि कोई भी प्रोविजन बनेगा, कोई भी प्रोविजन, प्रोविजन फॉर टैक्सेशन बोल दे, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स कह दे, कोई भी आपका, वो सब कहाँ लिखेंगे हम आपका इसके अंदर में, ठीक है। तो ये थर्टीन फोर्टीन मतलब इसको माइनस किया तो क्या हो जाएगा, ये आ जाएगा प्रॉफिट फॉर द ईयर। लिखिए ना, profit for the year, profit for the year, और ये आपका हो गया बच्चे A minus B, A minus B मतलब एक्सपेंस में इनकम को माइनस करके। फिर पिछले साल से कुछ प्रॉफिट अगर आपका ब्रॉड फॉरवर्ड है, प्रॉफिट आपका थोड़ा मोटा कर दो क्या इसको, प्रॉफिट आपका कुछ ब्रॉड फॉरवर्ड है, broad forward from previous year, पिछले साल से कोई प्रॉफिट है तो उसको भी हम यहाँ पे प्लस माइनस करेंगे, क्योंकि हमने क्वेश्चन पढ़ा था और यहाँ पे देखो प्रॉफिट ब्रॉड फॉरवर्ड, पिछले साल से प्रॉफिट आ रहा सिक्सटीन थाउजेंड, तो प्रॉफिट आपका ऐड हो जाएगा। इसको ऐड करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, विल से टोटल, और ये आपका यहाँ पे सी हो गया है ना बच्चे। या फिर अगर मैं पिछले क्लास को याद दिलाऊं तो मैंने इसका नाम डी दिया था आपको, एक्चुअली इसको कहा था जी ये हमारा सी हो गया, ये हमारा सी हो गया, और ये हमारा सी हो गया, सी हो गया, और ये हमारा डी हो गया, ये हमारा डी हो गया, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग यहाँ पे। अब हम स्टार्ट करेंगे यहाँ पे appropriation, will start appropriation. Appropriation में क्वेश्चन बोले तो भी ना बोले तो भी हमें एक काम तो जरूर करना है, वो है transfer to, transfer to statutory reserve, statutory reserve. मैं फिर आपको बताऊंगा कि एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन इतना बड़ा आ गया तो कैसे पूछेगा और क्या-क्या हमें कैसे वर्किंग करना है और कैसे फिर सॉल्यूशन में लेकर आना, सारी बात आपको समझाऊंगा। तो ट्रां-, एक बच्ची है जी अ, स्वीकृति, वो कहते हैं कि सर डेप्रिसिएशन भी आएगा। नहीं बच्चे, डेप्रिसिएशन आपका एक्सपेंस होता है, वो जाएगा सिक्सटीन में। डेप्रिसिएशन कोई प्रोविजन नहीं होता, प्रोविजन नहीं होता, ठीक है ना। तो स्टैट्यूटरी रिजर्व हो गया। इसके सिवाय कुछ क्वेश्चन बोलेगा, देखो ना क्वेश्चन और क्या बोला है, वो रेवेन्यू रिजर्व में कह रहा है ट्रांसफर करने के लिए। तो इसके बाद हमने लास्ट टाइम बताया था, दोबारा बता दो कि जो फॉर्मेट बोलेगा वही काम करेंगे। वो कह रहा है कि ट्रांसफर टू रेवेन्यू रिजर्व, लिखो ना ये सब बातें तभी जब क्वेश्चन बोलेगा। तो हमने लिखा यहाँ पे, अ, transfer to, transfer to आपका रेवेन्यू रिजर्व। मैं रिपीट कर दे रहा हूं, ये जो स्टैट्यूटरी रिजर्व है बच्चे उसमें आपको हमेशा एंट्री करना है ट्रांसफर करने का। प्रॉफिट जब होगा तो, लॉस होगा तो कोई मतलब ही नहीं बनता। लेकिन बाकी किसी रिजर्व में जो पैसा ट्रांसफर करना वो तभी हम करेंगे जब क्वेश्चन आपको बोलेगा। तो यहाँ क्वेश्चन ने बोला है कि आपको स्टैट्यूटरी, अ, रेवेन्यू में ट्रांसफर करना, ठीक है। क्या कहीं पे कोई डिविडेंड की बात कर रहा है क्या? नहीं सर। तो जो भी अब इसके बाद पैसा बच जाएगा, बैलेंस, बैलेंस वो लिख देना ट्रांसफर टू बैलेंस, आपका ट्रांसफर टू, कहाँ ट्रांसफर करेंगे जी हम लोग? आपका बैलेंस शीट, ये हमारा बैलेंस शीट में ट्रांसफर हो जाएगा जैसे आगे के लिए आपको, है ना। तो ये हमारा पूरा का पूरा फॉर्मेट हो गया। आप जल्दी से इसकी कॉपी कर लीजिए। बोर्ड दिख रहा है बदमाश, कुछ आपके नेटवर्क में इशू आया होगा, देख लीजिए आप यहाँ पे। तो ये ये हमने पूरा का पूरा काम खत्म किया बच्चे। अब ना हम क्या करेंगे पता है, ये रेडी कर लिया आप लोगों ने, ये रेडी हो गया आपका। ये साथ साथ करना है, आपको दिखा रहा हूं कि एग्जाम में हम क्वेश्चंस को कैसे अटेम्प्ट करेंगे। अगर ये क्वेश्चन हमारे पास एग्जाम में आ जाए तो उस सारी बातें आपको सिखा रहा हूँ। एग्जामिनर क्या क्या बोल सकता है वो भी मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा, अगर हमारे जो नया पैटर्न है उसके हिसाब से क्वेश्चन आया तो। ये कोई डाउट इसके अंदर में नहीं सर। ना आप एक काम कीजिए, अब यहाँ शुरू कीजिए मेरे साथ, यहाँ पे शुरू करेंगे नोट्स टू अकाउंट। मतलब ये बैलेंस शीट के बाद मेरे पास जगह नहीं है इसलिए मैं यहाँ दिखा रहा हूं। आप बैलेंस शीट के बाद जो पेज है ना बच्चे उसी के आधे शुरू करेंगे। तो मेरे हिसाब से ये आपका पूरा का पूरा एक पेज खत्म हो गया होगा, तो नेक्स्ट पेज पे आप बनाना शुरू कीजिए notes to account, notes to account, notes to account, है ना। और इसमें आप क्या करेंगे, आप पहले बनाएंगे थर्टीन शेड्यूल। थर्टीन शेड्यूल आपका है interest, interest earned, interest earned का आपका। अब हमें, हमने देखा है कि इंटरेस्ट अर्न्ड वाले में बहुत सारे नाम नहीं आते, मुश-, मुश्किल से चार पांच नाम आते हैं। तो चार पांच नाम के जगह ही हम उतना जगह छोड़ेंगे कि पांच नाम छह नाम आ जाए बस। फोर्टीन था मेरे बच्चे, फोर्टीन था आपका अदर इनकम। तो आप एक काम करो, अदर इनकम का भी आप यहाँ पे शेड्यूल बना के और इसमें पांच से छह लाइन जगह छोड़ो, और छोड़ने का मन करे तो छ-, सात से आठ ज्यादा नहीं, मतलब जगह ज्यादा हो जाए कम नहीं होना चाहिए। तो आपका इंटरेस्ट अर्न थर्टीन हो गया, फोर्टीन हो गया आपका अदर इनकम। फिफ्टीन मेरे बच्चे यहाँ पे था आपका इंटरेस्ट एक्सपेंडेड। क्वेश्चन को पढ़ते ही आपको पता चल जाएगा कि आखिर हमें कितना जगह छोड़ना है, कितना जगह हमें यूज करना है। ये आपका हो गया इंटरेस्ट एक्सपेंडेड, ये आपका फिफ्टीन हो गया मेरे बच्चे। सिक्सटीन जो हमारा कि ऑपरेटिंग एक्सपेंस है, इसमें काफी जगह छोड़ना होगा। हमने देखा था कि क्वेश्चन में बहुत सारे नाम यहाँ पे यूज किए जा रहे हैं, तो सिक्सटीन आपका हो गया यहाँ पे अदर एक्सपेंसेस, ऑपरेटिंग एक्सपेंस। अब एक्चुअली मैं नहीं चाहता कि बार-बार मैं यहाँ पे क्वेश्चन को दिखाऊं, अ, मैं चाहता हूं कि फटाफट ना, देखिए कई सारे बच्चे हैं आज चैनल पे क्लास चल रही है जिनके पास फॉर्मेट है नहीं, बुक नहीं है, तो मैं चलो ऐसा कर देता हूँ, थोड़ा सा छोटा इसको, अब ठीक है, क्वेश्चन भी दिख गया आपको यहाँ पे और हम वहां पे लिख भी सकते हैं, ठीक है ना। तो जो बच्चे चैनल पे देख रहे हैं जिनके पास बुक नहीं है, एक बार जल्दी से मुझे थैंक यू लिख देंगे कि सर थैंक यू सर, आपने हमारे बारे में सोचा। अभी देख रहे हैं तो अभी करेंगे, और चाहे बाद में अगर देखेंगे तो बाद में लिख देंगे, लेकिन लिखेंगे जरूर कि हाँ जी सर थैंक यू, आपने हमारे बारे में सोचा। अब मैं शुरू करता हूँ, यहाँ पे आपका शुरू करता हूँ, सुनिए मेरी बात। प्रिपेयर प्रॉफिट लॉस अकाउंट में पहला इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट 3437। अब दिमाग शांत, दिमाग शांत, बस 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 बस, अब थैंक यू भी बंद, और मेरी बात बिल्कुल ध्यान से सुनेंगे। मैं आपको अब बहुत अच्छी अच्छी बातें आपको समझाने वाला हूं। उन बातों को अच्छे तरीके से समझने के लिए मेरे बच्चे दिमाग को बिल्कुल शांत रखना पड़ेगा, तब बातें आपको समझ में आएंगी। अब ध्यान दो यहाँ पे क्या, मैं ना इस शेड्यूल से हटके यहाँ पे वर्किंग नोट्स बनाऊंगा, वर्किंग नोट्स, वर्किंग नोट्स यहाँ पे बनाऊंगा आपका, ठीक है ना। नंबर वन, पहला नाम देखो क्या लिखा हुआ है, इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट। ये इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट कहां जाएगा, इंटरेस्ट अर्न में। तो यहां लिखो ना आप, interest, interest and discount, interest and discount. लेकिन ये जो अमाउंट है ना बच्चे, वो मत लिखना, क्योंकि वो अमाउंट में उन्होंने कुछ गलतियां की हैं, उसमें कुछ गलतियां की हैं जिन गलतियों को हमें सुधारना है, और वो सुधारना मैं यहां पे करूंगा। जरा मुझे बताओ कि interest and discount, interest and discount मुझे बताइए जल्दी से, साथ साथ लिखेंगे आप लोग यहाँ पर वर्किंग नोट्स में। गिवन कितना है जी, कितना गिवन है आपका, कितना क्वेश्चन में बता रहा है इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट 3437, यहां लिख दिया 3437। मेरे प्यारे बच्चों, इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट में जो हमने इंटरेस्ट कमाया वो आपका आना चाहिए, और करंट ईयर का जो हमारा डिस्काउंट है, करंट ईयर का डिस्काउंट का मतलब होता है कि जितना करंट ईयर में डिस्काउंट अर्न किया उसमें से प्रोपोर्शनेट डिस्काउंट जो इस बार का नहीं है, यानी कि रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड, उसको माइनस करके बाकी अमाउंट आपका यहाँ पे आता है। अगर हम ध्यान से क्वेश्चन को पढ़े तो क्वेश्चन ने क्या बोला, ये देखिए आप यहाँ पे कि ये जो इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट है ना, इस इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट में कहता है interest and discount mention above is after adjustment for the following. कहता है कि उसमें इन सबको एडजस्ट कर दिया गया है। एडजस्ट करने का मतलब कि इनको हमने क्या किया जी, माइनस कर दिया है। कौन सा चीज, प्रोविजन फॉर टैक्स 220। कोई मुझे बताए कि प्रोविजन, इस बैलेंस शीट को देख के कि क्या प्रोविजन फॉर टैक्स मेरे बच्चे, क्या प्रोविजन फॉर टैक्स मैं यहां पे माइनस कर दूं या फिर प्रोविजन फॉर टैक्स मुझे अलग से यहां रिकॉर्ड करना चाहिए था, आप मुझे बताइए।
कि क्या जो प्रोविजन फॉर टैक्स का अमाउंट है वो आपका इंटरेस्ट अर्न्ड यानी कि जो आपका ये अमाउंट है इसमें से वो माइनस होना चाहिए था या उसको हम प्रोविजंस के अंदर में अलग से दिखाएंगे? आप मुझे बताओ ना, मैं सारे बच्चों का देख रहा हूं यहाँ पे, सारे बच्चों का, मुझे बताइए कि जो आपका प्रोविजन फॉर टैक्स है क्या शेड्यूल 13 यानी कि इंटरेस्ट अर्न में से माइनस होना चाहिए या फिर अलग से उसको यहां दिखाना चाहिए? सर सेपरेटली रिकॉर्ड होगा, सर अलग से रिकॉर्ड होगा। ये तो सर कोई तीसरी चौथी क्लास का बच्चा भी बता सकता है कि अगर फॉर्मेट को देखें और लिखा हुआ प्रोविजंस और अभी अभी आपने बताया कि जितने भी प्रोविजन होंगे सबको यहां रिकॉर्ड करो, तो फिर आपने इसमें से क्यों माइनस कर दिया? इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट जो इसमें आता है उसमें क्यों माइनस किया? आपने गलत काम किया, हम उस गलती को सुधारेंगे। अब देखो मैं कैसे सुधारूंगा, देखो मैं कैसे सुधारूंगा। तो मैं क्या करूंगा ना कि ये जो आपका प्रोविजन फॉर टैक्स 220 माइनस हो गया ना बच्चे, मैं उसको सुधारूंगा। मैं कहूंगा कि वहां से माइनस नहीं होना चाहिए था, और अगर आपका यहाँ पे माइनस नहीं होना चाहिए था तो मेरे बच्चे 220 का जो अमाउंट है ना, 220 का अमाउंट मैं इसमें ऐड कर दूंगा, कहूंगा कि प्रोविजन फॉर टैक्स ये आपका 220 यहाँ पे ऐड होगा, प्रोविजन फॉर टैक्स आपका 220 का अमाउंट यहाँ पे ऐड होगा। आप मेरी बातें समझ रहे हो ना, क्योंकि इसलिए मैंने ऐड किया बच्चे, इसमें से वो माइनस हो चुका है और हमने देखा फॉर्मेट इसमें माइनस करना थोड़ी अलाउ करता है, यहाँ माइनस किया मतलब 13 से माइनस कर दिया, तो हम उस गलती को, अपना जो गलती उसको सुधार रहे हैं, हम यहाँ पे एड बैक करेंगे इस प्रोविजन फॉर टैक्स को, और उस प्रोविजन फॉर टैक्स को पता है मैं क्या करूंगा, उसको मैं यहाँ रिकॉर्ड करूंगा। अब मैंने एक बहुत बड़ा पाप कर दिया है, लेकिन प्लीज गुस्सा नहीं करना, उस पाप को सुधारा हूं मैं रेट से लेकर कि यहाँ पे जगह मुझे छोड़ना चाहिए था एक्चुअली, लेकिन मैंने जोश में क्या किया ना, जगह नहीं छोड़ा, तो कोई बात नहीं, आप गुस्सा नहीं करना, मैं थोड़ा जगह बना लेता हूँ यहाँ पे। ये लीजिए, अब प्रोविजंस आप भी जगह से बना लो ना, एंड कंटिजेंसीज। अब प्लीज गुस्सा नहीं करना, मैं थोड़ा जोश में आ गया था और इसीलिए मैंने यहाँ पे जगह नहीं बनाया। तो मेरे बच्चे हमने क्या किया, उसको यहाँ लिखना है, तो आप लिखो यहाँ पे provision for tax, provision for tax, अ, कितना अमाउंट था जी प्रोविजन फॉर टैक्स आपका 220, उस 220 को डायरेक्टली आप यहाँ पे बाहर वाले कॉलम में दिखाएंगे without any schedule. Schedule number ना देने का मतलब कि फॉर्मेट चाहता है कि आप उसको directly on the face of profit loss account दिखाएं, वही काम कर रहे हैं। सर क्वेश्चन में लिखा है कि एडजस्टमेंट हुआ है लेकिन वो ऐड हुआ है या माइनस, कैसे पता? बदमाश, ऑब्वियस बात है, एक इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट आपका इनकम है, एक आपका इनकम है और एक आपका एक्सपेंस है। तो एडजस्टमेंट होने का मतलब क्या, इनकम एक्सपेंस को माइनस करना, इनकम इनकम ऐड होता है ना, इनकम इनकम ऐड होता है, एक्सपेंस एक्सपेंस ऐड होता है, इनकम एक्सपेंस एक दूसरे का अपोजिट है, तो ऑब्वियस बात है कि प्लस माइनस किया गया होगा, उसको हम सही करेंगे। थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाएगा बदमाश। तो ये हमने क्या किया, ऐड बैक किया। कोई डाउट इसके अंदर में नहीं सर। अच्छा अगला देखो, फिर से कहता है कि ये जो आपका इंटरेस्ट डिस्काउंट है इसमें प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स भी आपका यहाँ पे आपका एडजस्ट कर दिया है, मतलब माइनस कर दिया है।
ये भी गलत है। अरे ये जो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स 102 रुपया है, हम थोड़े ही वहां से माइनस करेंगे, हम थोड़े ही इसमें से माइनस करते हैं, उसको तो हम अलग से दिखाते हैं। तो मेरे बच्चे ये 102 जो आपका यहाँ पे माइनस हो चुका है ना, आप उसको भी ऐड करो, उसको भी ऐड करो। सुन लो मेरी बात ना। तो आप कहना कि प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स इस इनकम में से जो आपने माइनस कर दिया वो गलत किया है आपने, 102 आपका। और वो तो प्रोविजन हमारे सर ने, santosh सर ने बताया था कि ये फॉर्मेट में हम क्या करते हैं जी, यहाँ पे दिखाते हैं अलग से आपका डायरेक्टली। तो इसके अंदर लिखिए प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स, है ना, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स। ये बैंक, इस बैंक का जो अकाउंटेंट है ना, वो थोड़ा बदमाश लग रहा है, मतलब थोड़ा, मतलब ठीक से पढ़ा लिखा नहीं है, वो आप में से कोई बच्चा नहीं है, इसलिए उसने गलती किया। हम उसकी गलती को सुधार रहे हैं और सही जगह पे जो फॉर्मेट होगा उसको हम लिख रहे हैं। तो ये हो गया 102 आपका, 102। कोई डाउट इसके अंदर में नहीं सर, ठीक है। तो प्रोविजन फॉर टैक्स भी आ गया ये, और जो कि इसमें से माइनस हो चुका उसको हमने क्या किया यहाँ पे ऐड कर दिया। कोई डाउट इसमें नहीं सर। आगे पढ़ो ना, आगे पढ़ो ना, इसके बाद क्या बता रहा है, आगे पढ़ेंगे। फिर कहता है क्वेश्चन में, ये देखिए आप यहाँ पे कहता है कि loss on sale of investment, कहता है कि इस इंटरेस्ट डिस्काउंट में loss on sale of investment भी आपने माइनस कर दिया। आप मुझे बताओ, इतने समझदार बच्चे हो, इन्वेस्टमेंट को बेचने पे अगर लॉस होगा मेरे बच्चे, loss on sale of investment 12, तो वो loss on sale of investment कौन से शेड्यूल में जाएगा, इसको देख के मुझे बताइए। Loss on sale of investment कौन से शेड्यूल में जाता है, ये देख के मुझे बताइए कि loss on sale of investment कौन से शेड्यूल में जाता है। अरे loss on sale of investment 14 schedule में जाता है। आप जानते हैं, मैं भी जानता हूं, अब तो हमारा एक एक बच्चा जानता है कि यार इन्वेस्टमेंट को बेचने पे प्रॉफिट होगा तो 14 में दिखाना, लॉस होगा तो 14 में दिखाना। हमने इसमें 13 में थोड़े कहा था दिखाने के लिए, मतलब इसमें माइनस करने के लिए। हम उस गलती को सुधारेंगे, है ना। तो ये जो loss on sale of investment है, जरा बताओ अमाउंट कितना था जी, लॉस आपका 12। मैं क्या करूंगा इस 12 को, क्योंकि इसमें से माइनस हो चुका है मेरे बच्चे, हम यहाँ पे ऐड करेंगे। आप यहाँ पे ऐड कीजिए 12 आपका 12 है ना। मैं बुक भी खोल लेता हूँ ना, बार बार मुझे नहीं करना पड़ रहा। 12 आपका, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमने क्या किया, loss, loss on sale of investment, sale of investment हम यहाँ पे क्या करेंगे जी, आपका प्लस करेंगे। और जरा बताओ ये 12 को कहाँ दिखाऊं मैं, अदर इनकम में। तो मैं अदर इनकम में दिखाऊंगा loss, loss on sale of investment, loss on sale of investment. कोई मुझे बताएगा आप में से कि loss on sale of investment 12 जो यहाँ पे लिखा जाएगा वो 12 आपका पॉजिटिव होगा या फिर नेगेटिव होगा, मतलब प्लस में रहेगा कि नेगेटिव में, माइनस में रहेगा। जल्दी मुझे बताइए कि यहाँ पे ये जो आपका 12 रहेगा loss on sale of investment, ये आपका प्लस में रहेगा कि माइनस में रहेगा, जल्दी बताओ।
आ, जल्दी बताएं, माइनस में। बहुत प्यारे बच्चे, कसम से बोल रहा हूं, आपसे प्यारा दुनिया में कोई हो जाए सवाल नहीं बनता। ये मेरे बच्चे आपका 14 में ये आपका माइनस में रहेगा, इसलिए क्योंकि हम इनकम वाले शेड्यूल को बना रहे हैं। इनकम में अगर कोई लॉस हम दिखा रहे हैं, चाहे सेल पे चाहे रिवोल्यूशन पे, तो हमें उसको निगेटिव में दिखाना होगा क्योंकि वो इनकम को कम करेगा। अच्छा समझ में आ गया। अच्छा इसके बाद मजे की बात सुनो, मजे की बात सुनो। आप मेरी पहली क्लास एक बार याद करो ना, पहली क्लास याद करो और मुझे बताओ, पहली क्लास याद करके, मैं इसको यहां ले लेता हूं, मेरी पहली क्लास याद करके बताइए कि हमने आपको क्या सिखाया था कि अगर करंट ईयर में, ये हमारा करंट ईयर है और इस करंट ईयर में बच्चे, इस करंट ईयर में अगर हमने डिस्काउंट जो अर्न किया है, डिस्काउंट रिसीव्ड, सेकंड टॉपिक आपका, मान लो आपका 15,000 है, 15,000 है, और साल के एंड में अनएक्सपायर्ड डिस्काउंट, साल के एंड में अनएक्सपायर्ड डिस्काउंट यानी कि जो डिस्काउंट अभी इस साल इनकम नहीं माना जाएगा, वो मान लो आपका 200 रुपए है, 200 रुपए। तो मुझे ये बताओ कि डिस्काउंट में ये 200 रुपए हम लोग माइनस करेंगे कि नहीं करेंगे? आप मुझे बताइए कि करंट ईयर का इनकम निकालते समय, करंट ईयर का इनकम निकालते समय एक साल में जितना भी डिस्काउंट आपने रिसीव किया है, डिस्काउंट जो आपने अर्न किया है, उसमें साल के एंड में जो मेरे बच्चे अनएक्सपायर्ड डिस्काउंट है वो माइनस होगा कि नहीं होगा? जल्दी बताएं, माइनस होगा कि नहीं होगा? मुझे सारे बच्चों से जवाब चाहिए, सारे बच्चों से, माइनस होगा कि नहीं? वो, वो अनएक्सपायर्ड डिस्काउंट का मतलब रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड। अरे अनएक्सपायर्ड डिस्काउंट का मैंने दो नाम आपको बताया था, या तो अनएक्सपायर्ड डिस्काउंट कह देगा या रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड कह देगा। आप मुझे बताओ माइनस करेंगे कि नहीं करेंगे? करेंगे सर, सर करेंगे। पहली क्लास में इस बात का मैंने आपके साथ डिस्कशन किया हुआ है। अगर आप ऐसे देख रहे हो मुझे उल्टे सीधे तरीके से, इसका मतलब कि पहली क्लास आपने नहीं पढ़ा है, आप उसको पढ़ के यहाँ पे बैठेंगे और देखेंगे। तो मेरे बच्चे वो भी आपके चैनल पर रखा हुआ है। तो हमने क्या किया, ये जो 200 रुपए का अमाउंट है वो माइनस होगा और फिर जो बाकी होगा ना वही हम यहाँ पे इनकम ग्रुप में दिखाएंगे। जरा सुनो ना एक बार ध्यान से, ये कह रहा है, यहाँ देखो आप, ये देखो क्या बोल रहा है। ये जो interest and discount mention above है उसमें रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड 58 जो है वो कहता है कि एडजस्ट हो चुका है, माइनस हो चुका है। मुझे बताओ कि अगर जो इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट का अमाउंट है उसमें ये अगर माइनस हो चुका है तो क्या कोई पाप हो गया क्या? क्या हमें इसको माइनस करना चाहिए था कि नहीं करना चाहिए था? जल्दी बताएं कि ये जो अमाउंट आपका है, आपका यहाँ पे जो रिबेट ऑन बिल डिस्काउंट, वो इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट से माइनस होना चाहिए था कि नहीं होना चाहिए था? जल्दी बताइए। सर होना चाहिए था, सर होना चाहिए था, इसलिए होना चाहिए था कि रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड यहाँ पे आपका इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट से आपने सिखाया है कि एंड में जो है वो माइनस होना चाहिए था और कहता है कि वो माइनस हो चुका है।
हाँ बच्चे, पाप नहीं हुआ कोई, होना चाहिए था। तो मुझे बताओ कि वो कहता है कि ये जो इंटरेस्ट डिस्काउंट आपको बताया जा रहा है उसमें से हमने इसको माइनस कर दिया, तो अच्छी बात है, हम दोबारा माइनस नहीं करेंगे। अगर आप माइनस नहीं किए रहते तो मैं उसको सुधारता, लेकिन आपने कहा कि हमने एडजस्ट कर दिया है जी, हमने माइनस कर दिया है, तो हमने कहा फिर अच्छी बात है, हम दोबारा थोड़ा ही करेंगे, वो ठीक है। अरे जो हमने पाप किया, जो गलतियां की, उसको सुधारूंगा ना, जो पहले से सही है उसको दोबारा क्या सुधारना। तो आप एक काम करो, इन सबको यहाँ पे ऐड करो और मुझे बताओ कि ये जो आपका इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट 3437 प्लस 220 का अमाउंट प्लस 102 का अमाउंट, 102 का अमाउंट और प्लस 12 आपका कितना आ गया, 3771। यानी कि जो करेक्ट अमाउंट आपका है इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट का वो 3771 है। दोबारा एक बार सुन लो, इस अमाउंट को निकालते समय चार चीजें आपने माइनस की हैं, चार में से तीन गलत है उसको हमने सही किया, चौथा सही है तो उसका कुछ नहीं करना, वो माइनस होना चाहिए था और आपने ऑलरेडी माइनस किया हुआ है। मेरे प्यारे बच्चों, ये 3771 का जो अमाउंट है ना उसको यहां लिखो आप 3771, बस यही तो काम करना है। ऐसे छोटे-छोटे काम करने के आपको 16 मार्क्स इंस्टीट्यूट देता है और फिर भी बच्चे कहते हैं यार हमें मत दो, किसी और बच्चे को दे देना, हमसे तो ये क्वेश्चन नहीं बनेगा। अरे क्यों नहीं बनेगा, क्यों नहीं बनेगा? 3771 आपका यहाँ पे इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट हो गया, ठीक है। चलिए मैंने पॉइंट वन को प्रॉपर तरीके से सुधार दिया है। अब तो मेरे बच्चे, अब तो क्वेश्चन को फटाफट पढ़ो और लिखना शुरू करो जहां पे जो जाएगा। ये लीजिए आपका जहां पे जो जाएगा, इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट हो गया। इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट 115, मुझे बताओ ये इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट कहां लिखूं मैं? इनकम सर 13 में ही, तो लिखो ना यहाँ पे income, income from investment. Investment पे हमने कोई इनकम कमाया तो वो भी आपका यहीं तो आएगा 13 के अंदर में। कितना बता रहा जी आपका? 115, लिखो यहाँ पे 115 आपका। फिर कहता है मेरे बच्चे interest on balance with RBI, RBI के पास जो हमारा पैसा है उस पर हमने इंटरेस्ट कमाया, तो यहां लिखो ना interest, interest on balance, balance with RBI, Reserve Bank of India के पास जो हमारा पैसा उस पर हमने इंटरेस्ट कमाया, कितना जी? 180 का अमाउंट, 180 का अमाउंट आपका, ठीक है ना? ये sir. Commission exchange brokerage bank कमाता है वो 14 में जाएगा, तो आप यहां लिखिए कमीशन एक्सचेंज एंड ब्रोकरेज, तीनों को इकट्ठा करके दे दिया, वो अलग-अलग भी दे सकता था, कोई दिक्कत थोड़ी है हमारा। 820 का अमाउंट यहां लिखेंगे, 820 का अमाउंट आपका, 820 का अमाउंट। फिर कहता आपका कहां गया जी, profit on sale of investment. मेरे बच्चे प्रॉफिट ऑन सेल यहीं पे आएगा, लिखो आप profit on sale of investment.
Profit on sale of investment, और प्रॉफिट है तो आप इसको प्लस में लिखेंगे कितना जी, 110 का अमाउंट, 110 का अमाउंट आपका प्रॉफिट ऑन सेल हो गया। फिर कहता आपका इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट्स, ये तो हम पे करते हैं, और जो आपने इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट्स पे किया वो कहाँ जाएगा आपका, इसमें। तो लिखो यहाँ पे interest, interest on deposits, interest on deposits आप यहाँ लिखेंगे। बताइए कितना अमाउंट निकल के आ रहा है सर, 1225, 1225 का अमाउंट, 1225 का अमाउंट इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट्स आपका हो गया। आगे बढ़ता हूं, इंटरेस्ट टू आरबीआई, हमने आरबीआई को इंटरेस्ट पे किया है। बिल्कुल ध्यान से शब्दों को हम समझते हैं कि आखिर वो पे कर रहा है कि रिसीव कर रहा है, और आप अपने शेड्यूल में उसकी एंट्री करेंगे और पूरे मार्क्स आप लेकर आएंगे। इंटरेस्ट टू आरबीआई मेरे बच्चे 161 का अमाउंट है, तो आप यहाँ पे 161 का अमाउंट स्टार्ट करेंगे। फिर कहता आपका payment to and provision for employ. आप यहाँ पे प्रोविजन वर्ड से कंफ्यूज नहीं होना, प्रोविजन का मतलब प्रोविजन फॉर टैक्स, इस सब की बात कर रहे हैं। ये एम्प्लॉय के नाम पे कोई भी पेमेंट किया, कोई प्रोविजन मतलब पीएफ या कुछ पैसा ट्रांसफर किया, तो सारे के सारे खर्चे आपके ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस हैं, है ना। Payment to and provision for employees, है ना, यहां लिखिए आप यहाँ पे एम्प्लॉयज, कितना अमाउंट है जी पेमेंट, अ, 1044, तो 1044 का अमाउंट है, ठीक है ना। आगे बढ़ेंगे आप यहाँ पे रेंट रेट्स, अ, एंड लाइटिंग, तो रेंट आपको यहीं पे आएगा, सारे खर्चे यहीं तो आने हैं, रेंट रेट्स एंड लाइटिंग, है ना, ये सारे खर्चे आप यहीं दिखाएंगे। कितना अमाउंट है जी हमारा, अ, 210। मैं बुक में देखूंगा, आप वहां देखिए, मैं यहाँ देखूंगा, मुझे ना बार बार मोड़ना पड़ रहा है, मुझे गंदा लग रहा है बार बार मोड़ना, ठीक है। अ, रेंट रेट्स लाइटिंग भी हमारा हो गया। आगे बढ़ते हैं हम लोग, स्टेशनरी एंड प्रिंटिंग यहीं पे आएगा, स्टेशनरी, स्टेशनरी एंड प्रिंटिंग, बताइए स्टेशनरी एंड प्रिंटिंग कितना आपका है, तो 12,000 का अमाउंट, 12,000, 12,000 रुपए का अमाउंट। पोस्टेज एंड टेलीग्राम्स यहीं पे आएंगे, postage and telegrams, postage and telegrams आपका 25,000 है, लिखो ना यहाँ पे 25,000। फिर मेरे बच्चे अदर एक्सपेंसेस यहीं पे आएगा, अदर एक्सपेंसेस अदर एक्सपेंसेस यहाँ पे आपका ट्वेल्थ, ओहो एक मिनट, ये क्या कर दिया, माफ करो, अरे मेरा दिमाग कहीं और चला गया और मैं कहीं और क्वेश्चन में चला गया था, मैं अगला क्वेश्चन का आंसर लिखना शुरू कर दिया था, माफ कीजिए आप। और कहाँ था जी, रेंट रेट्स टैक्सेस, ठीक है, अ, वो, अ, आपका, अ, प्रिंटिंग स्टेशनरी 180 है, ओहो माफ कर दो, माफ कर दो, ये, ये अगला क्वेश्चन का मैंने फिगर लिखना शुरू कर दिया था, माफ कर दो आप मुझे। ये स्टेशनरी एंड आपका कह रहा है बच्चे 180 का अमाउंट, ये 180 है। पोस्टेज, अ, है ही नहीं है, आपने बोला भी नहीं मुझे आपको यहाँ पे। स्टेशनरी प्रिंटिंग के बाद एडवर्टीजमेंट एंड पब्लिसिटी है, हाँ, स्टेशनरी प्रिंटिंग एडवर्टीजमेंट लिखिए यहाँ पे, advertisement and publicity, advertisement publicity कहता है कि 95 का अमाउंट है, यहीं पे आएंगे सारे। डेप्रिसिएशन यहीं पे आएगा बच्चे, डेप्रिसिएशन ये हमारा ऑपरेटिंग एक्सपेंस है, डेप्रिसिएशन आपका 92। फिर आपका डायरेक्टर्स फीस यहीं पे आएगा, सारे खर्चे एक्चुअली यहीं पे अब आएंगे। डायरेक्टर्स फीस ये कहता है 220 का अमाउंट। आगे बढ़िए, ऑडिटर्स फीस यहीं पे आएगा, ऑडिटर्स फीस आपका 120 का अमाउंट। फिर कहता है आपका लॉ चार्जेस, कोई भी चार्जेस हो क्या फर्क पड़ता है, सब यहीं लिखो ना। 230। अननेसेसरी क्वेश्चन लंबा कर रहा है, वो सोचता है कि क्वेश्चन लंबा कर दूंगा इन बच्चों को परेशानी होगी और बच्चे गलतियां कर जाएंगे। कैसे गलतियां कर जाएंगे, उनको नहीं पता इन बच्चों में कैसी कैसी शक्तियां आ चुकी हैं, कैसे गलती हो जाएगी। हाँ, वही अपने आप को बड़ा समझने लगता है। फिर बच्चे पोस्टेज टेलीग्राम्स लिखो यहाँ पे, पोस्टेज एंड टेलीग्राम्स, वो आपका हो गया 70 का अमाउंट, शॉर्ट में लिख दिया मैंने यहाँ पे। इंश्योरेंस भी आपके यहीं पे आएंगे, इंश्योरेंस, इंश्योरेंस कहता है कि 56 आपका हो गया, 56 हो गया। Repairs and maintenance, repairs and maintenance भी आपका यहीं पे आएगा, 48 का अमाउंट, 48 का अमाउंट। और बस, तो जितने भी नाम यहाँ पे दिए हुए हैं उन सारे नाम को तो हमने रिकॉर्ड कर लिया। और मेरे बच्चे इसके बाद पॉइंट वन ऑलरेडी हो चुका है, पॉइंट टू स्टैट्यूटरी रिजर्व वो बात की बात है, प्रॉफिट प्रॉफिट बात की बात है। बस जितने भी चारों शेड्यूल में नाम आ सकते थे वी ऑल हैव रिकॉर्डेड। नाउ आप एक काम करो, जल्दी से इनको क्लोज करके निकालिए कि सबका अमाउंट कितना कितना निकल के आ रहा है। आओ एक बार देखते हैं कितना कितना निकल के आ रहा है। पहले यहां से देखते हैं, 3771, 115 एंड 180 का अमाउंट।
ये आ गया 4066 का अमाउंट, 4066 आ रहा बच्चे आप लोग का। एक बदमाश अभी अभिसिन कहता है कि सर बुक कौन सा है? अरे मेरी बुक है बदमाश, मैंने लिखा आपके लिए, अभी भी आया क्या? 406, ठीक है। अदर इनकम बताइए कितना होगा? अदर इनकम है 820 को प्लस करना है, 110 को प्लस करना है, माइनस करना है 12 को, क्योंकि ये निगेटिव है, तो ये 918। अक्सर देखा गया है जब मैं कॉपी आप लोगों का चेक करता हूँ तो कई सारे ऐसे बच्चे हैं जो बच्चे यहाँ पे तो लिखते हैं मेरे बच्चे, वो सब कुछ ठीक लिखते हैं, बट वो क्या करते हैं पता है, वो आपको इसको भी ऐड कर देते हैं। देखा मैंने कई सारे बच्चों को, आपको नहीं करना, निगेटिव वाले को यहाँ पे माइनस करना है, ठीक है ना। इसके बाद यहाँ ये इंटरेस्ट एक्सपेंडेड पे 1225 और प्लस आपका 161 का अमाउंट, ये आपका आ गया 1386। लिखो ना 1386 का अमाउंट, कोई डाउट इसके अंदर में नहीं सर। तो इंटरेस्ट एक्सपेंडेड आपका यहाँ चला गया। आओ एक बार देखते हैं कि 16 कितना निकल के आता है। 1044 प्लस 210 प्लस 180 का अमाउंट प्लस आपका 95 का अमाउंट, 92 का अमाउंट, 220 का अमाउंट, 120 का अमाउंट और 230 का अमाउंट, 70 है, फिर आपका 56 है और फिर आपका 48 है। ये आ रहा है 2375। आप में से कोई बच्चा कंफर्म करे इतना आ रहा जी? अरे 2365 कैसा आ रहा? मैं 2375 आ रहा है, एक बार दोबारा देख लेता हूँ। 1044 प्लस 210, 180 का अमाउंट, 95 का अमाउंट, 92 का अमाउंट, 220 का अमाउंट, 120, 230, 70, 56 एंड 48। ओ माफ कीजिए 2365 भी आ रहा है। अरे मुझसे गलत हो गया, लग रहा है कि अब मैं बुढ़ा होते जा रहा हूँ, कैलकुलेशन मेरे गलत होते चले जा रहे हैं। 2365 का अमाउंट आपका, ठीक है, आप लोगों का सही है बच्चों, मैं गलत था, माफ कीजिए। अब मैं जल्दी से इसको मैं यहां लेकर आता हूं। मुझे कोई बताए 13 के आगे कितना आ जाएगा? ये लिखो यहाँ पे 4066 का अमाउंट। 14 यानी कि अदर इनकम कितना आ गया? 918, लिखो ना यहाँ पे 918 का अमाउंट। फिर इंटरेस्ट एक्सपेंडेड यानी कि 15, ये देखो 1386, 1386 का अमाउंट। और ऑपरेटिंग एक्सपेंस यानी कि 16, 2365, 2365 का अमाउंट, ठीक है ना। तो अब जल्दी से बता दो ये टोटल कितना आ गया जी? 4066 प्लस 918, ये आ गया बच्चे 49, 4984 का अमाउंट, 4984 का अमाउंट है ना। ये कितना आ गया? तो 1386 प्लस 2365 प्लस 220 का अमाउंट एंड प्लस 102 का अमाउंट, ये आ गया 4073 का अमाउंट आपका, 73 का अमाउंट। तो मुझे कोई बताएगा क्या कि अगर ये हमारा टोटल इनकम है और ये हमारा टोटल एक्सपेंस है तो हमारा प्रॉफिट कितना आ गया, ए माइनस बी, जरा बताओगे? 4984 में अगर इसको माइनस करूं तो मेरा 911 आ रहा है। आप लोग बताइए, अरे ये बच्चे मुझसे फास्ट कैसे हो जा रहे हैं यार, ये बच्चे मुझसे फास्ट कैसे हो जा रहे हैं? 911 ठीक है, ये निकल के आया। Profit brought forward from the previous year, पिछले साल से जो प्रॉफिट आपका आया है वो कितना आया जी? एक बार क्वेश्चन ध्यान से देखो, पिछले साल से मेरे बच्चे जो प्रॉफिट आया है वो यहाँ बता रहा आपका प्रॉफिट ब्रॉड फॉरवर्ड, अ, अ, 16,000 का अमाउंट देख रहे हो आप यहाँ पे, यहाँ पे 16,000 का अमाउंट है। मजे की बात है, ध्यान देने वाली बात कि 16,000 में सिर्फ 16 आएगा बच्चे, क्योंकि सारे फिगर जो है ना थाउजेंड्स में, तो आपको सिर्फ 16 लिखना होगा, है ना, अदरवाइज काम खराब हो जाएगा हमारा। तो आप यहाँ पे 16 लेकर आइए, 16, समझो मेरी बात ना। प्रॉफिट जो आपका ब्रॉड फॉरवर्ड है फ्रॉम द लास्ट ईयर वो कितना आपका है 16, सारे फिगर थाउजेंड्स में है ना, तो हमें यहाँ पे क्या करना होगा, 16 रिकॉर्ड करना पड़ेगा, 16 रिकॉर्ड करना पड़ेगा। मैं लिख देता हूं ताकि आप बाद में परेशान ना हो। ये सारे फिगर पहले से ही क्या है जी, इन थाउजेंड्स आपके थाउजेंड्स में, तो 16 आ गया आपका, कोई डाउट उसमें नहीं सर। तो मुझे बताइए कि अब आपका टोटल प्रॉफिट कितना हो गया, 927, 927 का अमाउंट यहाँ पे ये आ गया 927 का अमाउंट, ठीक है। अब हमें क्या करना है जी, we have to transfer the amount to statutory reserve. आप में से मुझे कोई भी बता, बच्चा बताए कि स्टैट्यूटरी रिजर्व में इसमें कोई डाउट नहीं, मैं लिख देता हूं परसेंटेज 25% होगा, क्योंकि सेक्शन 17 में कितना लिखा है जी, 25%। ये 25% 911 का होगा या फिर 927 का होगा, जल्दी बताएं। <laughs> ये आपका 911 का होगा या फिर 927 का होगा, जल्दी बताइए। 911 का होगा या 927 का? गुड, 911 का, क्योंकि मैंने कहा था कि स्टैट्यूटरी रिजर्व में जो अमाउंट ट्रांसफर कर रहे हैं दैट विल बी आपका 25% ऑफ करंट ईयर प्रॉफिट, और करंट ईयर कितना मेरे बच्चे, 911 का आपका, ठीक है। तो 911 का, 911 का निकालिए 25% कितना आ गया। 911 का अगर मैं 25% निकालता हूँ, we are getting 227, 2 2, sir red में क्यों लिख रहे हो? अरे बदमाश, किसी में भी लिखो ना, आप ना झूठ मूठ का झगड़ा करते हो मेरे साथ। लिखो यहाँ पे, अ, 227.75। अगर आप इसको राउंडिंग अप कर देते 228 तब भी कोई दिक्कत नहीं है, आप चिंता नहीं करना, है ना। 227.7 है ये, ये 7 लिखा है मैंने, 0.75।
ट्रांसफर टू कहता है रेवेन्यू रिजर्व। ये रेवेन्यू रिजर्व मेरे बच्चे कहता है कि 5% है। अब मैं परेशान हूं कि ये 5% जो होगा वो किस पे अप्लाई करूं। चलो स्टैट्यूटरी रिजर्व तो मानता हूं कि 25% ऑफ करंट ईयर प्रॉफिट, लेकिन मेरे बच्चे ये जो आपका 5% कहता है कि आपको रेवेन्यू रिजर्व में ट्रांसफर करना, ये 5% में किसका अप्लाई करूं, 911 का या फिर 927 का? कोई मुझे बताएगा 911 का कि 927 का? आप में से कई सारे बच्चे सही जवाब दे रहे हैं, दोनों तरफ के बच्चे, लेकिन सुन लो मेरी बात, जब तक क्वेश्चन में साफ साफ शब्दों में कोई परसेंटेज ना बताए किस पे अप्लाई करना है, we always apply on current year profit. सुना मेरी बात, we always apply on current year profit. और करंट ईयर का प्रॉफिट मेरे बच्चे कितना, 900, ये तो पिछले साल का है ना, तो पिछले साल के प्रॉफिट से रिजर्व में कुछ ट्रांसफर करना होगा तो पिछले साल क्या आ गया होगा, हम तो सिर्फ इस साल का करेंगे। तो ये आपका अगेन हमें 911 का ही अप्लाई करना होगा। बताइए कितना आ गया, 911 का आप लेंगे 5%, 45, ये आ गया आपका 45, फिर से रेट में आ गया। हमेशा कसम खा लो कि पूरे अकाउंटेंसी में हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, ये 45.55। अगर आपको परसेंटेज देखिए किस पे अप्लाई करना है तो हम ना बताए तो हमेशा करंट ईयर के प्रॉफिट पे निकालते हैं, ठीक है ना। और कुछ है नहीं सर। तो अब देखो 9 टू 7 टोटल आपका प्रॉफिट था, इस 9 टू 7 मेरे बच्चे इतना चला गया स्टैट्यूटरी में, इतना चला गया रेवेन्यू, बाकी कितना बच गया जो आपका बैलेंस शीट में कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा। 9 टू 7 माइनस कीजिए 227.75 माइनस कीजिए 45.55, ये आ गया आपका, अ, six fifty three, six fifty three point seven का अमाउंट मेरे बच्चे, पॉइंट सेवन यानी कि point seventy, and question complete हो गया। बताओ जरा, आप मुझे बताओ यार, ऐसे क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ जाए और ये क्वेश्चन अगर आपका 16 मार्क्स में हो तो क्यों मेरे बच्चे नहीं कर पाएंगे, क्यों नहीं कर पाएंगे सर? एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछेगा, बहुत ज्यादा चांसेस है पूछने के। सर हमारे एग्जाम में तो मैक्सिमम क्वेश्चन आपका 10 नंबर का होता है, 10 नंबर में पूछ देगा, ये कभी 16 में आया है, कभी 12 में, यही क्वेश्चन कभी 10 में, कभी 8 में, सेम क्वेश्चन होता है, थोड़ा सा चेंज करते पूछते रहते हैं। अब मुद्दे की बात सुनना कि आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन कैसे पूछ सकता है। आपके एग्जाम में सुनेंगे ध्यान से, आपके पास मेरे बच्चे एग्जाम में अगर क्वेश्चन आ गया तो क्या क्या बनेगा इसके अंदर में, सेम क्वेश्चन आ गया और आएगा भी, मेरा इंट्यूशन कहता है कि ऐसा क्वेश्चन आएगा। आपके पास पता है क्या होगा एग्जाम में, आपके पास रफ शीट रहेगा, मान लो ये रफ शीट है, आपसे वो पूछेगा कि जरा बताओ कि आपका जो शेड्यूल 13 है ये कितना लिखा जाएगा प्रॉफिट लॉस अकाउंट में। ये क्वेश्चन बन गया आपका एक, तो 4066 आपको क्या करना, फटाफट इतना फॉर्मेट पे काम नहीं करना। आपको रफ शीट मिलेगा ना बच्चे, रफ शीट में क्या किया, फटाफट 13, 14, 15, 16 बनाया, 13 का पूछ रहा है, 13 का आपने नाम लिखा और आपने टोटल क्या किया वहां पे आंसर लिख दिया, खत्म होगी बात। वो कहता बताओ 14 में क्या होगा, मतलब कि इंडिविजुअली आपसे पूछेगा कि बताओ कि इस शेड्यूल का अमाउंट जो प्रॉफिट लॉस में जाएगा वो कितना जाएगा, आप बहुत आसानी से बता सकते हैं। वो पूछ सकता है कि बताओ इसके बाद कि करंट ईयर का प्रॉफिट कितना होगा, तो वो भी आप बता सकते हैं। मतलब जितने भी एग्जाम में क्वेश्चंस होंगे कुछ इस तरीके से होंगे कि सारे पॉइंट्स आपस में इंटरलिंक्ड नहीं है बच्चे। अगर आपने ये सही किया, ये सही किया, ये सही किया तो आपके इसके मार्क्स मिलेंगे, जो सही नहीं किया उसको मार्क्स आपके कटेंगे। तो आप ध्यान रखना यहाँ पे निकल के आ गया। वो पूछ सकता है कि बताओ जी स्टैट्यूटरी रिजर्व में कितना अमाउंट ट्रांसफर किया जाएगा, तो अमाउंट बताना पड़ेगा इस तरीके से काम करके। अह, पता नहीं क्या क्या लिखता है, समझिए मेरी बात ना, मैं क्या बता रहा हूँ। तो इस तरीके से आपका एग्जाम में बोल सकता है कि बताओ जी amount transfer to balance sheet कितना होगा, तो ये अमाउंट होगा। मतलब यही चीज आपको बनाना होगा अपने रफ में और फटाफट अमाउंट को क्या करना होगा जी एग्जाम में पुट करना होगा और काम पूरा हो जाएगा। तो ये बात आपको समझ में आई मेरी? आप ईमानदारी से बताओ, ईमानदारी से ये छू के बोलना, क्या सचमुच में ये क्वेश्चन आपको टफ लगा क्या? क्या सचमुच में बैंकिंग कंपनी आपको टफ लग रहा है क्या? जरा ये छू के बताओ मुझे आप, बस मैं ये छू के देखना चाहता हूं कि कितने बच्चे ये छू के कह रहे हैं कि हाँ सर टफ लगा या नहीं लगा, जरा मुझे बताओ आप यहाँ पे जल्दी बताओ। नहीं सर कोई नहीं था, इजी था। और सच्चाई बताऊं ये क्वेश्चन एग्जाम में यार आता है और बच्चे लिटरली आप छोड़ के जाते हैं। पता नहीं ये बैंकिंग कंपनी में, इंश्योरेंस कंपनी में और इलेक्ट्रिसिटी कंपनी में क्या खास बात है कि बच्चे एग्जाम में क्वेश्चन अटेम्प्ट ही नहीं करते। और ये बीमारी सिर्फ सीएमए वाले बच्चों में नहीं है, सीए वाले बच्चों में भी है। अटेम्प्ट ही नहीं करते, बोलते यार ये तो चैप्टर ही समझ में नहीं आएगा। अरे मैं कहता हूं कि इससे सिंपल कोई चैप्टर थोड़ा ही होगा। ठीक है, अब मैं थोड़ा सा लेवल को आगे बढ़ाऊं क्या? बोलो ना थोड़ा सा, क्या मैं क्वेश्चन के लेवल को थोड़ा सा आगे बढ़ाऊं क्या? यस सर। और क्या आगे बढ़ाऊं? आपके सामने, आप लोगों के सामने क्वेश्चन का क्या लेवल होगा? अरे अपनी शक्तियां पहचानो, आपके अंदर में ऐसी ऐसी शक्तियां कि मैं क्या बताऊं। मैं सोचता हूं कि एक बार, एक बार क्वेश्चन नंबर 22 पढ़ता हूं, 22 क्वेश्चन बहुत ध्यान से क्वेश्चन नंबर 22 पढ़ेंगे, बिल्कुल दिमाग शांत को रखते हुए। थोड़ा सा परेशान शायद आप होंगे, लेकिन आपको होने नहीं दूंगा, इस बात का भी विश्वास रखो। अ, रिजू गांगुली कहते हैं सर आप शेड्यूल 11 अदर एसेट में कौन सा एसेट आएगा and what about current assets? अरे रुको तो बदमाश, अभी बैलेंस शीट के बारे में करूंगा ना अगली क्लास में बात। आज पहले प्रॉफिट लॉस सीखो ना, सारा कुछ एक बार में कैसे सिखा दूं? अगर इतना बड़ा पत्थर आपके सर पे फेंकूंगा सर फट जाएगा, वही पत्थर छोटे छोटे फूल के रूप में आप पे फेंक रहा हूं, उसको एंजॉय करो ना। हाँ?
प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन बदमाश कभी प्रॉफिट लॉस में नहीं आता यार, तो आप प्रॉफिट लॉस में क्या, प्रॉफिट लॉस में डेप्रिसिएशन आता है। Provision for depreciation balance sheet का आइटम है, बताऊंगा आगे, पहले आप यहाँ पे आइए मेरे साथ। हाँ, अब आइए जरा क्वेश्चन नंबर 22, दिमाग शांत होगा, मैं यहाँ पे ओपन कर लूं, आप यहाँ पे क्वेश्चन देखें जिन बच्चों के पास बुक नहीं है, और इस क्वेश्चन को, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। अगेन ये क्वेश्चन मैंने आपके इंस्टीट्यूट के स्टडी मैट से निकाला है, अच्छा क्वेश्चन है, आप, आप, अ, देख लीजिए एक बार यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, और मेरे साथ आओ ना एक बार पढ़ते हैं क्वेश्चन यहाँ पे। सुनिए मेरी बात ध्यान से, मैं क्या बता रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 12, बहुत 22 क्वेश्चन आपका प्यारा क्वेश्चन है, आपको ध्यान से मेरा सुनना होगा। और याद रखना आज की क्लास में पता क्या हो रहा है, क्लास 1, क्लास 2, क्लास 3, क्लास 4, मतलब पीछे जितना भी हमने पढ़ा ना वो सारी बातें यहाँ पे इकट्ठा हो रही है। सबका नॉलेज आपके दिमाग में चाहिए, तभी तो आपको अच्छा लगेगा, अदरवाइज काम खराब। सुनो मेरी बात, following figures are extracted from the books of X Bank Limited for their ending on 31st March 2004। बहुत पहले एग्जाम में भी क्वेश्चन आया हुआ है, तो मैंने एज इट इज उठा लिया आपको, है ना, 2004 का क्वेश्चन। आइए ना, कहता है इंटरेस्ट डिस्काउंट रिसीव्ड। आप लोग बताते चलो, मैं पूछते चल रहा हूं कि ये इंटरेस्ट डिस्काउंट रिसीव्ड कौन सा शेड्यूल आप लिखना शुरू करेंगे, कौन सा शेड्यूल लिखना शुरू करेंगे। देवराज मंडल क्लास आपने परचेज किया होगा बच्चे, तो बुक आपके पास गई होगी या जाएगी अभी, आना बदमाश पढ़ाई करो ना, ये सब बातें बाद में करेंगे। 13 आपका आ, ईशा, आ, हाँ जी ये 13 हुआ। इंटरेस्ट पेड ऑन डिपॉजिट्स कौन सा शेड्यूल जाएगा जी? आप लिखते चलो, बताते चलो फटाफट सारे बच्चे। इंटरेस्ट पेड ऑन डिपॉजिट्स कहाँ जाएगा? इंटरेस्ट पेड ऑन डिपॉजिट्स कहाँ जाएगा? इंटरेस्ट पेड ऑन डिपॉजिट्स कहाँ जाएगा? आ, हाँ जी सर 15 ठीक है, क्योंकि पे किया है। इशूड एंड सब्सक्राइब्ड कैपिटल, एक मिनट मैं पहले बता दूं, इस क्वेश्चन के अंदर में थोड़ी सी सावधानी बरतनी होगी, क्योंकि क्वेश्चन ने आपसे बोला prepare profit loss account in accordance with the law, है ना, मेक नेसेसरी एजम्पशन। ये कहता है कि भैया आप प्रॉफिट लॉस अकाउंट बनाइए, प्रॉफिट लॉस अकाउंट। तो याद रखना हम सिर्फ प्रॉफिट लॉस में आपका फोकस करेंगे बच्चे, और किसी पे नहीं। ये जो आपका सब्सक्राइब शेयर कैपिटल है, एक्चुअली ये प्रॉफिट लॉस का आइटम ही नहीं है, ये subscribe share capital balance sheet का आइटम है। और कोई बताएगा बैलेंस शीट का कौन सा शेड्यूल था? 1। बट क्यों बताओ, क्यों बताओगे? अरे प्रॉफिट लॉस पे फोकस करो ना, आज का दिन हमारा प्रॉफिट लॉस का है, प्रॉफिट लॉस का है, ठीक है। रिजर्व अंडर सेक्शन 17, बहुत ध्यान से, कंफ्यूज नहीं होना मेरे बच्चे। ये जो रिजर्व है अंडर सेक्शन 17 यानी कि स्टैट्यूटरी रिजर्व, ये करंट ईयर का नहीं है ना, ये करंट ईयर का नहीं है, ये पिछले साल से आ रहा है। सर प्रूफ करो कैसे? मैं प्रूफ करता हूं। अरे इस साल तो अभी स्टैट्यूटरी रिजर्व आपको बनाना है, जब तक आप प्रॉफिट लॉस अकाउंट नहीं बनाएंगे तब तक आप कैसे बना सकते हो? आपको बनाना है, यानी कि वो बैलेंस है जो पिछले साल से चलते आ रहा, पिछले साल से, पिछले साल से। तो आप परेशान नहीं होना, ये जो है ना बच्चे पिछले साल से, सिर्फ इतना बता दो, ये रिजर्व अंडर सेक्शन 17 जो पिछले साल से आ रहा है, ये कौन से शेड्यूल के अंदर जाएगा? जल्दी बता दो कौन से शेड्यूल के अंदर आएगा, ये कौन से शेड्यूल के अंदर में? नहीं बताओगे आप लोग? अरे ये कौन से शेड्यूल के अंदर आएगा, जल्दी बताओ ना, जल्दी बताओ कौन से शेड्यूल के अंदर में। अरे ये कौन से शेड्यूल के अंदर में, जल्दी बताएं, ये कौन से शेड्यूल के अंदर में? स्वीकृति बदमाश बच्चे, नो शेड्यूल क्यों जी? शेड्यूल 2, अरे बैलेंस शीट के अंदर आता है। बैलेंस शीट का शेड्यूल 2 क्या था? रिजर्व सरप्लस का आपका रिजर्व सरप्लस है, रिजर्व है आपका शेड्यूल 2। बट क्यों जवाब दोगे? हम तो प्रॉफिट लॉस की बात कर रहे हैं, हम तो इसके बारे में सोचेंगे नहीं। ये नाम एग्जाम में आए हैं, आएंगे कंफ्यूज करने के लिए कि बच्चा इसको भी कहीं 13, 14, 15, 16 में कहीं लिख दे, कैसे लिख देंगे, है ना? नहीं है आपको, ठीक है। कमीशन एक्सचेंज ब्रोकरेज बताओ कौन से शेड्यूल में जाएगा, जल्दी से। कमीशन एक्सचेंज ब्रोकरेज कौन से शेड्यूल में जाएगा, जल्दी बताइए। कमीशन एक्सचेंज ब्रोकरेज कौन से शेड्यूल में जाएगा, जल्दी बताइए। सर 16 में जाएगा, कमीशन एक्सचेंज ब्रोकरेज 16 में। एक बच्चा बोला है, ये बदमाश है, ये, ये बदमाश बच्चा है जो 16 बोल रहा है। कमीशन एक्सचेंज ब्रोकरेज बैंक कमाता बदमाश, पिछले क्वेश्चन में भी देखा। और ये आपका कहां जाएगा जी? ये जाएगा आपका 14 के अंदर में। रेंट रिसीव कहां जाएगा जी? रेंट रिसीव अगेन 14 के अंदर में, है ना। इंटरेस्ट, डिस्काउंट और इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट छोड़ के बाकी सारा इनकम 14 में। प्रॉफिट ऑन सेल कहां जाएगा? 14 में। सैलरी अलाउंस कहां जाएगा? 16 में। डायरेक्टर 16 में, रेंट टैक्सेस 16, स्टेशनरी पोस्टेज सब 16 में, डेप्रिसिएशन आपका 16, ठीक है। नीचे आइए, एक बार नीचे पढ़ते हैं क्या बता रहा आपको यहाँ पे, नीचे देखेंगे। अब यहाँ पे बातें समझने वाली है क्योंकि एग्जाम ना, एग्जामिनर यहीं पे गेम आपसे खेलता है। पढ़ेंगे आप अदर इंफॉर्मेशन में, a customer to whom a sum of 2,50,000 has been advanced has become insolvent and it is expected that 40% can be recovered from his estate. आपका कहता है कि 40% की आप रिकवरी कर पाएंगे बस, तो ठीक है, ये भी समझ में आ गया हमारा। कहता है कि interest due at 15% on his debt has not been provided in the books. Sir ये क्या है, देख लेंगे बाद में, पहले क्वेश्चन पढ़ो ना, क्वेश्चन पढ़ते समय क्वेश्चन पढ़ने का आनंद लेते हैं, आंसर का नहीं। Provision for bad and doubtful debts on other, on other debts कहता है कि आपका यहाँ पे कितना है जी, 50,000, ठीक है। रिबेट ऑन बिल डिस्काउंट कहता है कि फर्स्ट फर्स्ट 2003 को, यानी कि ओपनिंग बैलेंस कहता है जी 7500 है। प्रोवाइड कहता है कि 3 लाख फॉर इनकम टैक्स, Directors desire to declare, directors desire to declare कहता है 50,000 एज डिविडेंड। ऐसे जब डिजायर होता ना बच्चे, तो हम डिजायर का कोई ट्रीटमेंट नहीं करते, बट आपका इंस्टीट्यूट कह रहा है कि नहीं जी हमने आरबीआई नॉर्म्स को फॉलो करते हुए हमने ये बनाया हुआ, तो हम उसका ट्रीटमेंट करेंगे। कैसे दिखाऊंगा? Prepare profit loss account in accordance law, make necessary assumption. चलिए मैं शुरू करता हूं यहाँ पे इस क्वेश्चन को सॉल्व करना। बिल्कुल दिमाग शांत रहेगा और मेरे साथ क्वेश्चन को आप लेके चलेंगे। अ, मैं इसको पहले मिटाऊं, तब तक आप लोग अपना फॉर्मेट रेडी करो ना। आप जल्दी से तब तक बनाओ ना 13 14 15 16, जल्दी से बनाओ ना अपना तब तक 13 14 15 16, चार शेड्यूल बनाइए, तब तक मैं इसको मिटाता हूं। वैसे जैसे भी नहीं किया था हमने वैसे ही करना आपने। यार इसको मिटाने में मुझे टाइम लगता है, इससे अच्छा है कि मेरा वो बोर्ड रहता जो बचपन में हम लोग जिसे पढ़ते थे, तो फटाफट कपड़े से मिटा दूं, लेकिन ये नालायक, और एक्चुअली मुझे आपको दिखाना भी क्वेश्चन ना, इसलिए मुझे इसको ऐसे करना पड़ रहा है। चलो कोई बात नहीं, जल्दी से आप, क्योंकि मैं अब उतना टाइम नहीं लूंगा इसका फॉर्मेट रेडी करने में। आप आइटम्स देख रहे हैं कितने आइटम्स हैं, आपको 13 14 15 16 चार शेड्यूल फटाफट बना लेना आपने, फटाफट बना लेंगे। CMA Inter ग्रुप 1 के जो बच्चे हैं उनका भी लाइव क्लासेस शुरू होने वाला बच्चे I think fourteen तारीख से, फोर्टीन्थ जनवरी से। और हमारे जो सीए फाउंडेशन और सीए इंटर वाले बच्चे हैं उनका भी बैच शुरू हो रहा है I think CA foundation का 10 तारीख से और सीए इंटर का फरवरी के सेकेंड वीक से। वो बातें भी हम आपको बताते रहते हैं। आइए जरा पहले अब इसको हम शुरू करते हैं। यार कितना क्लीन करना है इसको, छोटा कर लो ना। इसको मिटा लेता हूं मैं। इसका कोई उपाय होगा दूसरा मिटाने का यार, एक बार देखो क्या ना, इससे बड़ा कुछ है ही नहीं। चलो एनीवे अब स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आप लोग फॉर्मेट बना लिए बच्चे? अरे जल्दी बताइए, क्या फॉर्मेट बन के रेडी हो गया आपका? 13 14 15 16 और चारों के नोट्स टू अकाउंट क्या आप लोगों ने बना लिए? तो बहुत टाइम ले रहा है यार, मुझे क्लास में ना चुप रहना आता नहीं है एक्चुअली, और इसके लिए चुप रहना पड़ रहा है, तो दिमाग खराब हो जा रहा है मेरा। चलो एनीवे अब हम इतने में काम कर सकते हैं अपना, है ना।
यस, अब हम लोग इतने में काम कर सकते हैं, ठीक है बच्चे। हाँ ये लीजिए जल्दी से क्वेश्चन नंबर हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं आपका 22, और ये रहा मेरा फॉर्मेट। मैं फटाफट करूंगा, आपने कर लिया होगा। सॉल्यूशन कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे 22 का। प्रॉफिट लॉस अकाउंट हम लोग यहाँ बनाएंगे आपका, और ये रहा हमारा पूरा का पूरा फॉर्मेट। मेरा हमेशा आपको एग्जाम में अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो यही आदत आपको भी डेवलप करना होगा। पहले फॉर्मेट आप बनाएंगे और इसी सीक्वेंस में काम करेंगे, चाहे आपको रफ में क्यों ना करना पड़े। और ये रहा हमारा शेड्यूल नंबर, तो this is schedule and this is amount आपका। अ, इंटरेस्ट अर्न्ड ये हमारा 13 है। 14 क्या था जी? अदर इनकम, अदर इनकम ये हमारा टोटल आ गया आपका, टोटल दिस इज ए। फिर आपका 15 पे आप आइए, 15 पे and will say interest, interest expended. 16 में आपका ऑपरेटिंग एक्सपेंस, और इस बार गलती नहीं करूंगा मैं, ऑपरेटिंग एक्सपेंस तो लिखूंगा, और अगला जो होगा प्रोविजंस एंड कंटीजेंसीज, उसके लिए जगह छोड़ूंगा, प्रोविजंस एंड कंटीजेंसीज, ठीक है ना। ये हमारा विदाउट शेड्यूल आपका, तो इसमें 2-3 लाइन जगह तो छोड़ूंगा ही छोड़ूंगा, और फिर आपका यहाँ लिखेंगे हम लोग टोटल, दिस इज बी, ठीक है ना। इसके बाद अब आ जाएगा बच्चे profit for the year, profit for the year A minus B, ठीक है ना। और पिछले साल से कुछ अगर प्रॉफिट आ रहा है तो profit brought forward, profit brought, ऐसे मुझे कुछ दिखा नहीं है इसमें, बट मैंने लिख दिया कि ताकि आपको प्रैक्टिस सभी कर रहे हो ना, तो कितने नाम आएंगे सब आपको पता रहे। और ये हमारा हो जाएगा टोटल प्रॉफिट, टोटल प्रॉफिट आपका, ठीक है ना। उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे आपका एप्रोप्रिएशन, और एप्रोप्रिएशन में एक नाम तो हम पहले लिख दें, transfer to, transfer to statutory reserve, ये तो लिख देंगे। इसके बाद भी कोई नाम होगा तो हम क्वेश्चन में देख लेंगे आपका, ठीक है ना। तो इतने नाम तो हमारे पास होंगे ही होंगे, ठीक है। तो आप जल्दी से इसको बना लीजिए, तब तक मैं इधर भी रेडी करता हूँ, आपने बना लिया होगा। अ, हमारा 13 शेड्यूल यहाँ पे किसका होगा जी, interest earn, schedule 13, interest अर्न्ड, ये रहा हमारा थर्टीन शेड्यूल, ठीक है ना, <clears throat> ज्यादा बड़ा नहीं। फोर्टीन शेड्यूल बनाइए, schedule fourteen other income, other income, ठीक है, ये भी हो गया। फिर आपका फिफ्टीन शेड्यूल, शेड्यूल आपका फिफ्टीन, ये था जी, इंटरेस्ट एक्सपेंडेड, इंटरेस्ट एक्सपेंडेड, ये हमारा फिफ्टीन हो गया। और सिक्सटीन थोड़ा सा मैं हमेशा बड़ा बनाता हूँ, आप जानते हैं क्यों, क्योंकि ज्यादा आइटम्स इसके अंदर हैं। सिक्सटीन आपका ऑपरेटिंग एक्सपेंसेज, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेज, और इसके बाद कुछ वर्किंग हुआ तो वर्किंग भी कर लेंगे, कोई दिक्कत थोड़ी है, खूब सारा जगह हमारे पास है। तो आप इसकी कॉपी कर लेंगे और इतना ध्यान में रहेगा। इतना सबका रेडी हो चुका है जी? आप मुझे जल्दी बताओ, मुझसे पहले आपने सब रेडी कर लिया है क्या? ये सब रेडी हो चुके हैं आप लोग के? अरे बोलो ना। हाँ, अरे ये रेडी हो चुका है, ये सर। तो चलो अब मैं शुरू करता हूँ, सुनेंगे ध्यान से एक एक बात को दिमाग में, क्योंकि छोटे छोटे पॉइंट्स ही आपको परेशान करेंगे। इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट, ये तो जाएगा थर्टीन में, लेकिन नीचे पढ़ो ना, इंटरेस्ट डिस्काउंट से जुड़ा कुछ पॉइंट है क्या? इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट से जुड़ा कोई पॉइंट है क्या? अ कस्टमर, थोड़ा बड़ा कर दूं मैं, ये लीजिए, यहीं पे हम वर्किंग दिखा सकते हैं। अगर कुछ हुआ तो वर्किंग नोट्स नंबर वन यहां कर दूंगा, जगह मेरे पास है। कहता है क्या, customer to whom a sum of 250 has been advance has become insolvent, it is, ये तो प्रोविजन बनाने की बात है, प्रोविजन को इससे कोई मतलब नहीं है। Provision for bad and doubtful भी है, प्रोविजन की बात है, छोड़ दो। रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड मेरे बच्चे कहता है कि साल के स्टार्टिंग में फर्स्ट फर्स्ट 2003, ध्यान देने वाली बात है, सॉरी ये गलत है आपका, ये है फर्स्ट फोर है, ये एक्चुअली फर्स्ट फोर 2003 है, इसको फोर कर लो आप, जीरो फोर, एक अप्रैल है, ये थर्टी फर्स्ट मार्च है ना, तो ये एक अप्रैल है। कहता है क्वेश्चन के अंदर में, ये देखिए आप यहाँ पे कि साल के स्टार्टिंग में यानी कि फर्स्ट फोर 2003 को आपके पास rebate on bill discounted, rebate on bill discounted, ये जो अमाउंट है वो कितना बता रहा आपको यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर में, सेवेंटी फाइव हंड्रेड, ये सेवेंटी फाइव हंड्रेड है, है ना बच्चे इस ओपनिंग में। और आप चेक कीजिए यहाँ पे कहता है कि इंटरेस्ट डिस्काउंट जो हमने इस साल रिसीव किया है, यानी कि करंट ईयर में इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट, यानी कि डिस्काउंट इसमें जो हमने रिसीव किया है वो दोनों मिला के कितना बता रहा है, twenty lakh and thirty thousand, twenty lakh thirty thousand का अमाउंट, ठीक है ना। अच्छा, क्या क्वेश्चन में रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड साल के एंड में यानी कि थर्टी फर्स्ट मार्च 2004 को कहीं एंड में कुछ बता रहा है क्या? एक बार देखता हूं, rebate on bill discount end में यहां तो कुछ नहीं बता रहा है, और नीचे अगर मैं देखता हूं तो रिबेट ऑन बिल डिस्काउंट मेरे बच्चे एंड में भी कहीं कुछ नहीं दिख रहा है, यानी कि यहाँ पे कितना है, नील। मतलब जितना भी डिस्काउंट और इंटरेस्ट कमाया होगा करंट ईयर का ही है, हमें अगले साल कोई कैरी फॉरवर्ड नहीं करना। क्वेश्चन के अंदर ये दिख रहा है, तो बस हो गई बात। आप एक काम करो, वर्किंग नोट्स में यहाँ पे नंबर वन आप क्या करेंगे, लिखिए मेरे साथ, interest, interest and discount received. ये डायग्राम बना लो अपने लिए ताकि रिवीजन में आपको हेल्प करेगा। वो कितना है, twenty lakh and thirty thousand का अमाउंट, ट्वेंटी थर्टी का अमाउंट। कोई मुझे बताएगा कि ये जो साल के स्टार्टिंग में जो आपका रिबेट ऑन बिल डिस्काउंट बता रहा है, रिबेट ऑन बिल डिस्काउंट यानी कि साल के स्टार्टिंग में, मतलब पिछले साल से जो बैलेंस आ रहा है 7500 का, आप मुझे बताइए ये 7500 इसमें प्लस होगा कि माइनस होगा, जल्दी बताइए। इसमें 7500 को हम प्लस करेंगे कि माइनस करेंगे, जल्दी बताइए। ये 7500 का जो अमाउंट होगा बच्चे वो प्लस किया जाएगा कि माइनस किया जाएगा, जल्दी बताइए। सर प्लस किया जाएगा, ऑब्वियस बात है, क्योंकि मेरे बच्चे जो साल के एंड में होता है ना हम उसको माइनस करते हैं। ये तो पिछले साल जिस अमाउंट को इनकम नहीं माना गया था जो इस बार मानते हैं उस 75 को तो ऐड कीजिए, ये अमाउंट कितना हो जाएगा 20 लाख, ये टोटल हो जाएगा twenty lakh thirty seven thousand and five hundred का अमाउंट। चेक कीजिए इतना ही आ रहा आपका twenty lakh thirty seven thousand five hundred, इतने अमाउंट आ रहा है बच्चों, जल्दी बताइए। Twenty lakh thirty seven thousand five hundred यही आ रहा ना, यस सर, twenty lakh thirty seven thousand five hundred. तो मैं क्या करूंगा, ये जो इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट, बस क्वेश्चन को ठीक से पढ़ना होता, बाकी आप सब कुछ जानते हैं। ये जो इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट आपका है उसको आप यहां लिखिए। अब लेकर आप आएंगे interest, interest and discount, discount twenty lakh thirty seven thousand five hundred. आपके एग्जाम में यह भी आ सकता है कि बताओ जी interest and discount to be shown in schedule 13 कितना होगा। Interest and discount, interest earn नहीं, वो सिर्फ ये पूछ रहा कितना, तो twenty lakh thirty seven thousand five hundred, हमें कोई दिक्कत थोड़ी है। अच्छा, उसके बाद आएंगे अगला interest paid on deposits. Interest pay किया वो तो यहां चला गया, इंटरेस्ट हमने पे किया है, इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट्स, डिपॉजिट्स है ना, यहां हमने पे किया, कितना पे किया जी, twelve lakh, twelve lakh and two thousand का अमाउंट। जहां गलती होऊंगा ना मुझे बता देना कि सर आप गलत कर रहे हो। ट्वेल्व लाख टू थाउजेंड का अमाउंट, ये भी ठीक है। इंटरेस्ट पेड ऑन डिपॉजिट्स भी आपका हो गया। फिर आइए कम, अ, कमीशन एक्सचेंज ब्रोकरेज, कितना अमाउंट है, अ, ये आ रहा आपका नाइन्टी थाउजेंड का अमाउंट, आपका नब्बे हजार रुपए, ये हमने कमाया, अदर में जाएगा। Commission exchange, exchange and brokerage, ब्रोकरेज कितना मेरे बच्चे, ये 90,000 का अमाउंट है, यहाँ लिखिए 90,000 यानी कि 90,000 रुपए का अमाउंट, ये भी ठीक है। फिर कहता है आपका रेंट रिसीव्ड, आपने रेंट कमाया, ये यहीं पे आएगा, रेंट रिसीव्ड, रेंट पेड नहीं है, रेंट रिसीव्ड। सर एग्जाम में अगर सिर्फ रेंट होता तो, तो फिर एक्सपेंस है, रेंट रिसीव अगर लिखा हुआ है तो फिर ठीक है जी, हम क्या मानेंगे उसका, इन कुछ तो बताएगा, हिंट करेगा, चिंता नहीं करना जब इनकम होगा तो। फिर कहता है कि profit on sale of investment 95, ये कहाँ जाएगा, 14 में ही, यहाँ लिखिए profit on sale of investment, profit on sale of investment आपका हो गया 95,000 का अमाउंट, लिखिए आप यहाँ पे 95,000 profit on sale of investment. Salary and allowances, salary allowances आपका 1,05,000, ये कहाँ जाएगा, यहाँ पे ऑपरेटिंग एक्सपेंस में जी, सैलरी एंड अलाउंसेज लिखो ना यहाँ पे, सैलरी एंड, एंड अलाउंसेज है ना, कितना अमाउंट बता रहा आपको, सैलरी अलाउंसेज 1,05,000, तो ये 1,05,000 का अमाउंट आपने यहाँ पे रिकॉर्ड कर दिया। कोई डाउट इसके अंदर में नहीं सर। डायरेक्टर्स फीस आपका 12,000 यहीं पे आएगा, सारे खर्चे भी यहीं पे आएंगे, तो डायरेक्टर्स फीस आपका अमाउंट है 12,000, यहाँ लिखेंगे आप 12,000 का अमाउंट। फिर कहता है आपका रेंट एंड टैक्सेज पेड, तो रेंट पहला वर्ड है, हम रेंट मानते हुए कि रेंट के खर्चे हैं जी, वो आप यहाँ लिखेंगे, कितना बता रहा है ये 54,000। ऐसे कायदे के से देखा जाए तो टैक्स नहीं लिखना चाहिए था, क्योंकि टैक्स तो प्रोविजन फॉर टैक्स में आता है, बट वो फिर कहता है कि आपका इंस्टीट्यूट भैया हमने जो पहला वर्ड लिखा ना उस पर ध्यान दो, रेंट है ना तो रेंट मान लो आप इसको, तुमने ठीक है। स्टेशनरी प्रिंटिंग कहता है कि 12,000 रुपये, यही लिखो आप यहाँ पे, stationery and printing, stationery printing आपका कहता है 12,000 का अमाउंट है, यहां लेकर आप आइए। इसके बाद कहता है आपका postage telegrams 25,000, postage and telegrams 25,000, ठीक है ना, पोस्टेज टेलीग्राम्स हो गया। अदर एक्सपेंसेस कहता है कि आपका यहाँ पे 12,000 का अमाउंट है, तो अदर एक्सपेंसेस यहाँ पे आ गए 12,000 का अमाउंट, ठीक है। ऑडिट फीस कहता है कि 4,000 का अमाउंट है, ऑडिट फीस आपका 4,000 का अमाउंट यहाँ पे 4,000। फिर कहता है depreciation on, on bank property, यानी कि बैंक के पास जो अपने एसेट्स हैं अपने यूज के लिए, वो कहता है उस पर डेप्रिसिएशन आपका 12,500 रुपीज का अमाउंट है, 12,500 का। यहाँ तो कोई दिक्कत आपको नहीं सर, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं है।
मेरे बच्चे हमने क्या किया, जितने भी आपके यहाँ के आइटम्स हैं उनको हमने प्रॉपर तरीके से यहाँ पे प्लेस कर दिया। अब हमें नीचे में जो आइटम्स हैं उनके बारे में थोड़ा सा सोचना है। पहले जल्दी से आप लोग कंफर्म करें, यहाँ तक आप सबका हो चुका है। मैं इसको मिटाऊंगा और यहीं पे वर्किंग दिखाऊंगा। सारे बच्चे जल्दी कंफर्म करें, यहाँ तक आप सबका हो चुका बच्चों। आप जल्दी से कंफर्म कीजिए, यहाँ तक सबका हो चुका है। यस सर, पक्का ना? यस सर, हो चुका है ना? हाँ जी, अरे बोलो ना, हाँ यस सर। चलो अब मेरी बात सुनो ध्यान से, मेरी बात सुनेंगे। मैं आपको दिखाता हूं अब हमारे पास और क्या-क्या पॉइंट समझना है। तो मेरे बच्चे पहले हम पॉइंट नंबर वन पे आते हैं। पॉइंट नंबर वन पे सुनेंगे ध्यान से, लिखना बंद करेंगे आप सारे बच्चे, लिखना बंद करेंगे। अच्छा क्वेश्चन है, है ना, छोटी छोटी बातें ध्यान देनी है। A customer to whom a sum of 250 had been advanced, कोई कस्टमर है जिसको ढाई लाख का आपने कर्ज दिया है, वो इंसॉल्वेंट हो गया है, इंसॉल्वेंट हो गया है। It is expected that 40% can be recovered from his estate, उससे सिर्फ 40% मिलेगा। तो आपको वर्किंग नोट्स नंबर टू में यहाँ पे आपको बनाना होगा कंप्यूटेशन ऑफ, लिखिए मेरे साथ, computation of, of provision for, provision for doubtful debts, provision for doubtful debts. हमें यहाँ पे प्रोविजन क्रिएट करना है। अब प्रोविजन को क्रिएट करने के लिए आपने पढ़ा है जी रेट, कि रेट आपका पांच परसेंट पंद्रह परसेंट, ये, ये कहता है कि इतना टेंशन ना लो। हमने वो साफ साफ कह रहा है कि भैया एक कस्टमर है जिसको कि ढाई लाख रुपए का हमने कर्ज दिया हुआ है और उस ढाई लाख पे हमें लगता है कि फोर्टी परसेंट हमें मिल जाएगा। It is expected that forty percent can be recovered, forty percent मिल जाएगा। तो मेरे बच्चे अगर फोर्टी परसेंट मिल जाएगा तो डूबने के चांसेस कितने हैं, सिक्सटी परसेंट, है ना। अगर फोर्टी परसेंट आपको मिल जाएगा तो डूबने के चांसेस कितने हो गए, सिक्सटी परसेंट। तो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का जरा बताओ सिक्सटी परसेंट कितना निकल के आ गया, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, डेढ़ लाख रुपए का अमाउंट, है ना बच्चों। तो वन फिफ्टी आपका एक तो ये बन जाएगा प्रोविजन। और कहता है आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, देखो यहाँ पे, अरे देखो यहाँ पे interest due fifteen percent on his डेप्ट has not been provided. Interest कुछ ड्यू है, हैज नॉट बीन प्रोवाइडेड, छोड़ दो अभी प्रोविजन की बात करो ना, छोड़ दो। अच्छा यहाँ पे पॉइंट नंबर टू में provision for bad and doubtful on other debts, other मतलब इस पे तो डेढ़ लाख का बनेगा, जो बाकी डेटर्स आपके पास है जो लोन है उस पे कितना, पचास, तो एक तो ये प्लस पचास हजार रुपए है ना, यानी कि टोटल प्रोविजन कितना आपका हो गया जी, टू लैक्स रुपीज का। टोटल जो आपको प्रोविजन बनाना है टोटल वो कितना, टू लैक्स। समझो मेरी बात ना, ये तो आई थिंक आपने ग्रुप वन में ही पढ़ा हुआ है। प्रोविजन को क्रिएट करना, यहाँ पे किसी रेट की बात नहीं कर रहा, वो बोल रहा है कि भैया आप टेंशन ना लो, हमने वो जो रेट था ना पांच परसेंट पंद्रह परसेंट या क्या था पॉइंट फोर परसेंट, उसके हिसाब से पचास हजार है, एक डेटर्स पे आप बना लो इतने का, दोनों मिला के दो लाख का हो गया, प्रोविजन हमारा बन गया टू लैक्स रुपीज का अमाउंट। कोई डाउट इसमें नहीं सर। मैं इस टू लैक्स के अमाउंट को ये जो हमने प्रोविजन बनाया बच्चे, मैं उसको यहाँ पे लिखूंगा, इसके अंदर मैं लिखूं ना, आप भी लिखिए कि हमने एक बनाया provision for doubtful debts, doubtful debts, और अमाउंट कितना आपका हो गया जी, टू लैक्स रुपीज का, दो लाख रुपए का हम लोगों ने यहाँ पे प्रोविजन बनाया है, ठीक है ना, टू लैक्स का बन गया प्रोविजन आपका, इसमें तो कोई डाउट होना नहीं चाहिए। आगे बढ़ते आगे बढ़ते और क्या निकल के आ रहा है अ, सर ये लाइन क्या है मेरे बच्चे, ये कुछ है बट ये क्या है मैं आपको रेड में करके छोड़ देता हूँ, पहले आगे पढ़ लो आप। पॉइंट वन हमारा खत्म हो गया एक्सेप्ट दिस लाइन, पॉइंट टू भी खत्म हो गया, पॉइंट थ्री में आइए, ये भी हो चुका है रिबेट ऑन बिल डिस्काउंट वाला। Point four, provide three lakhs for income tax, ये लीजिए हमें प्रोविजन फॉर टैक्स तीन लाख का बनाना है, वो भी लिखो ना यहाँ पे इसी के अंदर में, वो अमाउंट ही बता दिया, प्रोविजन फॉर टैक्स जो आप बनाएंगे वो थ्री लैक्स का अमाउंट लिख दिया हमने यहाँ पे, थ्री लैक्स रुपीज का अमाउंट, ये भी ठीक है। कहता है आगे पढ़ेंगे पॉइंट नंबर फाइव में, directors desire to declare fifty thousand dividend. मेरे बच्चे रिजर्व में ट्रांसफर करना, डिविडेंड को पे करना, they all are called appropriation of profit, है ना। और जो डिविडेंड आपका है वो यहां जाएगा, तो हम लोग क्या करेंगे जी कि एप्रोप्रिएशन में बोलेंगे कि डिजायर्ड है ना प्रपोज डिविडेंड, प्रपोज्ड डिविडेंड। मैं बार बार कह रहा हूं कि आप ध्यान रखना इस बात को, ये जो डिविडेंड के नाम पे फिफ्टी थाउजेंड का अमाउंट है, जब डिविडेंड प्रपोज होता है तो नॉर्मल हम लोग क्या करते हैं, इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं करते हैं, बट हम ये मानेंगे कि आपके इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल के मुताबिक कि भैया ये डिविडेंड का हमने आरबीआई से पूरा अप्रूवल लिया हुआ है और उसके बाद हमने डिक्लेयर किया है। अभी मैं दिखाऊंगा उसका नोट लिख के, क्योंकि क्वेश्चन ने कहा है कि भैया आपके जो एजम्पशन है वो भी बता दीजिए, तो मैं उसको बताऊंगा यहाँ पे, ठीक है ना। पहले लिख लो आप यहाँ पे, वो प्रॉफिट का अप्रोप्रिएशन हो गया। अब मेरे पास सिर्फ एक पॉइंट बच गया बच्चे, ये इंटरेस्ट ड्यू वाला, बाकी सारे पॉइंट्स खत्म है। ये क्वेश्चन में जब ये एग्जाम में आया था तो बच्चों की मैक्सिमम गलतियां जो थी ना वो बस इसी लाइन को लेकर थी, रेड वाले पॉइंट को लेकर, और फिर यहीं से सारा काम खराब हुआ जो आपको नहीं होना चाहिए। सुनिए मेरी बात, इंटरेस्ट ड्यू पंद्रह परसेंट ऑन हिज डेप्ट, ये जो है ना, ये जो ढाई लाख का कर्ज है, इस ढाई लाख के कर्ज पे कहता है कि भैया इंटरेस्ट पंद्रह परसेंट अभी प्रोवाइडेड नहीं है, मतलब कि हम लोगों ने ये जो इंटरेस्ट है ना वो इनकम अभी कंसीडर नहीं किया है। एक बार चेक करें क्या, वर्किंग नोट्स नंबर थ्री लिखो ना मेरे साथ, वर्किंग नोट्स नंबर थ्री, जरा बताओ यहाँ पे interest, interest due, interest due on, on doubtful debts, जो आपके डाउटफुल डेट्स हैं, डाउटफुल डेट्स, उस पे इंटरेस्ट कितना है जी? ये डाउटफुल, ये ढाई लाख की बात कर रहा है कि ये जो ढाई लाख का जो डेटर्स है ना, जिसको बैंक ने कर्ज दिया है, इस पे फिफ्टीन परसेंट के हिसाब से कितना बन गया आपका थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, सैंतीस पांच सौ। कहता है कि ये आपका नॉट अकाउंटेड, नॉट अकाउंटेड, मतलब इसको हम लोगों ने क्या है जी, नॉट अकाउंटेड का मतलब हो गया ये सैंतीस हजार पांच सौ रुपए का जो अमाउंट है बच्चे वो इसके अंदर नहीं मिला हुआ।
हाँ हाँ, अब बहुत ध्यान से मेरी बात सुनेंगे क्योंकि यही इस क्वेश्चन का अल्टीमेट निचोड़ है। ये पॉइंट आपको परेशान नहीं करेगा, बाकी बच्चों को करेगा। देखो क्यों। एक बात बताओ, क्या मैंने आपको सिखाया जी पहली क्लास में? आप याद कीजिए पहली क्लास और पहला टॉपिक मैं आपको याद दिलाऊं कि आपका जो इंटरेस्ट इनकम रिकॉग्निशन होता था ना, हम एसेट्स को पीए और एनपीए में डिवाइड करते थे। एनपीए अगर वो एसेट्स पीए है तो हम इनकम मानते थे एक्रुअल बेसिस पे, और अगर वो एनपीए है तो हम इनकम मानते थे एक्चुअल रिसिप्ट बेसिस पे। याद आ रही बात आपको? एक्चुअल रिसिप्ट, जितना हमने रिसीव किया मेरे बच्चे उसी को इनकम माना जाता था। आप मुझे सिर्फ इस क्वेश्चन को पढ़ के बताओ, देखता हूं आपका दिमाग कितना काम कर रहा है अब आपका। इस क्वेश्चन को पढ़ के बताओ कि मिस्टर ए जिससे ढाई लाख रुपए आपको नहीं मिले, डाउट है कि वो पैसा कहीं लेकर ना भाग जाए, मतलब डूब जाएगा ऐसा लग रहा आपको, ये, अ, बैंक के बैलेंस शीट में वो कहां दिख रहा होगा? पीए के अंदर दिख रहा होगा कि एनपीए के अंदर दिख रहा होगा? मुझे सिर्फ इतना बताइए, मुझे सिर्फ इतना बता दो कि वो इंसान एक कस्टमर जिससे टू लाख फिफ्टी थाउजेंड नहीं मिला, डाउट है कि भैया हमें सिर्फ फोर्टी परसेंट, मतलब उसकी स्थिति बहुत खराब है, फोर्टी परसेंट मिलेगा बाकी पैसा डूब जाएगा ऐसा लग रहा है। तो ये कर्ज जो है बताओ पीए के अंदर दिख रहा होगा कि एनपीए के अंदर दिख रहा होगा? ये कर्ज आपको पीए के अंदर दिख रहा होगा कि एनपीए के अंदर दिख रहा होगा? अरे बदमाश, एनपीए के अंदर दिख रहा होगा। ये कौन बच्चे हैं जो पीए लिख रहे हैं? एनपीए के अंदर दिख रहा होगा, क्योंकि परफॉर्मिंग एसेट्स वो लोग होते हैं जिनकी अच्छी स्थिति होती है, टाइम से पेमेंट कर रहे हैं। ऐसा इंसान जिसकी स्थिति इतनी खराब हो चुकी है वो पीए कहां से रहा होगा बच्चे? वो इंसॉल्वेंट हो गया है। इंसॉल्वेंट होने का मतलब कि उसकी स्थिति बहुत समय से खराब हो चुकी होगी, वो टाइम से पेमेंट नहीं कर रहा होगा। ये अंडरस्टूड है कि वो एनपीए के कैटेगरी में रहा होगा, है ना। कोई सडन ऐसा नहीं होता कि सडन आज, आज बहुत अमीर हो जी और कल पता चल रहा है कि आप भिखारी बन गए, ऐसे थोड़े होता है। कई समय से स्थिति चलती रहती है, खराब होती है, खराब होती है, खराब होती है, खराब होती है, तब जाके आप बनते हो इंसॉल्वेंट। यानी कि कहने का मतलब है कि हमें इस लाइन को पढ़ के दिख रहा है कि ये जो बंदा रहा होगा ना वो एनपीए के अंदर रहा होगा। और मेरे बच्चे एनपीए के अंदर में आपको बताया था कि जब तक आपका इंटरेस्ट रिसीव ना हो जाए, जब तक आप इंटरेस्ट रिसीव ना कर लो, तब तक हम उसको इनकम नहीं मानते हैं। जब इनकम रिसीव हो जाएगा, कैश आ जाएगा, तभी इनकम मानते हैं। तो ये जो सैंतीस हजार पांच सौ रुपए, ये जो डाउटफुल डेट से यानी कि जो एनपीए है, हम इस पे इनकम मानते भी नहीं है, हम इस पे इनकम मानते भी नहीं है। एक बार दोबारा सुन लीजिए, ये जो आपका डाउटफुल डेट से बच्चे एनपीए जो है, इस पे इनकम हम कब मानते हैं? जब पैसा रिसीव हो जाएगा। जिसकी स्थिति खराब हो चुकी है, जो पेमेंट ही नहीं कर रहा है, उसने आपको इंटरेस्ट क्या पे किया होगा? वो तो कहता है यार जो ढाई लाख का कर्ज है वही पैसा डूबने वाला है।
तो ये ध्यान से समझना, यहाँ पे क्या दिख रहा है कि जो डाउटफुल डेट से आपका ये ढाई लाख का, इस पे जो इंटरेस्ट सैंतीस हजार पांच सौ, वो क्वेश्चन कहता है कि ये अभी not provided in the book, यानी कि हमने बुक में उसको इनकम नहीं माना है। आपने इनकम नहीं माना तो ठीक किया है, अगर आप इनकम मान लिए रहते तो मैं उसको माइनस करता, लेकिन जो इनकम है ही नहीं, माना ही नहीं, तो ठीक है जी, हम इसका कुछ भी नहीं करेंगे, बिल्कुल सही आपका है। क्वेश्चन ने कहा कि भैया आप अपना नेसेसरी एजम्पशन बताइए इस चैप्टर को पढ़ते हुए, तो पता है मैं एजम्पशन क्या क्या बताऊंगा, लिखो ना आप मेरे साथ, लिखो ना। आपने यहाँ पे लिखी एजम्पशन, ऐसे एग्जाम में आपसे पता क्या करेगा, एजम्पशन जो लिखवा रहा हूँ ऑलरेडी क्वेश्चन बोलेगा अब आपको, क्योंकि आपका पैटर्न जो उस तरीके से है। तो लिखिए जरा यहाँ पे एजम्पशन मेरे साथ। हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व करते समय क्या क्या एज्यूम किया है और जो परफेक्ट है, क्या जी, कि आपका customer, customer of rupees two lakh fifty thousand is under, is under the category, category of, category of क्या जी, एनपीए, एनपीए, वो एनपीए के अंदर है, हमने ये एज्यूम किया है और इसलिए क्या जी हम उसको इनकम नहीं मानेंगे, ठीक है ना। एक तो आपका ये, आ, एक बच्चा कह रहा है कि सर इसमें बताया ही नहीं कि डिफॉल्ट नाइन्टी डेज का है या ज्यादा। मैंने कहा, कहा ना बच्चे कि अगर किसी कस्टमर का जो बच, जो इंसॉल्वेंट डिक्लेयर कर दिया गया है, लैंग्वेज को ध्यान से पढ़िए, इंसॉल्वेंट दो चार दिन दस दिन में या सौ दिन के अंदर नहीं होता, बहुत प्रोसेस चलता है, लंबा प्रोसेस चलता है, हम उस पर कोर्ट केस करते हैं, केस कोर्ट डिक्लेयर करता है कि भैया इंसॉल्वेंट है, तब इंसॉल्वेंट माना जाता है। तो नब्बे दिन क्या, इसमें कम से कम एक डेढ़ साल का भी टाइम लग जाता है, इसलिए हम उसको एनपीए मानते हुए इस क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है ना। पहला। दूसरा एजम्पशन, दूसरा एजम्पशन क्या कि जो प्रपोज डिविडेंड है ना, ये ऐसे तो प्रपोज डिविडेंड का कोई ट्रीटमेंट नहीं होता, लेकिन इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल को ध्यान में रखते हुए हम क्या मानेंगे जी कि ये डिविडेंड जो है ना वो आरबीआई नॉर्म्स को ध्यान में रखते हुए उन्होंने किया है। मतलब propose dividend, propose dividend, dividend is as per, as per RBI, RBI norms. आपके जो आरबीआई नॉर्म्स है बच्चे, उसको ध्यान में रखते हुए हमने इस काम को किया, इस बात को ध्यान रखेंगे, कोई डाउट इसके अंदर में नहीं सर। तो ये दो एजम्पशन है जिसको मान के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। अब तो कुछ बचा नहीं है, क्वेश्चन आपका खत्म हो चुका है, और जल्दी से अब अपना यहाँ पे आंसर निकालिए, स्टार्ट करेंगे आप जल्दी से फटाफट, और मुझे बताइए कितना कितना क्या निकल के आ रहा है। तो मेरे बच्चे ये देखिए आपका ये तो उतना ही रहा, twenty lakh thirty seven thousand five, यहाँ लिखो ना twenty lakh thirty seven thousand five hundred rupees का अमाउंट आपका। फोर्टीन यानी कि अदर इनकम क्या निकल के आया जी, इसको ऐड कीजिए। Other income ninety thousand plus thirty thousand plus ninety five thousand, ये आ गया टू लाख फिफ्टीन थाउजेंड। तो टू लाख फिफ्टीन थाउजेंड यहां लिखेंगे आप, टू लाख फिफ्टीन थाउजेंड।
ठीक है ना। 15 मेरे बच्चे ये आ गया ट्वेल्व लाख टू थाउजेंड। कौन बार बार लिखेगा वहां पे, मैं तो फटाफट करूंगा। ट्वेल्व लाख टू थाउजेंड का अमाउंट। और आपका 16 ये कितना निकल के आ गया, तो one lakh five thousand, twelve thousand, fifty four thousand, twelve thousand, twenty five thousand, twelve thousand, four thousand and twelve thousand five hundred. ये आ गया two lakh thirty six thousand five hundred. कोई बच्चा कंफर्म करेगा जी? ये आ रहा है, अरे ये कैसे चेंजेस आ जा रहे हैं मेरा हमेशा। अरे ये two thirty six five hundred नहीं आ रहा, आ रहा है। एक, एक बदमाश लड़की है जो गलत बता रही है, एक बदमाश लड़का भी गलत बता रहा है। ये आ रहा है two lakh thirty six thousand five hundred, yes. तो आप यहां लिखेंगे two lakh thirty six thousand and five hundred rupees का अमाउंट आपका, two thirty six five hundred, ठीक है ना। बस अब तो क्वेश्चन में कुछ नहीं बचा। बताइए ऊपर वाला कितना आ गया, twenty lakh thirty seven thousand five hundred plus two lakh fifteen thousand, ये आ गया बच्चे twenty two lakh, twenty two lakh fifty two thousand and five hundred का अमाउंट। ये कितना आ गया, तो twelve lakh two thousand plus two thirty six five hundred plus three plus two five lakh rupees का अमाउंट। ये आ गया nineteen lakh, nineteen lakh thirty eight thousand and five hundred rupees का अमाउंट। कोई डाउट इसके अंदर में? नहीं सर। तो प्रॉफिट फॉर द ईयर कितना आ गया, twenty two lakh fifty two thousand five hundred में से अगर इसको माइनस करते हैं तो three lakh fourteen thousand, three lakh fourteen thousand, है ना। क्या क्वेश्चन में प्रॉफिट पिछले साल से कुछ लाने की बात कर रहा है? नहीं सर, तो इसको ब्लैंक छोड़ दो, यही आपका टोटल प्रॉफिट आ जाएगा थ्री लाख फोर्टीन थाउजेंड। आप मुझे बताओ स्टैट्यूटरी रिजर्व में ट्रांसफर करूं कि ना करूं? करूंगा। कितना परसेंट? 25%। किसका? थ्री लाख फोर्टीन थाउजेंड का, सेवेंटी एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो seventy eight thousand five hundred rupees का अमाउंट। कोई बताएगा जी आप में से, आ, कोई बताएगा मुझे आप में से कि ये जो हमने परसेंटेज बनाया, ये जो आपका लिया ट्वेंटी, सेवेंटी एट फाइव, मतलब जो 25% निकाला, ये 25% ऊपर वाले का निकाला कि नीचे वाले का निकाला? जल्दी बताइए। ये जो, अ, से, अ, हमने 25% जो अप्लाई किया, ये ऊपर वाले पे कि नीचे वाले पे? जल्दी बताओ, ऊपर वाले पे कि नीचे वाले पे? अरे सिर्फ इतना बताओ, ऊपर वाले पे कि नीचे वाले पे? मुझे ज्यादा नहीं सुनना आप लोगों से, जल्दी बताओ, मैं थक गया हूं। ऊपर वाले पे कि नीचे वाले पे? अरे ऊपर वाले पे कि नीचे वाले पे? अरे क्या फर्क पड़ता है, ऊपर वाला हो चाहे नीचे वाला, दोनों का सेम अमाउंट है बदमाश। किसी पे भी निकाल लो, इस पे निकालो चाहे इस पे निकाल दो, क्या फर्क पड़ता है, दोनों सेम ही है, क्योंकि यहाँ पे कुछ नहीं है। यहाँ पे बट एनीवे, और कुछ बचा क्या? नहीं सर, किसी और रिजर्व में बोल रहा ट्रांसफर करने के लिए नहीं, तो जो भी बैलेंस बच गया balance transfer to balance sheet, हम बैलेंस शीट में क्या करेंगे, ट्रांसफर करेंगे। कितना? तो आपका थ्री लाख फोर्टीन थाउजेंड का टोटल प्रॉफिट, एक माइनस हो गया सेवेंटी एट फाइव हंड्रेड और एक माइनस हो गया फिफ्टी थाउजेंड, अमाउंट आ गया one lakh eighty five thousand and five hundred rupees का अमाउंट आपका। क्वेश्चन खत्म। लो, क्या पढ़ाऊं मुझे समझ में नहीं आ रहा है। आज कुछ है पढ़ाने के लिए थोड़ा ही, एक छोटा सा पॉइंट कराने के लिए मुझे पूरा क्वेश्चन कराना पड़ा। यही बातें एग्जामिनर जानना चाहता कि क्या सचमुच में ये बच्चे COC के हैं या फिर ये बच्चे ऐसे ही हैं। तो वो COC का बच्चा है वो कैसे प्रूफ होगा जी? इस पॉइंट के थ्रू आपका, कि जो इंटरेस्ट ड्यू है, कह रहा इंटरेस्ट ड्यू है, ड्यू मतलब अभी रिसीव नहीं हुआ है। जो इंटरेस्ट ड्यू है वो कहता है कि हमने अभी तक कंसिडर नहीं किया है। अरे हम जानते हैं कि जो इंटरेस्ट ड्यू है वो कंसिडर करते भी नहीं है अगर वो एनपीए है तो। हाँ, अगर पीए होता तो बात समझ में आती, वो एनपीए है तो फिर क्यों करना बात। सर टैक्स पेज ऑपरेटिंग में आना चाहिए या कंटीजेंसी में? टैक्सेस पेड बच्चे वो प्रोविजन फॉर टैक्स माना जाएगा और हमेशा आपका प्रोविजन एंड कंटीजेंसी के अंदर दिखाया जाएगा। टैक्सेज हम जो पे करते हैं इस साल का अगले साल पे करते हैं, अपने टैक्स में पड़ा होगा ग्रुप वन के अंदर में, है ना। ओहो, मैं कसम से बता रहा हूं आज मैं बहुत थक चुका हूं, इतना थक चुका हूं ना, इतना। अरे मोहम्मद अली, मैंने कहा बद-, बदमाश कि टैक्स जो पे करते हैं, एक्चुअली अब टैक्स नहीं पे करते, एडवांस टैक्स पे करते हैं। मैं पढ़ाऊंगा, अभी एक चैप्टर आएगा फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑफ कंपनी, वहां पे सारी बातें आपको सिखाऊंगा। थोड़ा सब्र तो करो, फिलहाल तो अभी वही मानना पड़ेगा। <coughs> कहा ना बदमाश, थोड़ा सा वेट करो, आपको उस चैप्टर में समझ में आएगा। यहाँ पे वो अभी कॉन्सेप्ट समझाऊंगा तो वो चैप्टर यहाँ पे लिंक हो जाएगा। फिलहाल यहाँ पे मानिए कि टैक्सेज पेड अगर कहेगा तो प्रोविजन फॉर टैक्स है, और आपको यहाँ पे दिखाना, क्यों दिखाना वहां बताऊंगा। अब आगे मेरी बात सुनेंगे ध्यान से। एक बात बताओ कि क्या एग्जाम में अब कोई भी क्वेश्चन आ जाएगा प्रॉफिट लॉस अकाउंट का तो आप यानी कि मेरे बच्चे बना पाएंगे कि नहीं बना पाएंगे, जल्दी मुझे बताएं, फिर मैं आगे बढ़ूंगा। आप बस मुझे इतना बता दो कि अगर एग्जाम में अब प्रॉफिट लॉस के ऊपर बेस्ड अगर कोई क्वेश्चन आ जाएगा तो आप यानी कि मेरे बच्चे बना पाएंगे कि नहीं बना पाएंगे, बस इतना बता दो, बस इतना बता दो, तभी आगे बढ़ूंगा आज। जल्दी बताएं, आप लोग बना पाएंगे कि नहीं बना पाएंगे, जल्दी बताएं, नहीं आगे बढ़ूंगा नहीं जब तक यहाँ पे मुझे एक हजार आंसर नहीं मिल जाएंगे तब तक मैं आगे बढ़ूंगा ही नहीं। मैं ऐप और क्लासेस दोनों देख के बा-, बात कर रहा हूं। एक हजार मुझे येस चाहिए तभी मैं आगे बढ़ूंगा। जल्दी बताएं कि अगर क्वेश्चन के अंदर में अब प्रॉफिट लॉस का आ गया तो मेरे बच्चे यानी कि आप ये क्वेश्चन कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, बस इतना बता दीजिए, जल्दी बताएं। मुझे एक हजार चाहिए, एक हजार चाहिए मुझे, येस या फिर नो, येस और येस और येस और येस और येस। लेकिन मैं आपको बता दूं ये आपकी गलत फहमी है बच्चों।
ये आपका अति विश्वास है। अगर आप सोचते हो कि ये दो क्वेश्चन को करके और एग्जाम के किसी भी क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लोगे तो आपके अंदर का ये अति विश्वास है, ये आत्मविश्वास नहीं है। आत्मविश्वास के लिए आपको अभी बहुत कुछ करना होगा और मैं अभी आपको प्रूफ करता हूं कि आपसे गंदा इंसान, आपसे गंदा बच्चा, आपसे ज्यादा कोई अति विश्वास भरा हुआ बच्चा दुनिया में हो ही नहीं सकता है। मैं आपको प्रूफ करता हूं मेरे अगले क्वेश्चन के साथ। एक, एक बच्ची है, वो स्वीकृति कहती है कि सर ये थोड़ा टफ था। अरे बदमाश, इसमें क्या टफ जी, ये तो और सिंपल था बदमाश, इसमें तो कुछ पॉइंट ही नहीं था। पिछला वाला थोड़ा टफ लगा था, यहाँ तो कुछ है ही नहीं। और अगर आप इसको टफ कह दोगे तो क्या होगा, अगर एग्जाम में मैं आपको प्रूफ कर दूं कि क्वेश्चन नंबर 31 आ गया तो मेरे बच्चे क्या करेंगे। 31 क्वेश्चन ये लीजिए, ये क्वेश्चन आपका थर्टी वन, 31 क्वेश्चन आप देख सकते हैं। आप बिलीव कीजिए ये सीए में 2011 में 16 मार्क्स का क्वेश्चन है। और मैं सच्चाई बताऊं, आप अपने इंस्टीट्यूट का स्टडी मटेरियल देखिए, वहां भी क्वेश्चन दिखेगा। और कम से कम सीए और सीएमए के एग्जाम को मिला दूं तो कम से कम 35-40 बार ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है। 35 से 40 टाइम्स ये क्वेश्चन पूछा है। मैं हैरान हूं कि इस क्वेश्चन में आखिर कौन सी खास बात है। मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं कि आप हैं, बस आप हैं और आप हैं। हाँ, एक बच्चा है जिसको आंधी चल रही है, वो बाहर घूम के आया, उसको आंधी चल रही है। आंधी बदमाश इस क्वेश्चन के बाद आएगी। और सच्चाई बता रहा हूं, आप इतने खुश हो जाओगे ना, आपके अंदर में ऐसी ऐसी शक्तियां फील होंगी कि यार सचमुच में आप कुछ भी कर सकते हो। बस ये क्वेश्चन मेरे साथ देख लो, ये क्वेश्चन आपका दिमाग शांत करेंगे। और ये जो 31 क्वेश्चन है ना, आप इसको पढ़ें तब तक ये थोड़ा सा ये जो गंदा है ना, इसको बस क्लीन करूंगा। 31 क्वेश्चन आप पढ़ेंगे। चलिए जल्दी से आप 31 क्वेश्चन पढ़ें। मैं आपको प्रूफ करना चाहता हूं कि आप सचमुच में इतने प्यारे बच्चे हैं ना कि मैं क्या बताऊं। अब आप सब कुछ जानते हैं, बशर्ते कि मेरी पहली क्लास, दूसरी क्लास, तीसरी क्लास सब अगर ध्यान से बैठा है तो देखते हैं क्वेश्चन क्या है और मैं कर पाता हूं कि नहीं कर पाता हूं। आपके एग्जाम में पिछले के पिछले अटेम्प्ट में भी, पिछले के पिछले अटेम्प्ट में ये क्वेश्चन आया, पिछले के पिछले अटेम्प्ट में ही। तो एक बार देखते हैं। From the following information prepare profit loss account of Jawahar Bank Limited for their ending on 31st March 2011. Also give necessary schedule. देंगे, शेड्यूल के बिना काम ही नहीं चलेगा। कहता जी सारे फिगर थाउजेंड्स में, ये सारे फिगर थाउजेंड्स में एक्चुअली ये यहां लिखना चाहिए था, खिसक के यहां चला गया, कोई बात नहीं। आगे पढ़ो। Interest earned on term loan आपका इतना बता रहा है। Interest earned on term loan classified as NPA. अभी आंसर मत सोचना, अभी हूं ना मैं जिंदा, अभी कराऊंगा आपको इस क्वेश्चन के बाद, अब आप स्ट्रांग हो जाएंगे। अभी आंसर नहीं, पहले पूरा क्वेश्चन ध्यान से पढ़ो आप। यहाँ पे कहता है कि interest earned on term loan classified as NPA, interest received on term loan classified as NPA, फिर कहता है आपका interest on cash credit and overdraft, interest earned but not receive on cash credit and overdraft classified as NPA, interest on deposit है, कमीशन है, profit on sale of investment आपका, profit on revaluation of investment कहता है आपको यहाँ पे। फिर कहता है कि इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट है, सैलरी बोनस, फिर वही रेंट टैक्सेज प्रिंटिंग सब क्वेश्चन वही, अ, 16 में आने वाले। अदर इंफॉर्मेशन में क्या बता रहा है जी, अब यहाँ देखो, make necessary provision on risk assets, सब स्टैंडर्ड का बता रहा आपको, doubtful for 1 year, for 2 year, loss assets आपका ये बता रहा है। तो आपको रेट तो याद है ना कि स्टैंडर्ड पे जो था जी 0.4% था, कुछ ना बताया तो सब स्टैंडर्ड पे 15 एंड, uh, 25, सिक्योर्ड है तो 15, अनसिक्योर्ड तो 25। अगर हम देखें डाउटफुल एसेट्स में अप टू 1 ईयर में क्या था जी, सिक्योर्ड में 40%, uh, सॉरी 25%, फिर 40, फिर 100, और वहां था अनसिक्योर्ड में 100, 100, 100। आप ये भी जानते हैं कि अगर क्वेश्चन में आपको नहीं बताता कि लोन सिक्योर्ड या अनसिक्योर्ड, तो हम उसको अनसिक्योर्ड मानेंगे। अगर एग्जाम में क्वेश्चन नहीं बताता कि लोन सिक्योर्ड है कि अनसिक्योर्ड है, तो हम उसको अनसिक्योर्ड मानेंगे। जल्दी बताइए कितने बच्चों को ये बात याद थी, अपना नाम लिख के भेजेंगे कि अगर क्वेश्चन के अंदर में ना बताए कि लोन सिक्योर्ड है कि अनसिक्योर्ड है, तो हम उसको आपका अनसिक्योर्ड मानेंगे। ये कितने बच्चों को याद है आप बताएंगे। एक देखो बदमाश ने लिख दिया, नंदिनी अभी आके पिटना शुरू करूंगा बच्चे, पिटना शुरू करूंगा। मैंने आपको क्लास में प्रॉपर नोट भी लिखाया हुआ है कि एग्जाम में अगर आपको नहीं बताता कि लोन सिक्योर्ड है कि अनसिक्योर्ड है, तो आप उसको सिक्योर्ड मानेंगे ना कि अनसिक्योर्ड मानेंगे। मैंने बताया हुआ है। हाँ? कुछ बच्चे ना बदमाश होते जा रहे हैं, पीछे का रिवीजन नहीं कर रहे हैं। हम्म, हाँ जी, सेकंड क्लास में बताया था मैंने। आइए जरा, तो यहाँ पे आपका और, और मजे की बात जो है ना इस क्वेश्चन के अंदर में, ये देखो आपका अलग से एक इन्वेस्टमेंट बता रहा है। इन्वेस्टमेंट कितने का है जी, 37,000 का। और फिर कहता है bank should not keep more than 25% of its investment as held for maturity investment. Market value of its rate 75% कहता है इन्वेस्टमेंट आपका 9,000 है एज ऑन 31 मार्च। बोलता है कि क्वेश्चन सॉल्व करो। सर ये क्या है? अरे बताता हूं ना मैं आपको, कोई बात नहीं लड़की, कोई बात नहीं, आओ ना मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व कराता हूं। और अब इस क्वेश्चन को करने के बाद ना आप दुनिया वालों को बता देना कि हमारे सर ने कहा है कि अब प्रॉफिट लॉस पे कोई भी क्वेश्चन दो हम कर जाएंगे। बिलीव कीजिए ये क्वेश्चन आपका अब अल्टीमेट है, इसके बाद कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं बनता प्रॉफिट लॉस को लेकर। आइए मैं आपको दिखाता हूं जल्दी से मेरे बच्चे, तरीका मेरा वही होगा चाहे कुछ भी हो जाए। फटाफट आप अपना शेड्यूल रेडी कीजिए। आओ ना, यहाँ पे पहले आप रेडी करेंगे, सॉल्यूशन कर रहे हैं इस क्वेश्चन का, और इस सॉल्यूशन के अंदर में मेरे साथ रेडी करेंगे, अ, शेड्यूल 13, अ, सॉरी पहले प्रॉफिट लॉस का फॉर्मेट बनाइए मेरे साथ, प्रॉफिट लॉस अकाउंट है ना, ये रहा हमारा फॉर्मेट प्रॉफिट लॉस अकाउंट का।
आज तो बस दुनिया वाले जान जाएं कि ये बच्चे कौन हैं। शेड्यूल आज के बाद, आज के बाद आप घर में ना किसी से बात नहीं करना, ना किसी रिलेटिव से, ना भाई से, ना बहन से, ना मम्मी, ना पापा, किसी से नहीं। उनको कह देना मेरे santosh सर ने बोला है कि आज हम लोग स्पेशल बन चुके हैं और हम बस स्पेशल लोगों से बात करेंगे, आप लोगों से बात नहीं करेंगे। मम्मी पापा पीटेंगे आपको ऐसा बात सुन के, खा लेना पिटाई जितना खाना होगा, लेकिन बात नहीं करना, कुछ भी हो जाए। थर्टीन, इंटरेस्ट अर्न्ड, ये भी देखो कितना मोटा दिख रहा है, अपने आप को स्पेशल दिखा रहा है। फोर्टीन में आप आइए, यहाँ पे फोर्टीन में अदर इनकम, अदर इनकम है ना। आज जितना पिटाई खाना है खा लो, टोटल आपका दिस इज ए। फिफ्टीन में आइए, पंद्रहवा क्या था जी हमारा यहाँ पे, फिफ्टीन यहाँ पे, तो इंटरेस्ट, इंटरेस्ट एक्सपेंडेड। सिक्सटीन में बताइए क्या था हमारा, ऑपरेटिंग एक्सपेंस, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, ठीक है ना। और फिर आपका प्रोविजंस एंड कंटिजेंसीज, और इस बार इसके अंदर फिर से जगह छोड़ना मैं भूलूंगा नहीं, छोड़ूंगा जगह, और फिर यहाँ पे लिखूंगा टोटल बी। आज, आज कुछ भी हो जाए, आज तो हम बात नहीं करेंगे किसी से भी, कम से कम फील तो करो आप स्पेशल हो। हाँ? तो ये हो गया हमारा थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन प्रोविजन हो गया। फिर जी profit for the year, profit for the year, ये हमारा ए माइनस बी हो जाएगा, है ना। और फिर प्रॉफिट ब्रॉड फॉरवर्ड कुछ है क्या इस क्वेश्चन के अंदर में? कहीं कुछ नहीं है प्रॉफिट, तो आप मत लिखना, बट मैं लिख देता हूं, आपको सिखाना है। तो प्रॉफिट आपका जो ब्रॉड फॉरवर्ड है, ब्रॉड फॉरवर्ड है ना, वो आपका कुछ नहीं है, बट एनीवे हमने लिख दिया ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। दिस इज टोटल आपका, और ये आपका हो गया यहाँ पे। फिर हम स्टार्ट करेंगे एप्रोप्रिएशन। एप्रोप्रिएशन में चाहे कुछ भी हो जाए हम नहीं भूलेंगे क्या करना जी, स्टैट्यूटरी रिजर्व में ट्रांसफर करना। तो स्टैट्यूटरी रिजर्व में तो ट्रांसफर होगा ही होगा, अगर लॉस होगा तो नहीं करूंगा, अदरवाइज प्रॉफिट में हमेशा करना आपको। बाकी जो क्वेश्चन बोलेगा वो, और मुझे दिख रहा है कि क्वेश्चन ने किसी कोई डिविडेंड पे करने के बारे में नहीं बता रहा है, किसी और रिजर्व में ट्रांसफर करने के बारे में नहीं बोल रहा है, बस इतना ही काम हमें करना है। ठीक है बच्चों, ठीक है। अब जल्दी से हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे आइए और मैं रेडी करता हूँ अपना यहाँ पे अब, अ, बाकी के शेड्यूल, है ना। तो आप स्टार्ट करेंगे मेरे साथ शेड्यूल थर्टीन। शेड्यूल थर्टीन आप लिखिए यहाँ पे इंटरेस्ट, इंटरेस्ट अर्न्ड, है ना, ये हमारा थर्टीन हो गया। फिर आप मेरे साथ बनाएंगे शेड्यूल फोर्टीन, अदर इनकम, 14 हो गया हमारा। फिर आप बनाएंगे शेड्यूल 15, कौन सा जी 15 क्या होगा, तो इंटरेस्ट एक्सपेंडेड, इंटरेस्ट एक्सपेंडेड। और फिर मेरे बच्चे सिक्सटीन में आप आइए। एक चीज देखते हो, जब भी दो शेड्यूल बनाता हूं ना तो बीच में थोड़ा गैप छोड़ता हूं। सर क्यों छोड़ता हूं? कहीं मान लो कि अगर जगह कम ज्यादा पड़ गया, कमी हुई तो हम वहां पे उसको बढ़ा लेंगे। इसे बिल्कुल चिपका चिपका आपको इसको नहीं बनाना है, थोड़ा गैप छोड़ना है। और शेड्यूल आपका यहाँ पे 16 ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। आप मेरी बातें समझ रहे हो ना? यस सर। तो ये हमारा 16 आपका हो गया। तो 16 में भी हमने ले लिया जगह जी काफी आपका, और कुछ वर्किंग नोट्स होगा तो मैं यहाँ दिखा दूंगा आपको, है ना। आइए जरा शुरू करते हैं। मेरी बात सुनेंगे ध्यान से, मैं सुनेंगे ध्यान से। आह, लिख लिया आपने? ये सर। मैं थोड़ा सा इसको बड़ा कर दूं क्या? एक काम करोगे, अगर गुस्सा नहीं करोगे तो आप अपना ये जो 13 है ना, इसको यहां से हटा देता हूं। मैं इसी में दिखाऊंगा क्योंकि ऐसे कोई दिक्कत नहीं था, मैं बाहर भी दिखा सकता था, बट आप गुस्सा नहीं करना। मैं थोड़ा बड़ा उसको बनाता हूं और यहां ले लेता हूं। इसके बाद यहाँ पे शेड्यूल 13। सर हम कैसे करें? अरे झगड़ा मत करो ना, आपके लिए कर रहा हूं। इंटरेस्ट आपका अर्न्ड शेड्यूल थोड़ा सा एक्चुअली बड़ा चाहिए क्योंकि बहुत सारे आइटम्स हैं और उनको वर्किंग नोट्स में भी कर सकता था मैं, उनको वर्किंग नोट्स में करके यहाँ पे करता, बट कोई दिक्कत नहीं। तो आप चेक करेंगे यहाँ पे आपका शेड्यूल 13 इंटरेस्ट अर्न को लेकर यहाँ पे क्या निकल के आता, ठीक है ना। अब सुनिए मेरी बात, आपको पहले समझना फिर लिखना है। Interest earned on term loan कहता है कि 17.26, तो लिखो ना यहाँ पे इसके अंदर में interest earned on term loan कितना आपका अमाउंट जी 17, यहां लिखना अंदर वाले में 17.26। एक्चुअली मैं इसको वर्किंग में करके भी यहां पर दिखा सकता था, बट अच्छा लगेगा कि मैंने यहीं पे कर दिया, कोई दिक्कत नहीं, आपको रिवीजन में अच्छा लगेगा। सुनो ना आप ध्यान से, इन लिखना बंद, लिखना बंद, यहां नजर डालिए, नजर यहां, नजर यहां, नजर यहां। कहता मेरे बच्चे interest earned on term loan 17.26 है, लिख दिया हमने interest earned on term loan 17.26 लिख दिया हमने, यस सर। अब कहता है मुझे बताओ कि सिर्फ इस लाइन को देख के, ये आपका जो ऊपर लाइन है इसको देख के मुझे बताइए कि ये जो interest earned on term loan इसने लिखा हुआ है, ये जो लिखा हुआ बच्चे, ये बताओ ये क्या है? ये आपका टर्म लोन ये पीए है कि एनपीए है?
जरा बताओ, ये interest earned on term loan जो यहाँ पे लिखा हुआ है, ये टर्म लोन आपका पीए है कि एनपीए, जरा ये बताइए, जल्दी बताइए, ये पीए है, एनपीए है या फिर दोनों है? सिर्फ इस लाइन को देख के बताओ, क्योंकि नीचे देखोगे काम खराब हो जाएगा, फिर कॉन्सेप्ट में आपको सिखा नहीं पाऊंगा। आप सिर्फ ये देख के बताइए, interest earned on term loan ये पीए है कि एनपीए है, जल्दी बताएं आप यहाँ पे, जल्दी बताएं, ये पीए है कि एनपीए है। कई सारे बच्चे करें, बच्चे करें सर पीए है, कई सारे बच्चे करें सर एज्यूम करेंगे। अरे बदमाश, क्या कर रहे हो, यहाँ तो कुछ बोल ही नहीं रहा है ना, यहाँ कहाँ कुछ बता रहा है कि क्या है, ये तो टोटल है आपका, ये टोटल है आपका, यानी कि जितने भी टर्म लोन है ना वो टोटल आपको बता रहा है। Interest earned on term loan, term loan कहाँ लिखा कि पीए है कि एनपीए है, यानी कि टोटल है। टोटल का मतलब कि पीए और प्लस आपका एनपीए दोनों है ना, दोनों, ये तो ऑब्वियस बात है, कोई बड़ी बात थोड़ी है आपका। हाँ, हम ये जानते हैं कि टोटल में जो पीए होता है ना, इसमें हम क्या करते हैं जी, एक्रूअल बेसिस पे इनकम मानते हैं, और एनपीए पे क्या करते हैं जी, रिसिप्ट बेसिस पे इनकम मानते हैं। रिसिप्ट ये हमें पहले से पता है। अब सेकेंड लाइन पढ़ना, सेकेंड लाइन कहता है कि interest earned on term loan classified as NPA. अच्छा एक मिनट, कहता है कि भैया टर्म लोन पे जो टोटल इंटरेस्ट अर्न किया ना, अर्न का मतलब क्या, एक्रू हुआ है, अर्न का मतलब कि जो एक साल में एक्रू हुआ है वो कितना आपका है जी, 17.26। फिर कह रहा है बच्चे कि इसमें से जो एनपीए है, एनपीए है उसमें अर्न कितना है, वो है आपका इतना। इसमें से जो ये, ये जो आपका रहा होगा, ये पीए का भी रहा होगा जी और एनपीए का भी रहा होगा। अब वो अगले लाइन में कह रहा है कि इसमें से जो एनपीए है उसमें जो इंटरेस्ट अर्न्ड है वो इतना है, और जो इंटरेस्ट रिसीव हुआ है on term loan classified as NPA वो कहता है कि इतना है। आप सिर्फ इतना बता दो, आप मुझे बस इतना बता दो कि एनपीए के ऊपर मेरे बच्चे, आप सिर्फ इतना बता दो कि एनपीए के ऊपर में कौन सा इनकम लूं मैं, अर्न्ड या फिर रिसीव्ड। जो एनपीए है ये टोटल आपका बता रहा है, आपका पीए और एनपीए दोनों मिला के। फिर अगले लाइन में कह रहा है कि भैया जो इसमें से एनपीए है ना, उसमें से इंटरेस्ट अर्न्ड यानी कि एक साल में जो एक्रू हुआ है वो इतना है, लेकिन एक साल में जो रिसीव हुआ 2.04। तो बताओ जरा कि एनपीए पे जो इनकम मैं लूंगा वो कौन सा लूंगा, एक्रूड यानी कि अर्न्ड या फिर रिसीव्ड, इतना बताओ। रिसीव्ड, बहुत प्यारे बच्चे आप लोग, रिसीव्ड ऑब्वियस बात है। हम इनकी गलती को सुधारेंगे मेरे बच्चे। इन्होंने क्या किया है कि आपको क्वेश्चन के अंदर में यहाँ पे जो दे दिया ना interest earned on term loan आपका इतना, मैं इसको सुधारूंगा, पता क्या करूंगा, ये इसमें से मैं लेस करूंगा, इसमें से मैं लेस करूंगा, लेस करूंगा किसको जी, इंटरेस्ट, इसमें इंटरेस्ट Interest earned earned on NPA, NPA पे जो इंटरेस्ट अर्न्ड है उसको हटाएंगे। कितना जी? 4.52। हम इसमें से 4.52 को यहां से माइनस करेंगे, 4.52 को माइनस करेंगे। दोबारा सुनिए, ये एक साल में जितना भी इंटरेस्ट आपने अर्न्ड किया है मेरे बच्चे, अर्न्ड मतलब एक साल में जितना एक्रू हुआ, चाहे वो पीए हो चाहे एनपीए हो, उन सबका मिला के बता रहा 17.26। फिर अगले दो लाइन में वो क्लियरफाई कर रहा है कि भैया इसमें से जो एनपीए है ना उसमें अर्न्ड इतना है और रिसिप्ट इतना है। हमने कहा भैया एनपीए पे अर्न तो हम इनकम लेते ही नहीं है, हम तो जो रिसीव हुआ वो लेते हैं। तो मेरे बच्चे इसमें से अर्न हटा दो और इसमें क्या करो आप ऐड कर दो, ऐड कर दो क्या जी, ऐड कर दो interest, interest received, interest received on NPA. NPA पे जो इंटरेस्ट रिसीव हुआ है, कितना रिसीव हुआ है 2.04, इसको आप क्या कीजिए ऐड कीजिए। कुछ भी नया नहीं है, ऐसा नहीं कि ये टॉपिक हमने कभी पढ़ा नहीं है, हमने तो पहली क्लास से सब बातें पढ़ी हुई है, बस अब उनको सजाना सीख रहे हैं कि एग्जामिनर कुछ भी गेम खेलेगा उल्टा सीधा, हम उसको प्रॉपर तरीके से दिखा पाए। तो मेरे बच्चे वही काम कर रहे हैं। उसने पहले लाइन में कहा कि भैया आपका जितना भी इंटरेस्ट अर्न किए, जितना भी टर्म लोन पे अर्न किया, वो कहता है कि आपका 17.26 है। फिर अगले दो लाइन में क्लियरिफाई किया कि इसमें से एनपीए पे अर्न आपका इतना, रिसीव इतना। हमने कहा भैया अर्न थोड़े लेते हैं, हम तो रिसीव लेते हैं, तो अर्न वाला हटा के हम रिसीव ऐड कर देंगे। बताइए अमाउंट कितना बाहर चला गया, 17.26 माइनस आपका 4.52 और प्लस आपका 2.04, ये आ गया 14, 14 पॉइंट आपका 78, 14.78। कोई डाउट इसके अंदर में जल्दी बताइए। आर्या शुभम अभी क्लास स्टार्ट किया है क्या? अगर अभी आया होगा तो बदमाश नहीं समझ में आएगा, अदरवाइज तो ये तो सिंपल सी बात है बच्चे। हम लोगों ने, हम लोगों ने पहली क्लास इस बात को पढ़ा हुआ है कि जो टर्म लोन है उस पे बैंक ने इन-, देखो यहाँ क्या लिखा, अर्न्ड, टर्म लोन पे जो इंटरेस्ट अर्न्ड हुआ, अर्न्ड का मतलब कि जो हमने एक साल में एक्रू किया है वो टोटल आपका इतना है टोटल। अगले लाइन में कह रहा है कि ये, ये जो आपका है टर्म लोन बता रहा है, मतलब पीए है एनपीए नहीं बता रहा, तो अंडरस्टूड है कि ये जो आपका है वो पीए भी रहा होगा और प्लस इसमें एनपीए भी रहा होगा। तो इसने पीए प्लस एनपीए दोनों का अर्न्ड बता दिया। हमें पता है कि हम पीए पे तो अर्न लेते हैं, बट इस पे क्या लेते हैं, रिसिप्ट। तो हमने क्या किया कि बोला कि देखो जी एनपीए वाला जो अर्न्ड है ना उसको हटा दो, एनपीए वाला अर्न हटा दो, एनपीए वाला जो रिसिप्ट है ना उसको ऐड कर दो, और ये जो इनकम होगा वही करंट ईयर का हो जाएगा। तो इससे क्या हो गया, पीए पे हो गया एक्रू बेसिस पे और एनपीए पे हो गया रिसिप्ट बेसिस पे, काम खत्म हो गया। जो चीज होता वही तो करेंगे। आई बात मेरी बात समझ में? अरे समझ में आई बात? अरे बात समझ में आई, जल्दी बताओ ना, ये तो कोई बड़ी बात है नहीं। हाँ, तो ये हमारा यहाँ पे तभी तो बोल रहा हूं बच्चे, आप लोग की बात कर रहा हूं कि ये क्वेश्चन, क्वेश्चन ने आपको जो इंफॉर्मेशन दिया है वो कहता है भैया एक साल में जो टर्म लोन पे इंटरेस्ट एक्रू हुआ है वो टोटल आपका इतना है। टोटल मतलब चाहे पीए हो चाहे एनपीए हो, दोनों पे अर्न्ड आपका अमाउंट बता रहा इतना है। हमें इसमें से क्या करना है, हमें निकालना है कि हम कितना दिखाएंगे अर्न्ड यहाँ पे। तो हमें पता है कि इसमें से पीए पे तो एक्रूअल बेसिस पे चलता है, लेकिन एनपीए पे रिसिप्ट बेसिस पे। तो हमने कहा कि ठीक है भैया, इसमें से एनपीए पे जितना एक्रू है वो हटा दो, वो हम नहीं लेंगे। इसमें जो ये अमाउंट मिला उसको नहीं लेंगे, हम उस पर क्या लेंगे, रिसिप्ट वाला लेंगे। तो रिसिप्ट वाला ले लिया, ये तो काम किया है ना। तो इस तरीके से हमने क्या किया जी, आपका यहाँ पे निकाला ये अमाउंट, यहाँ पे आपका निकाला ये अमाउंट, ठीक है ना, ये आपका निकल के आया। आगे बढ़ते हैं, अब चे-, चेक करेंगे अगला क्या बता रहा है। यहाँ पे अभी और भी गेम है, अगला पॉइंट समझेंगे ध्यान से। इस गेम को भी और आगे बढ़ा रहा है। यहाँ पे आपका, यहाँ पे चेक करेंगे आप, अगला लाइन क्या बता रहा है आपको। कहता है बच्चे क्वेश्चन के अंदर में, यहाँ देखिए, कहता है क्वेश्चन के अंदर में आपका अगला, अ, जिसको थोड़ा दिक्कत हुआ यहां समझ आएगा, interest on cash credit and overdraft. ये देखिए interest on cash credit and overdraft, ये बता रहा इतना। फिर से देख के बताओ, interest on cash credit and overdraft मतलब बैंक ने जो ओवरड्राफ्ट लोगों को दिया है उस पे इंटरेस्ट कमाया। ये जो इंटरेस्ट कमाया, ये जो इंटरेस्ट कमाया, ये क्या है, पीए पे है या फिर एनपीए पे है या फिर दोनों पे है? अंडरस्टूड है कि दोनों पे रहा होगा, क्योंकि जब वो नहीं बता रहा इस इंफॉर्मेशन को देते हुए कि वो पीए पे है कि एनपीए पे है, तो दोनों पे रहा होगा। दोनों पे आपका टोटल अमाउंट मिला के कितना बता रहा है, इतना। अब आपको यहां कुछ कह रहा है, सर ये क्या कह रहा है, अब नहीं पढ़ूंगा, पहले मैं यहीं पे आऊंगा। ये लीजिए, एक बात बताओ, मैं कुछ लिख रहा हूं, आप लिखना नहीं, मैं इसको, इसको लेकर से बात कर रहा हूं। मैं लिख रहा हूं बच्चे, आप लिखना नहीं, शब्दों का खेल है और कुछ भी नहीं, आप मेरे साथ खेल खेलेंगे। ये देखिए आप, जितना गोले में मैंने लिखा है ना, गोले में मतलब इस दोनों को देखना। शांत, एक मिनट, मेरा दिमाग ना पता नहीं कहां कहां जा रहा है, क्या क्या हो रहा है, सब भूल जाओ, सिर्फ अपने santosh सर को देखो, इस बोर्ड को देखो, बात अभी चुटकी में समझ में आएगी। क्योंकि इस क्वेश्चन में मेरे बच्चे एग्जामिनर ना गेम खेल रहा आपके साथ, शब्दों का, कॉन्सेप्ट का नहीं, कॉन्सेप्ट आप जानते हैं, शब्दों का लैंग्वेज में जोड़ देंगे। ये देखिए, इंटरेस्ट अर्न्ड ऑन एनपीए 4.52। अगर मैं आपसे कहता हूं, एक, एक लैंग्वेज दे रहा हूं जी, interest earned, earned on NPA, NPA, आप इसको भी छोड़ दो यार, क्यों मैं, क्यों मैं आपको परेशान करूं इन सब चीजों को लेकर, मैं इसको भी हटाता हूं, बस मेरी बात यहां देख लो आप, यहां समझ में आ जाएगा आपको। इंटरेस्ट अर्न्ड ऑन एनपीए कहता है कि 2000 रुपए है, मतलब अलग से एक क्वेश्चन बना रहा हूं, इंटरेस्ट अर्न्ड ऑन एनपीए 2000, और कहता है कि इंटरेस्ट received, received on NPA, ये कहता है 1200 आपका, 1200 मान लो। तो कोई बताएगा ये जो 800 है ये एनपीए पे मेरे बच्चे इंटरेस्ट अर्न्ड है और ये एनपीए पे आपका इंटरेस्ट रिसीव्ड है। 2000 रुपए आपने अर्न किया है, 1200 रिसीव किया है। अर्न मतलब कि एक साल में जो एक्रू हुआ वो आपका 2000 है और उस 2000 में से जो रिसीव हो गया वो कितना हो गया 1200। कोई बता सकता है इस 800 को अगर मुझे कुछ नाम देना हो, एक इसके लिए कुछ लिखना हो तो मैं क्या लिखना पसंद करूँगा? वैसे ही जैसे आपके घर में अगर मान लो तीन, अ, भाई बहन हो, मान लो तीन भाई बहन हो, तीन भाई बहन में से एक भाई, दो भाई बहन जो है ना आपको छोड़कर वो बहुत अच्छे हैं। तो मैंने पूछा कि आप लोग कितने भाई बहन हो, आपने कहा तीन। मैंने पूछा कि तीन में से अच्छे कितने हैं, तो आपने कहा कि मेरे जो दो है ना वो भाई बहन वो अच्छे हैं। तो मुझे बताओ इसका मतलब मैं आपको क्या बोलना चाहता हूं, आप गंदे हो। एक नाम दिया ना मैंने कि तीन में से वो दोनों अच्छे हैं, मैंने आपको कुछ नहीं बोला तो आप क्या हो गए, गंदे हो गए, बदमाश हो गए। उसी तरीके से मैं आपसे पूछता हूं कि अगर एक साल में एनपीए पे इंटरेस्ट अर्न किया 2000, एक साल में जो इंटरेस्ट अर्न किया वो 2000 है, उस 2000 में 1200 आपने रिसीव कर लिया, आउट ऑफ 2000 1200 रिसीव किया, तो इस 800 को क्या बोलना ज्यादा अच्छा रहेगा मुझे बताइए। मैं देखता हूं कि कौन बच्चा बहुत सही जवाब दे रहा है, मतलब इसको सबसे बेस्ट जो नाम देगा ना उसको चॉकलेट खिलाऊँगा। मुझे बताइए क्या, मैं देख रहा हूं आपको, इसको क्या बोलना पसंद करेंगे। हाँ, पूरा मुझे ऐसा एक नाम दीजिए। एक बच्चा बोलता है interest earned but not received. एक बच्चा कहता है सर अमृत बदमाश क्या बोलता है। एक बच्चे बोलते हैं इंटरेस्ट सस्पेंस, एक बोलता है अनअर्न्ड इनकम, बहुत सारी बात है, आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट, पता नहीं क्या क्या। पर पता है मुझे उस बच्ची का मुझे अच्छा लगा, श्रुति कुमारी जो चैनल पे है, वो कहते हैं interest earned but not received. Yes, ये ना अच्छा, मतलब किसी को समझाना हो ना तो मैं पता क्या बोलूँगा, ये है interest earned, interest earned but not received. बहुत प्यारा ये बोलना ठीक रहेगा। मतलब 800 क्या है कि हमने अर्न तो कर लिया, मतलब बैंक उस 800 को इस साल का उसका अर्निंग तो है बट अभी तक रिसीव नहीं किया। और किस पे जी, किस पे, ऑन एनपीए आपका, ऑन एनपीए, ऑन एनपीए है ना। अगर मैं यहाँ पे आके आपसे बात करूँ, यहाँ पे बात करूँ, तो मुझे कोई बताएगा जी, इसको देखकर, इसको देख के कोई बताएगा कि मैं आपसे पूछूँ कि जरा बताओ जी इसमें इंटरेस्ट जो अर्न्ड है, earned but not received, but not received, वो अमाउंट कितना है?
कोई बताएगा इसको देखकर कि अगर मैं बोलूं कि बताओ interest earned but not receive कितना, तो कितना बताओगे आप? कोई बताएगा मुझे इसको देखकर? 4.52, 4.52 आपका इंटरेस्ट अर्न्ड हुआ, इसमें से 2.04 आपने रिसीव कर लिया, तो यानी कि इंटरेस्ट जो अर्न हुआ बट रिसीव नहीं हुआ वो कितना हुआ? Two point, two point four eight. मानते हो इस बात को? क्या आप सारे बच्चे इस बात को मानते हैं जी? क्या सारे बच्चे इस बात को मानते हैं कि इसमें इतना अर्न किया, उसमें से इतना रिसीव हुआ, तो बाकी क्या हुआ? Interest earn but not receive, ये तो हुआ। ये सर, अब देखो ना मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। हमने एक्चुअली क्या किया, ये क्या किया, यहाँ देखो, यहाँ देखो क्या किया, जो इसको माइनस किया इसको प्लस किया, इसका मतलब कि interest earned but not receive जो है ना उसको हमने माइनस कर दिया। जो हमने इंटरेस्ट अर्न तो था लेकिन इस बार रिसीव नहीं किया, उसको हमने क्या किया, एक तरीके से यहाँ पे माइनस किया, क्योंकि दोनों का नेट इंपैक्ट आपका यही निकल के आ रहा है। सर कहना क्या चाहते हो, क्यों टाइम हमारा बर्बाद कर रहे हो? मेरे बच्चे यही तो बात है, टाइम थोड़े बर्बाद कर रहा हूं। आप गुस्सा करोगे तो मैं क्या करूं। यहां देखिए क्वेश्चन को, अब आप ये देखिए क्वेश्चन को, क्वेश्चन ने बस यहीं पे आपसे गेम खेला है और मैं आपको दिखाता हूँ वो गेम क्या है। पढ़ेंगे आप मेरे साथ यहाँ पे क्वेश्चन में, ये देखिए आप, कहता है कि interest on cash credit overdraft, ये भी इंटरेस्ट है ना, हमने कमाया, ये लिखूंगा इंटरेस्ट, लिखिए मेरे साथ, interest on cash credit, credit and overdraft, and overdraft, interest on cash credit and overdraft amount कितना बता रहा है आपको यहाँ पे, कितना बता रहा है, 38.54। तो हमने लिखा जी यहाँ पे 38.54, ये लिख दिया हमने 54। अब देखो अगले लाइन में क्या बोलता है, नजर यहाँ, नजर यहाँ, ये देखो, अरे देखो तो कम से कम थोड़ा बड़ा कर दो क्या, ये देखो अब की क्या बता रहा है, कहता है कि, कहता है कि interest earned but not received on cash credit and overdraft treated as NPA. NPA पर जो इंटरेस्ट हमने अर्न तो किया, इंटरेस्ट जो अर्न तो किया बट रिसीव नहीं किया, मतलब interest earned but not received कहता है कि वो आपका इतना है। अरे मेरे बच्चे ये टोटल आपने अर्न किया है, टोटल अर्न किया है, लेकिन इसमें से जो एनपीए है ना, एनपीए में जो अमाउंट हमने अर्न किया है बट रिसीव नहीं किया, वो कहता है कि 8.39। तो मैं क्या करूंगा इस बार, क्वेश्चन ने क्या किया कि आपको ना यहाँ पे दो अलग-अलग देने के बजाय उसने सिर्फ इतना कह दिया कि भैया interest, Interest earned, earned but not received, received on NPA, on NPA, NPA वो कितना है जी, एट पॉइंट कितना था, 8.39, 8.39। तो आप इसमें से क्या कीजिए, 8.39 माइनस कर दीजिए, खत्म हो गई बात। समझो यहाँ पे बस लैंग्वेज का खेल है। यहाँ पे उसने क्या किया, अर्न्ड आपको अलग दिखाया, रिसीव्ड आपको अलग। यहाँ पे क्या कर रहा है, इन दोनों का नेट निकाल के जो आपने शब्द दिया था ना, interest earned but not received, वही बता दिया। तो हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे और जो अमाउंट है आपका बाहर चला जाएगा। बताइए कितना, तो 38.54 माइनस 8.39, ये आ गया 30.15, ये आ गया आपका यहाँ पे 30.15 का अमाउंट आपका। कोई डाउट इसके अंदर में? ये ठीक है बच्चे, आई बात समझ में आप लोगों को? अरे बोलो, बात समझ में आई हाँ या ना, जल्दी बताइए इसके अंदर में। अरे बात समझ में आई कि नहीं समझ में आई, जल्दी बताइए आप यहाँ पे। इट्स वेरी सिंपल, लैंग्वेज में कहता है कि भैया कैश क्रेडिट पे टोटली इंटरेस्ट आपने इतना कमाया है। फिर कहता है कि जो इंटरेस्ट अर्न तो हुआ लेकिन रिसीव नहीं किया करंट ईयर में एनपीए पे, तो हम उसको इनकम थोड़ा ही मानते हैं, हम उसको क्या करेंगे जी, माइनस कर देंगे, अमाउंट बाहर चला जाएगा। ठीक है जी, अरे बोलो ना, हाँ यस सर, ठीक है। अब तो काम खत्म है मेरे बच्चे, अब तो काम खत्म है, जल्दी से अब आगे बढ़ाइए क्योंकि अल्टीमेट कॉन्सेप्ट खत्म हो चुका है, अब कुछ बचा नहीं है। यहीं तक बातें समझनी थी, अब फटाफट लिखना शुरू कीजिए जो चीज जहाँ पे जाएगा। आइए यहाँ देखेंगे आप, कहता है कि इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट्स, ये इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट्स हम लोग पे करते हैं, बताइए कौन से शेड्यूल में जाएगा, इंटरेस्ट एक्सपेंडेड में। तो आप लिखिए यहाँ पे इंटरेस्ट, इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट्स। एक दो ही पॉइंट आपको समझना होगा और अल्टीमेट चल रहा है आपका, इसके बाद कुछ बनता नहीं। इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट्स कितना पे किया, 27.20 का अमाउंट आपका, ठीक है ना। फिर आगे बढ़ेंगे, आपका कहता है कि कमीशन, मुझे बताओ कि कमीशन बैंक कमाता है कि पे करता है? सर कमाता है, तो अदर इनकम में लिखिए आप यहाँ पे कमीशन, कमीशन कितना जी कमीशन बैंक ने कमाया, 1.97, 1.97 कमीशन आपका हो गया। फिर कहता है आपका यहाँ पे कमीशन के बाद profit on sale of investment, profit on sale of investment हम क्या करेंगे, यहीं दिखाते हैं जी 14 में, profit on sale of investment है ना, बताइए कितना, 11.76, तो 11.76 का अमाउंट हो गया।
आगे बढ़ेंगे, प्रॉफिट ऑन रिवैल्यूएशन यहीं पे आएगा, सेल भी यहीं पे आएगा, रिवैल्यूएशन भी यहीं आएगा। Profit on revaluation of investment, investment को रिवैल्यूएशन करने पे आपका कितना 2.76, 2.7 प्लस, अ, प्रॉफिट तो लॉस, प्रॉफिट होगा तो प्लस, लॉस तो माइनस आपका। फिर कहता आपका इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट, इनकम तो जाता है 13 में, तो मेरे बच्चे 13 यहाँ पे लिखेंगे, income from investment, income from investment आपका कितना है 15.53, 15.53 का अमाउंट, ये भी ठीक है, इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट। अब जितने भी है सैलरी सब सब कहाँ जाएगा, यहाँ पे लिखो ना फटाफट, सैलरी, सैलरी आपका है यहाँ पे कितना जी 18.75, 18.75। फिर कहता आपका रेंट, रेट सब रेंट मैं लिख देता हूँ बस, इतना लंबा कौन लिखेगा। रेंट कितना है 1.70, 1.70। रेंट के बाद फिर आपका प्रिंटिंग स्टेशनरी लिखिए यहाँ पे, printing and stationery, printing and stationery आपका यहाँ पे point seven five, point seven five आपका हो गया। फिर आपका डायरेक्टर्स फीस यहीं पे आएगा, सारे चीज अब यहीं पे आएंगे। डायरेक्टर्स फीस कितना अमाउंट है आपका 1.33, 1.33 का अमाउंट। फिर आप आइए यहाँ पे लॉ चार्जेस, लॉ चार्जेस 0.22 का अमाउंट। फिर रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस लिखेंगे यहाँ पे, रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस ये कहता है point one eight, point one eight. फिर आपका इंश्योरेंस यहीं पे आएगा, इंश्योरेंस, इंश्योरेंस का आपका point three zero, point three zero है ना, ये आपका आ गया। अब उसके बाद जी ये तो सारे पॉइंट्स हो गए। अब यहाँ पे प्रोविजन बनाने की बात निकल के आ रही है, आओ ना फटाफट प्रोविजन बनाना है तो अब आपको आता ही आता है, है ना। जल्दी से आप यहाँ पे मेरे साथ वर्किंग नोट्स में आइए एंड स्टार्ट मेकिंग प्रोविजन। लिखो ना यहाँ पे working notes number 1, provision for doubtful debts, ठीक है ना, प्रोविजन आपका। ये देखो स्टैंडर्ड नहीं बता रहा, कहता है कि सब स्टैंडर्ड, जितने नाम देगा उसी के हिसाब से। अब उसने स्टैंडर्ड को गायब कर दिया, कोई बात नहीं, सब स्टैंडर्ड कितना बता रहा आपका 15। और बताओ रेट जो लेंगे कितना लेंगे बच्चे, जल्दी बताइए, इस पर रेट क्या लिया जाएगा, जल्दी बताइए रेट क्या लेंगे। ये सब स्टैंडर्ड है, हम सिक्योर्ड मानेंगे और सिक्योर्ड मानते हुए रेट कितना लेंगे जल्दी बताइए।
आ, कोई बता ही नहीं रहा मुझे। अरे सिक्योर्ड पे रेट कितना था? 15%, सब भूल गए लग रहा है। 15% आपका सब स्टैंडर्ड, ठीक है। फिर जो डाउटफुल एसेट्स थे, डाउटफुल एसेट्स, उसमें तीन पार्ट था, up to 1 year, up to 1 year, 1 to 3 years and more than 3 आपका, मोर देन 3 है ना। तो यहाँ चेक कीजिए, डाउटफुल फॉर 1 ईयर 7, अप टू 1 ईयर में 7 है। फिर आपका फॉर 2 इयर्स, 2 इयर्स आ गया 1 2 3 के अंदर में, ये आ गया 2.4, 2.4 एंड मोर देन 3 में कौन सा चला जाएगा जी? मोर देन 3 में है ही नहीं, तो ये आपका नील हो गया। और फिर आपको बता रहा है loss assets, loss assets, loss assets कितना बता रहा है आपका? 0.65, ये आ गया 0.65। आप ध्यान रखना, हम इसको सिक्योर्ड मानते हुए इसको बना रहे हैं, सिक्योर्ड मानते हुए। तो बताइए यहां कितना होगा जी? डाउटफुल अप टू 1 ईयर में रेट क्या था, कोई बताएगा? डाउटफुल अप टू 1 ईयर में रेट कितना था? कोई नहीं बताता। अरे डाउटफुल अप टू 1 ईयर में रेट कितना था, जल्दी बताइए। 25%। 1 टू 3 इयर्स में रेट कितना था? 40%। मोर देन 3 में 100 पर था ही नहीं। लॉस में कितना? 100% आपका। हम्म, सारे कौन से बस यहाँ पे इकट्ठे हो रहे हैं। तो 15 का 15% अगर निकालता हूँ, ये 2.25, फिर 7 का 25% निकालें, ये आ गया 1.75। फिर 2.4 का अगर हम निकालते हैं 40% तो ये आ गया 0.96, 0.96 और 0.65 का तो ये आ गया 0.65। अब इसको ऐड कीजिए, 0.65 प्लस आपका 0.96 प्लस 1.75 प्लस 2.25, ये आ गया 5.61। ये आ रहा जी 5.61 आ रहा है बच्चों? अरे हाँ या ना बताओ ना, 5.61 आ रहा है? यस सर, 5.61 वाले। ऐप में बच्चे फास्ट चल रहे हैं, यहाँ पे बच्चे बदमाशी कर रहे हैं, चैनल वाले बच्चे बदमाशी कर रहे हैं, स्लो चल रहे हैं, ऐप वाले बच्चे अभी मैं सॉल्व भी नहीं कर रहा, वो आगे निकल जा रहे हैं मुझसे। हाँ, 5.61। तो प्रोविजन फॉर आपका जो बनाना है यहाँ लेकर आइए, यहाँ पे प्रोविजन एंड कंटीजेंसी के अंदर में, और यहाँ लिखिए प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेप्ट, है ना, कितना हो गया 5.61। यहाँ लेकर आइए 5.61 का अमाउंट आपका 5.61, ठीक है ना, ये निकल के आ गया 5.61, ठीक है। इसके बाद आइए अब एक लास्ट पॉइंट इन्वेस्टमेंट को लेके मैं आपको समझा दूं। इन्वेस्टमेंट वाली बात हो सकता है पूरा आपको समझ में ना आए, बट आपका जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑफ कंपनी आएगा वहां पूरा यहां भी समझ में आ जाएगा, कोई दिक्कत थोड़ी, आओ ना, क्यों नहीं आएगा। हाँ, मैं आपको यहाँ पर लेकर आता हूँ वर्किंग नोट्स नंबर 2 पे, वर्किंग नोट्स नंबर 2, जरा बताओ क्वेश्चन को पढ़ के कि टोटल जो आपका इन्वेस्टमेंट है वो कितना है जी? सर इन्वेस्टमेंट प्रॉफिट लॉस में आएगा? नहीं बच्चे, इन्वेस्टमेंट तो बैलेंस शीट में जाता है, तो फिर क्यों पूछ रहे हो? अरे बताओ तो कम से कम, आप बताओ तो कि यहाँ पे जो आपके पास इन्वेस्टमेंट वो कितना है, 3700 का। लिखो यहाँ पे 3700, इन्वेस्टमेंट जो आपके पास है वो 3700 है। इस 37 के दो पार्ट है, एक आपका है करंट, करंट और एक है आपका लॉन्ग टर्म। ऐसा क्वेश्चन ने आपको बताया है, यहां देख लो इन्वेस्टमेंट का आपका दो पार्ट है, एक आपका करंट, ये कहता है, पढ़ेंगे यहाँ पे, bank should not keep more than 25% investment as held for maturity. किसी को पता है कि हेल्ड फॉर मैच्योरिटी किसको बोलते हैं, लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म? क्या आप में से किसी बच्चे को पता है कि held for maturity investment long term होता है कि शॉर्ट टर्म होता है? जल्दी बता, देखते हैं, तुक्का ही मारो ना, देखता हूं कितना सही लगता है तुक्का आपका। Held for maturity long term होता है कि शॉर्ट टर्म होता है? लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म, जल्दी बताएं। अरे काहे को तुक्का मारो बदमाश। हेल्ड फॉर मैच्योरिटी यानी कि जिस इन्वेस्टमेंट को आप अपने पास रखोगे टिल मैच्योरिटी, टिल जब तक वो मैच्योर्ड ना हो जाए, यानी कि वो लॉन्ग टर्म होगा, लॉन्ग टर्म होगा। जो हेल्ड फॉर मैच्योरिटी नहीं होते हैं, मतलब आज खरीदा कल बेच देंगे, वो शॉर्ट टर्म होगा। तो कहता है कि भैया जो 25% होगा ना वही लॉन्ग टर्म होगा, बाकी शॉर्ट टर्म होगा। तो मुझे बताओ कि 3700 का आपका हेल्ड फॉर मैच्योरिटी यानी कि ये कितना हो जाएगा 25%, तो ये कितना हो जाएगा जी 75%। बताइए कि आपका ये कितने का आ गया, 3700 का 25%, ये आ गया 925, और ये कितना आ गया 3700 का 75%, ये आ गया 2775, इतना आ गया बच्चे 2775। ठीक है, कोई डाउट इसमें नहीं सर, ठीक है। अब ये जो करंट इन्वेस्टमेंट है ना, ये इन्वेस्टमेंट आपका इसके बारे में कुछ बता रहा है, ये उस इन्वेस्टमेंट की कॉस्ट हो गई, कॉस्ट यानी कि जितने में आपने परचेज किया है। वो कहता है, आगे पढ़ेंगे क्वेश्चन को, यहां देखिए आप, यहां पे नजर, यहां market value of its race 75%, मतलब जो करंट, करंट इन्वेस्टमेंट है ना उसका मार्केट वैल्यू कहता है कि आज 9 लाख से, 9 लाख से सारे फिगर थाउजेंड्स में, यानी कि हो जाएगा कितना 900 है ना, सारे फिगर थाउजेंड्स में ना बच्चे, ये देखो आप, ये सारे फिगर थाउजेंड्स में, तो इसको भी थाउजेंड में क्या तो कितना हो जाएगा 900, यानी कि ये जो आपका जिसका कॉस्ट आपका यहाँ पे इतना है उसका कहता है कि आज मार्केट वैल्यू जो है ना, मार्केट वैल्यू वो 900 है। अरे मुझे ये बताओ कि जो इन्वेस्टमेंट 2775 का है, 2775, उसका मार्केट वैल्यू अगर आज 900 है, जिसको इतने में परचेज किया था उसकी वैल्यू इतनी रह गई, तो 1875 का आपको क्या हो गया, लॉस हो गया, लॉस on revaluation of investment. बोलो गलत बोल रहा हूं, बोलो गलत बोल रहा हूं बच्चे? आपने पढ़ा होगा ग्रुप वन में एस थर्टीन, नहीं ग्रुप टू में पढ़ेंगे, मैं पढ़ाऊंगा आपको एस थर्टीन, कि वो कहता है कि भैया करंट इन्वेस्टमेंट जो होगा ना उसको वैल्यू करते हैं कॉस्ट प्राइस और market price whichever is lower. तो जो चीज हमने इतने में परचेज किया था अगर आज हम उसको इतने पे दिखाएंगे तो हमें इतने का तो लॉस होगा, वो आपका लॉस हो गया मेरे बच्चे ऑन आपका रिवैल्यूएशन ऑफ आपका इन्वेस्टमेंट। और मुझे बताइए ये जो 1875 का आपको लॉस हुआ, इस लॉस को हम कहां दिखाते हैं, जरा बताओ इस लॉस को कहां दिखाते हैं, किस शेड्यूल के अंदर में? कोई बताए लॉस जो हुआ वो किस शेड्यूल में जाता है आपका? 14 में। यहां लिखेंगे loss, loss on revaluation of investment, investment, समझो मेरी बात ना। और वो 1875 का, 1875 का आपको लॉस हो गया, 1875 का आपको लॉस हो गया। और भी कुछ बचा क्या? सारी बातें खत्म। लो, जब सारी बातें खत्म हो गई तो अब इनका फटाफट निकालिए टोटल कितना निकल के आ रहा है, जल्दी से, समय बर्बाद नहीं करना है। पहले ये बताइए 13 कितना आ गया, 14.78 प्लस आपने किया 30.15 और प्लस किया आपने 15.53, ये आगे बच्चे सिक्सटी, सिक्सटी पॉइंट फोर सिक्स। देखो जी ये आ रहा सबका 60.46 आ रहा बच्चे, ये सर 60.46, तो लिखो ना 60.46 आपका चला गया यहाँ पे, अ, 60.46 का अमाउंट आपका। 14 थी यानी कि अदर इनकम कितना आ गया, चेक कीजिए आपको यहाँ पे। अब अदर इनकम याद रखना ये लॉस जो है ना ये ब्रैकेट में है, ये माइनस किया जा रहा है, तो आपका, अ, 2.76 प्लस में है, 11.76 प्लस में है, 1.97 भी प्लस में है, और माइनस आपका हो गया 1875। ये आ रहा 1858.51, ठीक है जी। ये आ गया बच्चे 1858.51 और ये ब्रैकेट में आपका है, एक्चुअली ब्रैकेट में है अदर इनकम, तो ये आपका यहां लिखिए 1858.51, और ध्यान रखना ये ब्रैकेट में है, यानी कि ये इनकम नहीं लॉस एक तरीके से आपका है, लॉस एक तरीके से, ठीक है ना। ये हो गया आपका। इंटरेस्ट एक्सपेंडेड ये आ गया 27.20, 27.20, ठीक है। आप बताइए ऑपरेटिंग एक्सपेंस यानी कि ये कितना निकल के आ रहा है, सभी बताएं जल्दी से। 18.75, 1.7, 0.75, 1.33, Point two two, point one eight, point three zero, ये आगे बच्चे ट्वेंटी थ्री पॉइंट टू थ्री का अमाउंट आपका ट्वेंटी थ्री पॉइंट टू थ्री। तो ट्वेंटी थ्री पॉइंट टू थ्री आप यहां लेकर आइए, ट्वेंटी थ्री पॉइंट टू थ्री का अमाउंट क्लियर इसके अंदर में? यस सर, कुछ बचा नहीं। जल्दी से बताएं आप, जल्दी से बताइए कि आपका ये कितना आ गया, ए, ए कितना आ गया, one eight five eight point five one minus six zero point four six, ये आ गया बच्चे ब्रैकेट में आपका one seven one seven nine eight nine eight point zero five, ये आ गया विद इन ब्रैकेट आपका, है ना, ये आपका प्रॉफिट ही निगेटिव है। ये कितना आ गया, twenty seven point two zero plus twenty three point twenty three plus five point six one, ये आ गया आपका फिफ्टी सिक्स पॉइंट जीरो फोर। तो ये देखो, ये भी आपका लॉ, ये भी आपका लॉस है, ये भी दोनों को इकट्ठा कर दो, वो आपका आ जाएगा। अ, ये plus one seven nine eight point zero five, ये आ गया बच्चे ब्रैकेट में, मतलब लॉस आ रहा है one eight five four point zero nine आपका। ध्यान रखना, ये भी लॉस है, ये भी लॉस है, दोनों लॉस इकट्ठा आपका हो गया, है ना। वन, ये, ये, ये ठीक है, बाकी बच्चे बदमाशी कर रहे हैं। वन एट फाइव एट कहाँ आ रहा है? ये ठीक है ना जी? अरे बदमाश जल्दी बताओ, ये ठीक है ना? ये भी लॉस था, ये भी लॉस था, ये आपका लो, ये दोनों ऐड हो जाएगा बच्चे। ये इनकम नहीं है, ये निगेटिव इनकम है, मतलब लॉस है प्लस ये लॉस, दोनों को ऐड करेंगे तो इतना निकल के आएगा। आप लोग शायद इसमें से इसको माइनस कर दे रहे हो, ये भी, ये दोनों प्लस हो जाएगा क्योंकि ये भी लॉस हो गया और ये भी लॉस आपको हो गया, तो इतना आएगा। एक बार चेक करो, one eight five eight point zero nine आ रहा ना? हाँ जी ठीक है। प्रॉफिट प्रॉफिट कुछ है नहीं आपका, तो टोटल आपका हो गया one one eight one eight five four point zero nine और ये आपका ब्रैकेट में आपका स्टैट्यूटरी में कुछ ट्रांसफर होगा नहीं जी, तो आपका जो लॉस है अब ये कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, carry forward to balance sheet, और कितना one eight five four point zero nine का अमाउंट आपका जीरो नाइन, और काम खत्म हो गया। यही काम करना है, ठीक है ना, इतनी सी तो बात है इसको अंदर में। ये भी क्वेश्चन खत्म किया। स्टैट्यूटरी जब हम तब बनाएंगे बच्चे जब हमें प्रॉफिट होगा, लॉस में थोड़े बनाएंगे। ये काम खत्म। एक बार जल्दी से सुन लो, आज की क्लास हम खत्म कर रहे हैं। आज आप लोग का वो बी सी, ओ एम एस एम वाली क्लास नहीं है, अमरजीत मैम को तबीयत खराब हो गया है तो आज वो रेस्ट पे है, इसलिए आज वो क्लास नहीं है। अब मेरी बात सुनेंगे, यहाँ पर नजर, यहाँ नजर, यहाँ पता है इस क्वेश्चन में क्या होगा?
एक छोटा सा आपके स्टडी मटेरियल में एक आंसर में एक, एक वेरिएशन आपको दिखाई देगा। ये जो है ना बच्चे, loss on revaluation of investment, loss on revaluation of investment, ये आपका, ये आपके इंस्टीट्यूट के सजेस्टेड में जो एग्जाम में क्वेश्चन आया था उसका दो ट्रीटमेंट दिखाया था। या तो आप उसको यहां लिख दो या फिर क्या करो इसका प्रोविजन बना दो, मतलब provision for loss on revaluation. तो दोनों का आंसर सेम आएगा। अगर आप लॉस लिखेंगे तो उसको आपने यहां दिखा दिया, अगर आप उसको इस शेड्यूल में नहीं दिखाते तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे दिखा सकते हैं, प्रोविजन बना देंगे कि इन्वेस्टमेंट की वैल्यू जितना कम हो रहा है उसका हम प्रोविजन बना रहे हैं। तो दोनों ठीक है, दोनों ठीक है। आपका इंस्टीट्यूट जिसको फॉलो करता है उसके हिसाब से आपको इसको यहीं पे लिखना है, है ना, क्योंकि प्रॉफिट लॉस दोनों क्या आएगा, अदर इनकम में आएगा। रिपीट कर रहा हूं, कहीं किसी और बच्चे से कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। कुछ लोग क्या करते हैं, इस लॉस को यहां दिखाते हैं, कुछ लोग क्या करते हैं उसका प्रोविजन बनाते हैं। तो या तो इसमें से माइनस कर दो या फिर यहाँ आंसर तो सेम आएगा, लेकिन आपको एग्जाम में हमेशा क्या करना है कि जब भी इन्वेस्टमेंट को रिवैल्यू करने में घाटा फायदा होगा आपको अदर इनकम में ही लिखना है, आपका इंस्टीट्यूट यही सजेस्ट करता है। ठीक है बच्चे, चलिए कोई बात नहीं। तो बस यही काम करना था। अब इसके बाद कोई क्वेश्चन बचता नहीं है इस टॉपिक को लेकर। आपको घर से जो होमवर्क करना बच्चे, अब आपको बता दूं कि प्रॉफिट लॉस के ऊपर में बेस्ड क्वेश्चन का प्रैक्टिस कर जाएंगे आप। एक क्वेश्चन आप लिखते चलिए, आपको 28 कर जाना है, क्वेश्चन नंबर 28, और एक क्वेश्चन 26 कर जाना है। दो क्वेश्चन आपको खत्म कर जाना है, 28 एंड 26। इसके बाद मेरे बच्चे अब जितनी सारी क्लासेज है अब सिर्फ मेरे ऐप पे चलेंगी। अब चैनल पे इस चैप्टर को लेकर कोई क्लास नहीं चलेगी क्योंकि ऐप की कैपेसिटी बढ़ा दी गई है। अब हमारे सारे बच्चे वहां पे ऑक्यूपाई हो सकते हैं। तो मेरे बच्चे आज की क्लास हम यहीं पे रोकते हैं आपका। अगली क्लास से जितने बच्चे पेड स्टूडेंट्स हैं और जो चैनल पे क्लासेस देख रहे हैं वो भी ऑफिस में फोन करके आप अपने ऐप पे आ जाएंगे, ऐप पे क्लास चलेगी, चैनल पे क्लास नहीं चलेगी, ठीक है ना। और मैंने प्रॉमिस किया था जितने बच्चे सेल्फ स्टडी कर रहे हैं उनके साथ कि जब भी कोई नया चैप्टर शुरू होगा तो उसका जो कॉन्सेप्ट होगा बच्चे वो चैनल पे लेकर आऊंगा, ताकि आपकी पढ़ाई खराब ना हो, आप पढ़ाई करते रहें, ठीक है ना। गुड श्रुति, हाँ जी, क्लासेज हमेशा सीखने को मिलती है, अच्छी चीजें, लेकिन एक चीज याद रखना, जितने क्लासेज का हम लोगों ने प्रैक्टिस कर लेना है, जितने क्वेश्चन के प्रैक्टिस कर लेना है, इसके बाद एग्जामिनर के पास कोई भी ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं बचता कि वो एग्जाम में पूछ दे और आपको ना आए, आपको सब कुछ आता रहेगा। मेरे बुक में जितने सारे क्वेश्चंस हैं उनको कर जाना आपने। बुक में सारे क्वेश्चन करे या ना करे, जितने क्लास में आपके साथ अटेंड कर रहा हूं, चाहे स्टूडियो रिकॉर्डेड क्लासेज में चाहे लाइव क्लास के अंदर में, आपको एक एक क्लास को प्रॉपर तरीके से स्टडी कर जाना है। गारंटी बता रहा हूं, एग्जाम देने जाएंगे एक एक क्वेश्चन आपको आता रहेगा। चलिए आज हम बहुत लंबा चल गए, शायद आपका 11 12 1 1.5 लगभग 3 घंटे की क्लास आज हो गई जी। तीसरा घंटा चल रहा है, हैरान हूं 3 घंटे तक आप कैसे बच्चे मेरे साथ बैठे हुए हैं, जुड़े हुए हैं।
एनीवे, आज आप मजे मजा कीजिए, अमरजीत मैम की क्लास आज नहीं होगी। और मेरे बच्चे अब हम मिलेंगे आपके साथ चैनल पे, आ, अपने ऐप में, और ऐप में बाकी क्लास एंजॉय करेंगे। आ, मैंने बता दिया, एक बार दोबारा बता दूं, CMA इंटर ग्रुप वन का लाइव बैच शुरू हो रहा है बच्चे फोर्टीन्थ जनवरी से, नवंबर अटेम्प्ट वाले बच्चों के लिए। स्टूडियो रिकॉर्डेड क्लासेज ऑलरेडी बच्चों के पास जा रही है, जा रही है, जा रही है, आपके पास भी जा रही होंगी, जाएंगी, जाएंगी। सीए वाले बच्चों का भी फाउंडेशन इंटर का जो बैच है वो आपका स्टार्ट हो रहा है, उसके लिए आप तैयार रहिए, पढ़ाई कीजिए और खूब सारी पढ़ाई कीजिए। श्रुति कहती है कि सर मेरा स्टूडियो रिकॉर्डेड क्लासेज है, मैं लाइव में कन्वर्ट करवानी करवानी है, ऑफिस से फोन कीजिए बच्चे, वो कंप्लीट कर देंगे आपका। सिद्धांत सुमन नहीं बच्चे, बैंकिंग का पूरा कंप्लीट नहीं हुआ, अभी तीन क्लासेज और हैं, सारी क्लासेज चैनल पर देना मुश्किल है, अदरवाइज पेड स्टूडेंट्स वाले बच्चे कहाँ रहेंगे, फिर तो मैं कोई क्लास ही परचेज नहीं करेगा, फिर मैं क्या करूंगा। हमारे पास कम से कम लोग बहुत बड़ी टीम काम कर रहे हैं, तो सारी क्लासेज फ्री देना मुश्किल है बच्चे, इसलिए आप पढ़ाई करें, पढ़ाई करें। आप सबको ऑल द बेस्ट, मिलते हैं अगली क्लास में आपके ऐप पे। और जो मेरे चैनल वाले बच्चे हैं, प्रॉमिस करता हूं अगेन, हर एक चैप्टर का स्टार्टिंग का एक या दो लेक्चर जो कॉन्सेप्ट बेस्ड होगा आपको मैं दूंगा यहाँ पे। ऑल द बेस्ट बच्चे, thank you, thank you ji, thank you. And आप सबको खूब सारी मस्ती, आज अमरजीत मैम की क्लास नहीं है। थैंक यू बच्चों, पढ़ाई करें, पढ़ाई करें और टाइपिंग करना पंद्रह मिनट पर डे नहीं भूलें, अदरवाइज दिक्कत होगी आप सबको। Thank you.